माइक्रोसोफ्ट एक्सल के कई वर्जिन्स पहले आ चुके हैं और हर नए वर्जिन में माइक्रोसोफ्ट द्वारा कुछ नए फीचर्स एड़ किये जाते हैं साथ ही उसे काम करने की दृष्टी से आसान बनाया जाता है और हर बार और अधिक आकरशकरू प्रदान किया जाता है MS Excel 2016 इसके पुरानी सभी वर्जिन से अधिक उप्योगी है Excel एक electronic spreadsheet program है इसका उप्योग data को store और organize करने के लिए किया जाता है Excel में data rows और columns में store होता है Excel का उप्योग मुख्य रूप से financial data में घनित की calculations जैसे value ढूनना, average निकालना, count करना, percentage इत्यादे निकालने में किया जाता है इसके अलावा Excel में chart, graph, database और data analyze किया जा सकता है तो आईए हम Microsoft Excel 2016 की प्रारंभिक जानकारी देख लेते हैं सबसे पहले start button या फिर window button पर क्लिक करें all programs में जाएं और यहां से Excel 2016 पर क्लिक करें यह देखिए यह Excel 2016 open हो गया है left hand side में आपको वो files दिखाई देंगी जिन पर आपने पहले काम किया होगा और उन्हें आपको ढूनना नहीं पड़ेगा आप directly यहीं से क्लिक करके उनको open कर सकते हैं यहां पर कई तरह के templates दिये हुए हैं जैसे cash flow analysis, stock symbols comparison, calendar insights, इत्यादी आपको इन में से जिस भी template की जरुरत हो उस पर क्लिक करके आप काम कर सकते हैं उदारन के लिए हमको student schedule template चाहिए तो हम इस पर क्लिक कर देंगे अब create पर क्लिक करेंगे तो यह open हो जाएगा अब हम excel को close कर देते हैं अभी हमने MS Excel 2016 उपन करने का एक तरीका देखा था अब उसे दूसरी तरह से open करना देख लेते हैं start पर क्लिक करें नीचे box में excel 2016 टाइप करें यह देखे सबसे उपर यह इसका नाम आ गया है आप चाहें तो enter press कर लें या फिर यहीं से क्लिक करके इसे खोल लें यह देखे MS Excel open हो गया है इसमें अब हम blank workbook ले रहे हैं excel में इस screen पर सबसे उपर यहां पर title बार होता है जिस भी नाम से file saved होती है वो नाम यहां पर दिखाई देता है left side में आपको quick access toolbar दिखाई देगा जिसके सायता से आप ज्यादा तर काम आने वाले features जैसे save, undo, redo इत्यादी का उपयोग कर सकते हैं आप इन में अपनी जरूरत के मताबिक options add भी कर सकते हैं और जिन options की उपयोगिता नहीं हैं उन्हें हटा भी सकते हैं यहाँ पर आपको ribbon दिखाई देता है जिसमें file, home, insert आदी tabs होते हैं by default MS Excel open करने पर home tab selected रहता है इन सभी tabs में अलग-अलग block और उनके options होते हैं जैसे home tab में clipboard, font, alignment, इत्यादी blocks हैं इसी तरह insert tab में table, illustrations, add-ins, इत्यादी blocks हैं इसी तरह अलग-अलग tabs में आपको अलग-अलग blocks और उसके अंदर अलग-अलग options या features मिलेंगे यहाँ पर view tab के पास में tell me नाम का नया advanced feature है इसका उपयोग करने के लिए या तो यहाँ पर click करें या फिर अपने keyboard पर alter और Q प्रेस करें इस option के सहायता से आप Excel के किसी भी option पर शीगरता से पहुँच सकते हैं माली जे हम search कर रहे हैं background option तो उसका नाम यहाँ पर type करते हैं और यह देखिए नामिया type करते ही यह option यहाँ पर दिखाई देने लगा है इस पर click करके आप इसे use कर सकते हैं right hand corner पर आपको ribbon display option मिलता है जिसकी सहायता से आप इस ribbon को hide या unhide कर सकते हैं यहाँ पर देखिए तीन options हैं सबसे पहला है auto hide ribbon इसको select करने पर यह देखिए यहाँ से ribbon hide हो गया है अब अगर आपको वो ribbon चाहिए तो उपर click कर दें तो यह ribbon वापस आ जाएगा और नीचे आप कहीं भी click करेंगे तो यह ribbon वापस चला जाएगा दूसरा option है show tabs इसको select करने पर उपर आपको केवल tabs नजर आएगे और अगर आप इसके अंदर की commands चाहते हैं तो उसके लिए उस tab पर click करें तो यह ribbon आपको दिखने लगेगा और उसके अंदर के जो blocks हैं वो भी नजर आने लगेंगे फिर अगर आप नीचे कहीं click करेंगे तो यह जो blocks हैं वो hide हो जाएंगे तीसरा option इसमें है show tabs and commands इस पर click करने पर आपको tabs और commands यानि यह जो ribbon है वो permanently नजर आता रहेगा अगर आप कहीं भी काम करेंगे तो भी यह hide नहीं होगा ribbon display के पास आपको minimize, restore और close buttons मिलते हैं यहां आपको name box मिलता है आप sheet में जिस cell पर भी click करेंगे वो address आपको यहां पर नजर आएगा जैसे कि हमने यहां पर click किया तो name box में B5 नजर आ रहा है इसका मतलब column B है और row 5 है और यह है formula bar आप जो भी formula या कोई भी word इत्यादी type करेंगे वो आपको यहां पर नजर आएंगे Excel में file या workbook के अंतरगत worksheet होती है जिसमें हम काम करते हैं और यह worksheet rows और columns में divided होती है और यह जो छोटे छोटे boxes हैं यह कहलाते हैं cells हर worksheet में total 16,384 columns होते हैं और 10,48,576 rows होती हैं sheet के left side में rows के लिए numbers और upper side में columns के लिए alphabet लिखे होते हैं जब भी कोई नई file या workbook insert करेंगे तो उसमें आपको by default एक worksheet मिलेगी यदि आप और worksheet चाहते हैं तो आप अपनी जरूरत की अनुसार plus के चन पर click करके और worksheets add कर सकते हैं ribbon में सबसे पहला option होता है file का जिसमें आपको new, open, save इत्यादी options मिलते हैं यदि आप Excel 2007 पर काम कर रहे हैं तो ये options आपको office button के अंतरगत मिलेंगे इस arrow पर click करने पर आप वापस main screen पर आ जाएंगे यहां आपको right side में और नीचे की तरफ scroll bar मिलेगा जिससे आप data को ऊपर नीचे और दाएं बाएं स्क्रोल करके देख सकते हैं नीचे status bar है आप जो value select करेंगे उनका average, count, sum आपको यहां पर नीचे नज़र आ जाएगा यहां पर page को देखने के अलग-अलग layouts हैं जिनने हम बाद में समझेंगे और यहां right and side पर zoom button दिया गया है जिससे आप page की size को छोटा या बढ़ा करके देख सकते हैं यहां पर हमने MS Excel open करके रखा है सबसे पहले हम file tab के अंतरगत आने वाले options को एक-एक करके समझेंगे यहां हम आपको बता देएं कि यह जो file tab आप देख रहे हैं MS Excel 2007 में यह office button के नम से होता है MS Excel में नई file लाने के लिए shortcut keys, control और end प्रेस करें या फिर file tab में जाकर new पर क्लिक करें आप चाहें तो यहां से template भी चुन सकते हैं और यदे आपको यहां दी हुई template के अलावा कोई दूसरी template सर्च करनी हो जैसे मान लीजिए आपको invoice के template चाहिए तो यहां उपर search box में टाइप करें invoice और फिर enter की प्रेस करें देखिए यह invoice की templates आ गई हैं इन में से जो भी template आपको चाहिए उस पर click करके आप उस पर काम कर सकते हैं यहां पर एक बात का ध्यान रखें कि template सर्च करते समय आपके system पर net connected होना चाहिए पिछले page पर जाने के लिए home पर click करें यहां हम blank workbook पर click कर रहे हैं file tab के option समझने के लिए हम एक data तयार कर लेते हैं यह हमने data तयार कर लिया है अब इस file या workbook को save करने के लिए shortcut keys control s press करें या फिर file tab में जाकर save पर click करें यहां आपको file save करने के लिए location चुरना होगी अगर आपको file one drive में save करना हो तो one drive पर click करें पर ध्यान रखें कि उसमें आपका account होना चाहिए यदि आप my document या desktop पर file save करना चाहते हैं तो this PC पर click करें और इनमें से जो option चुरना हो वो चुनें by default file my documents में save होती है और यदि इन locations के अलावा किसी अन्य location पर file save करना हो तो browse में जाकर वो location चूज करें जहां आप इसे save करना चाहते हों यहां हम e drive select कर रहे हैं अब यहां पर जिस भी नाम से आपको file save करना हो वो नाम दे दें और save पर click कर दें देखे हमने जिस नाम से file save की है वो नाम उपर title बार में नजर आ रहा है अब हमें इस file को close करना है तो shortcut keys control और w प्रेस करेंगे या फिर file tab में जाकर close पर click करेंगे अब हम पुना control and press करके एक नई file ले आते हैं इसमें कुछ type कर देते हैं अब हम इस file को बिना save की है close करते हैं देखे यहां पर एक dialogue box आ गया है यदि आपने किसी नई file में काम किया है या किसी file को open करके उसमें काम किया है और file को बिना save करें आप उसे close करेंगे तो यह dialogue box आएगा अगर आपको इस file में अभी और काम करना हो तो cancel पर click कर दें और अगर आपको file save नहीं करना है तो don't save पर click करें और अगर आप चाहते हैं कि file save हो जाए तो save पर click करें हम don't save पर click कर रहे हैं अब हमने पहले जो फाइल सेव की थी, यदि उसको उपन करना हूँ, तो शॉटकट की इस, Ctrl और O प्रेस करेंगे, या फिर फाइल टैब में जाकर, Open Option में यहां पर आपको Recently Open की गई फाइल के लिस्ट मिलेगी, जो फाइल ओपन करना हूँ, उस पर क्लिक करें, और यदि जो फाइल आपको चाहिए, उसका नाम यहां पर आपको नहीं दिखाई दे रहा हूँ, तो Browse में जिस लोकेशन पर आपने फाइल सेव की थी, वहां पर जाकर फाइल को सेलेक करें और Open पर क्लिक कर दें, यह देखिए वो फाइल ओपन हो गई है, हम इसे वापस Close कर देते हैं, आपने जिस लोकेशन पर फाइल सेव की हुई है, यदि उसके अलावा किसी अन्य लोकेशन पर भी आप उस फाइल को सेव करना चाहते हैं, या फिर आपने फाइल में कोई Changes या Corrections किये हूँ, और आप उस Addited फाइल को किसी अन्य लोकेशन पर उसी नाम से, या फिर किसी औ और नाम से सेव करना चाहते हैं, तो उसके लिए Save As Option का उपयोग कर सकते हैं, आएए देखते हैं कैसे, सबसे पहले हम उस फाइल को उपन कर लेते हैं, और उसके लिए Ctrl O प्रेस करेंगे, ये देखिए ये फाइल अभी E Drive में सेवड है, इस पर हम क्लिक करेंगे तो ये corrections करना हैं, वो हम कर देते हैं, माली जी हमको इसमें नेम में correction करना है, ये हमने इसमें एक नाम चेंज किया है, अब फाइल ऑप्शन में जाकर Save As पर क्लिक करें, और जिस भी location पर फाइल सेव करना हो, उसे चूज करें, हम My Documents चूज कर रहे हैं, अब आप चाहें तो इसी न से फाइल सेव कर सकते हैं, या फिर नाम बदल कर भी फाइल सेव कर सकते हैं, हमने इस फाइल का नाम बदल दिया है, और अब सेव पर क्लिक कर दें, अब पहले जो फाइल हमने बनाई थी, वो इड्राइव में सेव्ड है, और changes के बाद जो फाइल हमने बनाई है, वो My Documents मे सेव्ट है Excel में किसी भी टेक्स्ट को कट, कॉपी या डिलीट करने के लिए सबसे पहले उसे सिलेक्ट करना होता है अगर आपको इस में से कोई भी सेल सिलेक्ट करनी हो तो माउस से या तो उस सेल पर क्लिक करें या फिर की बोर्ड में दिये हुए आउन एरोस की सहायता से जो भी सेल सिलेक्ट करनी है उस पर चले जाए ऐसा करने से उस सेल में जो टेक्स्ट है वो सिलेक्ट हो जाएगा यदि आपको पूरा कॉलम सिलेक्ट करना हो तो उसके लिए जो भी कॉलम सिलेक्ट करना हो उसके उपर जो alphabet दिया है उसपर क्लिक करें तो वो वाला पूरा की पूरा column नीचे तक जहां तक worksheet है वहां तक वो select हो जाएगा बाहर किसी और जगा क्लिक करने पर वो deselect हो जाएगा इसी तरह से अगर आपको कोई row select करनी हो तो जिस भी number की row select करना है उस number पर क्लिक करें तो वो पूरी की पूरी row select हो जाएगी अगर आपको इस data का कुछ part select करना है तो जिस cell से data select करना हो वहां पर mouse ले जाकर के click करें और उसे drag करके वहां तक ले जाएगा जहां तक का data आपको select करना है यह देखिए हमने इतना data select कर लिया और यदि आपको पूरी worksheet select करना हो तो यहां पर top में corner में जो arrow जैसा निशान है उस पर click करें तो यह देखिए पूरी की पूरी worksheet select हो गई है मानली जीए हमको second row का जो text है उसको यहां से cut करके दूसरी जगा paste करना है तो पहले हम उसको select कर लेंगे अब home tab के clipboard block में cut का option आपको यहां दिखेगा उस पर click कर दें या फिर shortcut keys control plus X प्रेस करें अब आप इसे अपनी file में या किसी और file में कहीं पर भी जितनी भी बार paste करना चाहें कर सकते हैं paste करने के लिए जहां भी इस text को paste करना हो वहां पर click करें और फिर यहां पर paste का option दिखाई दे रहा है उस पर click कर दें या फिर shortcut keys control V प्रेस कर दें यह देखिए यह text यहां पर paste हो गया है cut वाले option में जहां से हम text को cut करेंगे वहां से text गयब हो जाएगा हट जाएगा और जहां paste करेंगे वहां पर आजाएगा copy option यूज करने के लिए जिस text को आपको copy करना है उसको select कर लें उसके बाद clipboard block में copy option पर click करें या फिर shortcut keys control C प्रेस करें यह text copy हो गया है अब आप जहां भी इसे paste करना चाहते हैं वहां पर click करके यहां से paste को click कर दें या फिर control V प्रेस कर दें copy option जब हम यूज करते हैं तो जहां से हमने text को copy किया है और जहां पर paste किया है दोनों जगह वो matter या वो text आपको नज़र आएगा अगर आप इसको एक से ज़्यादा जगह पर paste करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं और अगर हमको कोई भी text delete करना हैं तो उसे पहले select कर लें यह जो text हमने copy किया था हम इसको select कर रहे हैं और delete करने के लिए keyboard पर delete बटन को प्रेस कर दें यह देखिए यह जो text था वो delete हो गया है अगर आप फाइल में किसी particular value या text को ढूणना चाहते हैं तो उसके लिए home tab के editing block में find and select option में जाकर find पर क्लिक करें अब इस dialogue box में जो value या text आप ढूणना चाहते हैं वो type करें मान लिजिया हम एक नाम ढूणना चाहते हैं नीलेश तो find what में हमने type किया नीलेश अब अगर आप इस पूरे data में जहाँ पर नीलेश आ रहा है वो एक एक करके ढूणना चाहते हैं तो find next पर क्लिक करें सबसे पहले जहाँ पर नीलेश लिखा हुआ है वो cell select हो गया है अब हम फिर से find next पर क्लिक करेंगे तो अगली जगर जहाँ पर नीलेश लिखा हुआ है वो select हो जाएगा इस तरह से एक एक करके आप जहाँ जहाँ नीलेश लिखा हुआ है वो डूण सकते हैं और अगर आप चाहते हैं कि पूरे डेटा में जहाँ जहाँ भी निलेश लिखा हुआ है वो आपको एक साथ पता चल जाए तो उसके लिए Find All पर क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चार जगह पर निलेश है और वो चार जगह कौन कौन सी हैं उनकी डिटेल्स यहाँ पर आ गई है अब माली जे हम सबसे लास्ट में चौथे नंबर पर निलेश यहाँ लिखा हुआ है वहाँ जाना चाहते हैं तो सीधे हम यहाँ क्लिक करेंगे यह देखिए यह A17 सेल में निलेश लिखा हुआ है वो अपने आप सिलेक्ट हो गया यहाँ से हम इसे Close कर देंगे यदि आफ फाइल में किसी पर्टिकुलर टेक्स्ट या फिगर की जगर कोई और टेक्स्ट या फिगर चाहते हैं तो उसके लिए Home tab के Editing Block में Find and Select option में Find के नीचे दिख रहे Replace option पर क्लिक करें अब यह जो Dialog Box आया है उसमें Find What में हम वो पर्टिकुलर टेक्स्ट या वैल्यू लिखेंगे जो हम चेंच करना चाहते हैं हमको निलेश नाम जो लिखा हुआ है उसको Replace करना है तो Find What में हमने निलेश लिख रखा है अब उसे किस टेक्स्ट या वैल्यू से आपको Replace करना है वो Replace With वाले बॉक्स में लिख देंगे हम निलेश को महेश नाम से Replace करना चाहते हैं तो हमने Replace With में टाइप किया महेश अब यहाँ पर नीचे Replace करने के लिए दो options हैं Replace और Replace All सबसे पहले हम Replace Option का यूज देखते हैं अगर हम Replace पर क्लिक करेंगे तो यह एक-एक करके जहाँ जहाँ निलेश लिखा होगा वहाँ पर आपको ले जाएगा Replace Option का यूज करते समय एक बात का ध्यान रखे कि पहली बार जब आप Text या Figure को Replace करना चाहते हैं तो वो Text या Figure जिस Cell में हो वो Cell selected होना चाहिए यह हमने Replace पर क्लिक किया तो यह देखिए जहाँ पर पहली बार निलेश वर्ड आया था वहाँ पर वो Replace होकर महेश हो गया है और अब अगली जग जहाँ निलेश है वहाँ पर वो Cell सिलेक्ट हो गया है अब अगर हम चाहते हैं इसको भी Replace करना तो हम वापस Replace पर क्लिक करेंगे और अगर हम इसको Replace करना नहीं चाहते अगली जग जहाँ निलेश लिखा हुआ है उसको ढूड़ना चाहते हैं तो हम Find Next पर क्लिक करेंगे अब अगली जगह जा निलेश लिखा है वो cell select हो गया और इसको अगर हमें replace करना है तो हम वापस replace पर click करेंगे यह देखिए वो replace हो गया है तो इस तरह से अगर आपको एक-एक जगह पर कोई text या value ढून करके replace करनी हो तो हम केवल replace option का उप्यूग करेंगे और अगर हम एक साथ सारी ही जगह पर वो value या text replace करना चाहते हैं तो उसके लिए हम replace all option का उप्यूग करेंगे यह देखिए इस पर click करते ही जितनी भी जगह उसको निलेश लिखा हुआ मिला वहाँ पर उसने उसे महेश से replace कर दिया है और उसका यह message आ गया है ओके कर दें और अब इस dialogue box को close कर दें कुछ भी text type करने के पहले आप home tab के font block में जा करके यहां से जो भी font चुनना चाहें वो font चुन सकते हैं और उसके बाद जब आप text type करेंगे तो वो उसी font में type होगा जो आपने चुना है यह देखिए जो हमने font select किया था उसमें यह text type हो गया है अगर आपने text पहले से type किया हुआ है और आप उसका font change करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले आप उस text को select कर लें और उसके बाद जैसे ही आप किसी भी font पर mouse ले जाएंगे तो यहां नीचे आप देख सकते हैं preview में वो font किस तरह से नजर आएगा कि आपको दिखता जाएगा इसमें से जो font आपको अच्छा लग रहा हो उसको फिर आप select कर लें यह देखिए यह हमारे पूरे text का font change हो गया है इसी तरह यदि आप font size change करना चाहते हैं तो पहले text select कर लें और फिर home tab में जहां font size option है वहाँ पर click करें अब जो भी size आप चुनना चाहते हैं वो चुन लें आप चाहें तो increase font size और decrease font size options की सहायता से भी font का size घटा या बढ़ा सकते हैं यदि आप किसी text को bold करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले text को select करें फिर home tab में जाकर font block में bold option पर click करें या फिर shortcut keys control plus B प्रेस करें या देखिए selected text bold हो गया है अगर आप इसे पहले की तरह normal करना चाहते हैं तो दोबारा select करके font block में bold option पर click कर दें या फिर वापस से control B प्रेस करें या देखिए text वापस normal हो गया है इसी तरह यदि किसी text को italic करना है तो उसके लिए text को select करने के बाद font block में italic option पर click करें या फिर shortcut keys control I प्रेस करें या देखिए selected text italic हो गया है अगर आप इसे normal करना चाहते हैं तो वापस से यहाँ पर click कर दें या फिर shortcut keys control I प्रेस कर दें ये देखिए वापस ये normal style में आ गया है यदि आप किसी text के नीचे underline करना चाहते हैं तो उसे select करके home tab के font block में underline option पर click करें या फिर control plus U keys प्रेस करें आप चाहें तो underline के अलग-लग styles भी use कर सकते हैं उसके लिए U के पास में एक drop down arrow है उस पर click करें अब इसमें से जो भी underline style आप चाहते हैं वो आप चुन सकते हैं ये देखिए हमने जो भी underline style चुनी थी वो यहाँ आ गई है अब यदि text पर से underline हटाना है तो वापस से उसी option पर click कर दें ये देखिए वापस ये normal style में आ गया है किसी भी sheet में कारे करते वक्त यदि आपने गलती से कोई text या value डिलीट कर दी या कोई change किया हो और आप वापस पुरानी स्थिती में जाना चाहते हों तो उसके लिए उपर quick access toolbar में option होता है undo का आए देखते हैं हमसे कैसे use कर सकते हैं अब यहाँ पर हम कुछ commands देते हैं सबसे पहले तो हम मान लिजिए ये जो नाम है इसको italic करना चाहते हैं हमने उपर italic पर click कर दिया तो यह देखिए यह रमेश नाम जो है वो italic हो गया है और अब हम इस figure को bold करना चाहते हैं तो इस पर click करके हमने bold पर click कर दिया और अब मान लिजिए इस value का font जो है वो हम अलग color में चाहते हैं तो हमने यह उपर font color पर click कर दिया यह देखिए इसका font color change हो गया तो यह इस तरह से 3 commands अभी हमने दी अब मान लिजिए हम इन commands को हटाना चाहते हैं तो उसके लिए quick access tool bar में undo option होता है इस पर click कर दें या फिर shortcut keys control और Z को press करें अब हमने जैसे ही undo किया तो सबसे पहले जो last command थी वो हटी है तो यह font color वापस पुरानी सिति में आ गया अब अगर हम फिर से undo करेंगे तो यह जो हमने bold किया था यह वापस normal हो जाएगा और फिर से undo करने पर रमेश को हमने italic कर दिया था यह वापस normal सिति में आ जाएगा तो जब हम undo करते हैं तो अगर हमने एक से ज्यादा command दे रखी हो तो सबसे पहले last वाली command हटती है और उसके बाद उसी क्रम में पीछे जाते हुए commands हटती जाती है अभी हमने जो भी commands देती उनको undo कर दिया है यानि उनको हटा दिया है पर अगर आपको लगता है कि नहीं वो commands आपको वापस चाहिए तो उसके लिए आप quick access toolbar में या तो आप redo option पर click करें या फिर shortcut keys control और Y प्रेस करें अब जब हम redo करेंगे तो जिस order में हमने command दी थी यानि सबसे पहले जो command दी थी वो सबसे पहले redo होगी दूसरे number पर जो दी थी यह देखिए हमने इस figure को bold किया था यह वाली command वापस आ गई है और फिर हमने font color change किया था अगली बार redo करने पर यह देखिए font color change हो गया है तो इस तरह से आप undo और redo options का उप्योग कर सकते हैं अगर आप इस data पर border देना चाहते हैं तो उसके लिए data को select करें home tab के border option में जाएं यहाँ पर आपको अलग-अलग type की border मिलेगी इन में से आपको जैसी भी border की जरुरत हो वो आप ले सकते हैं जैसे अगर आपको केवल outside borders चाहिए तो आप इसको चुन लें अब इसमें देखिए केवल बाहर की borders आई हैं अगर आपको पूरे में border चाहिए तो all borders चुन लें अब इसमें आप देख सकते हैं कि बाहर और अंदर सब तरफ बॉर्डर आ गई है। इसी तरह से अगर आपको बाहर बॉर्डर चाहिए और वो भी मोटी चाहिए तो थिक आउटसाइड बॉर्डर आप चुन सकते हैं तो यह देखे बाहर की तरफ मोटी बॉर्डर आ गई अगर आपको कोई भी border नहीं चाहिए तो यह option मिलता है no border तो जो भी borders आपने लगाई होंगी वो भी हट जाएंगी यहाँ पर draw borders के अंतरगत आपको और options मिलते हैं जिसमें पहला तो है draw border अगर आप इसको select करते हैं तो आप जैसी border draw करना चाहते हैं वो खुद draw कर सकते हैं उसके लिए जहां से भी आपको border draw करने हैं उस point पर click करके और फिर drag करें यह इस तरह से आप borders draw कर सकते हैं अभी आपने देखा कि केवल outside की border ही draw हो रही थी अगर आपने row draw कर रहे हैं तो केवल row और अगर आप columns draw कर रहे हैं तो केवल column की outside border draw हो रही थी अगर आप चाहते हैं कि पूरी grid draw हो यानि बीच के जो cells हैं वो भी draw होते जाएं उसके लिए draw border grid चुने अगर आप एक column को draw करेंगे तो यह बीच की जो cells हैं ये भी ड्रॉ होती जाएंगी, अगर आपको ये ड्रॉ की हुई बॉर्डर हटानी हैं, यानि इरेज करनी हैं, तो इरेज बॉर्डर वाले ऑप्शन को चुनें, अब किसी भी बॉर्डर को हटाने के लिए आपको वहां पर क्लिक करना होगा, जहां जहां आप क्लिक करते अगर आपको ज्यादा लंबी बॉर्डर हटानी हैं, तो क्लिक करके ड्रैक करते जाएं, तो अपने आप वह पूरी बॉर्डर हटती जाएगी, अगला ओप्शन यहां पर मिलता है लाइन कलर का, अगर आप चाहते हैं कि जो लाइन या बॉर्डर आप बना रहे हैं, वह ब चुना है, अगर आप लाइन की स्टाइल बदलना चाहते हैं, तो वो भी बदल सकते हैं, यहां पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारी अलग-अलग स्टाइल की लाइन्स हैं, इसमें से जो भी आपको चाहिए वो चुन लें, और अब जब आप लाइन ड्रॉ करेंगे, तो अलग स्टाइल में आएगी, आगे इसमें मोर बॉर्डर्स का ओप्शन है, अब हम जब मोर बॉर्डर्स पर क्लिक करेंगे, तो यह वाला डायलोग बॉक्स आ जाएगा, इसमें बॉर्डर के अंतरगत, सबसे पहले आपको लाइन स्टाइल मिलती है, वो लाइन स्टाइल आप चाहें, तो यहां से चुन सकते हैं, अगर आपको लाइन को कोई कलर देना हो, तो वो आप यहां से चुन लें, इसके बाद प्री सेट्स में कुछ बॉर्डर स्टाइल अलरेडी दी हुई है, अगर आपको केवल आउट लाइन चाहिए, तो वो चुने, इसको उटाने पर क्लिक कर रहे हैं, अब और दूसरी बॉर्डर हैं यहां पर, जिसमें केवल टॉप बॉर्डर अगर आपको चाहिए, तो इस तरह से दिखेगी, इसी पर क्लिक करने पर वो चली बिजाएगी, अगर इंसाइड लाइन केवल चाहिए, या फिर नीचे की बॉर्डर चाहि यह आपको दूसरे आप्शन और यहां पर नजर आ रहे हैं, वो आप चुन सकते हैं, इस तरह से आपको जो भी सेटिंग चाहिए, बॉर्डर की वो कर लें, और उसके बाद ओके पर क्लिक कर दें, यह देखिए, डेटा में जो भी सेटिंग हमने की थी, वो यहां पर आ उसे सिलेक करें, यह देखिए, जो रो हमने चुनी थी, उसमें वो कलर आ गया है, इस तरह से आप कॉलम्स में भी कलर फिल कर सकते हैं, और अगर आपको किसी पर्टिकुलर एक सेल में कलर फिल करना हो, तो उसे सिलेक करके आप उसमें भी कलर पर सकते हैं, इस तरह से, यहां से जो भी color आपको चाहिए वो select करें और okay पर click कर दें यह देखे color change हो गया है अब अगर आपको यह सारे colors हटाने हैं तो आप no fill option पर click करें यह देखिए सारे colors हट गए हैं अभी हमने rows columns cell में color fill किया था अब अगर आप text color change करना चाहते हैं तो जिस भी text का color change करना हो उसे select करें और font color option में जाएं यहां से जो भी color आपको पसंद हो वो color आप चुन लें यह इस तरह से text color change हो जाएगा जिस तरह से हमने इस row के text का color change किया है उसी तरह से आप किसी column या किसी एक particular cell के text का color भी change कर सकते हैं यहां पर जो data दिया हुआ है माली जे हम इसमें लिखे text का alignment change करना चाहते हैं इस data में जो उपर heading दी हुई है उसका alignment left है हम इसे center करना चाहते हैं तो उसके लिए इस text को select करके फिर home tab के alignment block में जाकर हम center alignment पर click करेंगे यह देखिए अब यह जो heading है वो center में आ गई है इसी तरह से यहां जो value लिखी हुई है उनका alignment right है इसे हम change करके center alignment करना चाहते हैं तो इन्हें select करके home tab के alignment block में center पर click करेंगे अब यह देखिए heading और जो values हैं यह सब center में आ गई हैं इस तरह से आप किसी भी data को select करके उसका alignment left, right या center कर सकते हैं अब मान लिजे हमने जिस row में heading लिखे हैं उसकी height बढ़ा दी ताकि heading अलग नज़र आए अब height बढ़ाने से यह जो text है वो सब bottom में आ गए हैं जो कि देखने में अच्छे नहीं लग रहे हैं अब अगर आप चाहते हैं कि यह text row की जो height है उसके center में आ जाएं तो उसके लिए पहले इन्हें select कर लें और फिर alignment block में जाकर middle align पर click करें अब यह आप देख सकते हैं यह जो text है वो row की height के साब से middle में आ गया है इसी तरह से आप top और bottom alignment भी use कर सकते हैं ध्यान रखें कि जब भी alignment change करना हो तो जिस भी text पर वो change करना है उसे select कर लें alignment के बाद अब हम देखते हैं indent option का उपयोग यहाँ पर नीचे हम D वाला जो column है इसके नीचे लिखना चाहते हैं authorized signature अब यह जो authorized signature हमने यहाँ पर लिखा है वो जहां से value लिखी हुई है वहीं से authorized लिखना शुरू हो वो उसकी सीध में आ जाए इसके लिए अगर हम कोई alignment यूज करेंगे चाहे वो left हो या right या center उससे कोई भी फरक नहीं पड़ेगा उसके बावजूद भी यह हमारी जो value ल इसकाने के लिए हम indent option का उप्योग करेंगे यहाँ पर हम increase indent पर click करते जाएंगे तो यह देखिए हमारा यह जो text है वो आगे खसक रहा है और हमको यह चाहिए था value की सीध में अब यह value की सीध में आ गया है चूंकि यह left alignment में था इसलिए बावज से दाई की तरफ खिसका अगर यह right alignment में होता और उसके बाद अगर हम increase indent करते तो यह दाई से बावज तरफ खसकना शुरू हो जाता अब जिस तरह से हमने indent बढ़ाया है उसी तरह से हम indent decrease भी कर सकते हैं हमको इसको पीछे लाना है तो यह हम decrease indent पर क्लिक करते जाएंगे और यह पीछे आ जाएगा तो इस तरह से हमने वापस इसको value की सीध में ले लिया है यदि आप heading में लिखे text का orientation change करना चाहते हैं यानि अभी यह जो text लिखा हुआ है वो horizontal यानि आढ़ा है अगर आप इसको change करके vertical यानि खड़ा करना चाहते हैं तो उसके लिए orientation option पर जाकर क्लिक करें यहाँ देखिए यह आपको इतनी अलग-अलग तरह से orientation change करने के लिए मिलता है सबसे पहला इसमें है angle counter clockwise यानि इसमें आपका जो text है वो तिर्चा हो जाएगा वो भी counter clockwise यह देखिए हमने इसको select करके वो option क्लिक किया तो यह इस तरह से हो गया है इस पर हम दूसरा option लगा कर देखते हैं angle clockwise इसमें भी आपका text दिर्चा होगा पर यह clockwise घुमेगा अगर आप vertical text चुनते हैं तो यह जो text है वो खड़ा हो जाएगा यह उपर से नीचे पुरा खड़ा लिखा हुआ है अगर आप rotate text up चुनते हैं तो इसमें हमारा जो text है वो खड़े में आएगा पर वो नीचे से उपर की तरफ लिखा हुआ होगा अगर हम इसका अगला option चुनते हैं rotate text down तो इसमें text उपर से नीचे की तरफ लिखा हुआ आएगा अब इसमें एक option है format cell alignment अब यहाँ पर देखिए alignment के अंदर horizontal और vertical दोनो alignment है horizontal alignment आपको alignment block में मिलता है जो की left center और right alignment के लिए होता है और vertical alignment आपको यहाँ पर top, middle और bottom alignment के लिए मिलता है तो जो भी इसमें से आप चुनना चाहें वो चुन सकते हैं तो सबसे पहले हम text alignment चेंज कर लेते हैं अभी जो हमारा text है वो horizontal और vertical दोनों तरह से center aligned है हम horizontal तो center ही रहने दे रहे हैं पर vertical में हम इसको top चुन रहे हैं और इसके बाद आप इनका orientation और change कर सकते हैं जो text हमारा already तिर्चा है उसका भी अगर हमको तिर्चापन change करना है उसका angle अगर बदलना है तो वो हम यहां से बदल सकते हैं यहां पर text के आगे जो सुई है उस पर click करके आप drag करेंगे तो degrees अपने आप change हो जाएगी या फिर आप सीधे degrees को यहां से घटा बढ़ा सकते हैं यहां पर text control का option भी है इसको हम आगे की वीडियो में सिखेंगे अभी हमने alignment और orientation दोनों set कर दिये हैं अब हम okay पर click करेंगे और देखते हैं कि यहां क्या changes आते हैं यह देखिए हमने horizontal center alignment चुना था और vertical में top चुना था तो यह देखिए text है वो vertical में top aligned हो गया है और horizontal में center aligned है चुकि हमने सबका orientation एक साथ change किया था और एक डिगरी पे set किया था इसलिए सभी की सभी एक जैसी style में नजर आ रहे हैं format penter एक ऐसी technique है जिससे आप एक cell का format दूसरे cell में apply कर सकते हैं अगर आपने excel sheet में किसी cell की row की या column की formatting कर रखी है और आप चाहते हैं कि वही formatting दूसरे cell में या किसी दूसरी sheet में भी हो जाए तो उसके लिए आपको format penter का उप्योग करना होगा format penter से ये काम कुछ ही seconds में आसानी से हो जाएगा चलिए हम आपको एक example देकर ये बात समझा देते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक table बना रखी है इस table का नाम है mark sheet of 5th class section A आप देख सकते हैं कि हमने इस table में अलग-अलग formatting यूज की है जैसे कि हमने table के नाम को बड़े अक्षरों में लिखा है और इस cell का background color बाकी के cells से अलग है इसी तरह सभी subjects के cell भी अलग-अलग background color में है अब मान लीजिए हमें इसी तरह की दूसरी table बनानी है तो उसकी formatting करने में काफी सारा समय लग जाएगा तो हम एक काम करते हैं पहले इस table को select कर लेते हैं सिलेक करने के लिए आप mouse का उपयोग भी कर सकते हैं या फिर first cell पर क्लिक कीजिए और shift की दबा कर last cell पर क्लिक कर दीजिए table सिलेक करने के बाद home tab के अंतरगर दिख रहे format printer option को क्लिक कीजिए format printer को क्लिक करते ही देखिए table पर dotted line आ गई है मतलब table का format copy हो गया है अब आपको जहां दूसरी table बनानी है mouse से उतनी जग़ सिलेक कीजिए सिलेक करते ही यह देखिए same to same format की table यहां पर बन गई है अब आप इसमें जो भी type करेंगे वो same first table के जैसा होगा याने font size, font type भी first table जैसा ही होगा यह देखिए यह जो हम type कर रहे हैं वो भी पहले table के नाम की तरह ही type हो रहा है एक बात का ध्यान रखें format painter कोई भी formula copy नहीं करता है केवल format को ही copy करता है और यह copy paste command की तरह काम नहीं करता क्योंकि copy paste command data को copy करता है और format painter केवल format को copy करता है format painter को यूज करने का एक और तरीका है वो भी हम आपको बता देते हैं पहले हम इस नए वाले टेबल को हटा देते हैं अब हम सबसे पहले टेबल का नाम लिखते हैं यह देखिए हमने दूसरी वाली टेबल का नाम यहाँ पर लिख दिया है अब चूंकि हमें दोनों टेबल की formatting एक जैसी करनी है जिससे की दोनों सेम दिख सकें तो उसके लिए हम पहली टेबल का नाम सिलेक्ट करके Format Penter Option पर क्लिक करेंगे और फिर दूसरी टेबल के नाम पर क्लिक करेंगे यह देखिए दोनों टेबल का नाम बिलकुल एक जैसा हो गया है इसी तरह एक एक सेल में लिखते जाए और पहली टेबल से Format Penter की सहता से दोनों टेबल की फॉर्मेटिंग एक जैसी करते जाएए यह देखिए हमने नेम वाले सेल की भी फॉर्मेटिंग कर दी फॉर्मेट पेंटर को आप कीबोर्ड की सहता से भी उपयोग कर सकते हैं कैसे यह हम आपको बता देते हैं यह हमने दूसरी टेबल हटा दी है टेबल को सिलक कीजिए और Ctrl प्लस C प्रेस कीजिए अब जहां आपको दूसरी टेबल चाहिए वहां पर Shift के साथ F10 कीज प्रेस कीजिए यह देखिए प्रेस करते ही आपको एक मेनू दिखाई पड़ रहा है अब S की प्रेस कीजिए और आखिर में R की प्रेस कर दीजिए देखिए हमने कीबोर्ड की सहता से भी सेम फॉर्मेट वाली एक ओर टेबल बना ली है अब हम आपको फॉर्मेट पेंटर की एक और विशिष्टा बताते हैं इसमें आप फॉर्मेट पेंटर कमांड को एक साथ कई बार यूज कर सकते हैं और ये फॉर्मेटिंग आप Excel वर्क बुक की अलग-अलग शीट्स में भी कर सकते हैं उसके लिए हमने इस वर्क बुक की अलग-अलग शीट्स में दो टेबल्स और बना ली है सेकंड शीट को हमने नाम दिया है सेक्शन बी जिसमें बी सेक्शन के बच्चों के मार्ग सें और थर्ड शीट को हमने नाम दिया है section C, जिसमें C section के बच्चों के marks है अब हम पहले वाली शीट में चलते हैं, जिसमें section A की marks sheet है पहले section A की इस table को select कर ले, एक साथ कई बार format penter यूज़ करने के लिए आपको format penter आइकन पर double click करना होगा अब section B वाली शीट में जाकर table select कर ले, यह देखिए table select करते ही वो formatting यहाँ पर apply हो गई है चूँकि हमने format penter आइकन पर double click किया हुआ है तो हम section C वाली table को भी format कर सकते हैं उसके लिए section C वाली शीट पर चलते हैं और table को select करते हैं यह देखिए इसको select करते ही वो formatting यहाँ पर भी apply हो गई है तो इस तरह आप format penter आइकन पर double click करके उसे जितनी बार चाहें यूज कर सकते हैं और जब आपको format penter cancel करना हो तो keyboard में escape की प्रेस कर दें यहाँ पर हमने एक data तयार करके रखा है जिसके headings बड़े होने के कारण हमने column के width यानि चोड़ाई बढ़ा रखी है लेकिन इनमें जो values हैं वो इतनी बड़ी नहीं है इस कारण column में नीचे काफी जग़ खाली दिखाई दे रही है यदि हम columns के width कम करते हैं तो इसमें जो heading लिखे हैं वो छुप जाएंगे यानि वो कट जाएंगे अब यदि हम इन headings को column की चोड़ाई के हिसाब से adjust करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले इन्हें select करेंगे फिर home tab के alignment block में जाकर wrap text option पर click करेंगे ये देखे सभी heading columns की width के हिसाब से adjust हो गई है यदि आप चाहें तो columns छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं ये हम text को वापस उसी इस्थिती में ले आए हैं जिसमें की हमारी headings जो है वो cut रही है अभी हमने text को column में adjust करने के लिए wrap text option का उप्योग किया था इस text को adjust करने का एक और तरीका है उसके लिए हम इन headings को select कर लेंगे और alignment block में corner पर जो छोटा सा arrow बना हुआ है उस पर क्लिक करेंगे अब यहाँ पर text control में shrink to fit option पर क्लिक करके ok करेंगे देखिए जो भी heading column की width से बड़ी थी उनके font size कम हो गए हैं और वो उसमें adjust हो गई है अगर आप column का size बढ़ाते या घटाते हैं तो अपने आप in heading का font size उसके हिसाब से बढ़ जाएगा या घट जाएगा और इस तरह से वो heading जो है वो उस column में adjust हो जाएगी इसको हम ctrl z से वापस normal कर देते हैं वापस हम alignment block में इस arrow पर क्लिक कर रहे हैं यहाँ text control में देखे सब से नीचे आपको merge cells का option मिलता है यह option आपको बाहर alignment block में merge in center में मिल जाएगा merge in center का उपयोग cells को merge करने के लिए किया जाता है देखते हैं कैसे पहले हम data के उपर heading दे देते हैं अब यह देखिए अगर हम इन columns की width change करते हैं तो यह heading डेटा के एक तरफ दिखाई दे रही है यानि कि यह data के center में नहीं आ रही है जबकि यह heading है इसलिए हम चाहते हैं कि यह data के center में आए तो उसके लिए हम इन सभी cells को select कर लेंगे और फिर merge in center option पर click करेंगे यह देखिए सारी cells merge हो गई हैं और heading center में आ गई है अब अगर आप किसी भी column की width कम या ज्यादा करेंगे तो भी यह heading center में ही रहेगी column की width से इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा अब अगर आपको इस cells unmerge करना हो तो वापस merge in center option में जाकर के unmerge cells पर click कर दें यह देखिए वापस से यह cells unmerge हो गई है और हमने जो heading डाली थी वो पहली cell में आ गई है अभी हमने आपको merge in center और unmerge cells यह दो options बताए अब इसमें दो options और बच्छते हैं merge across और merge cells हम आपको यह भी बता देते हैं ताकि आप इनका अंतर समझ सकें इस data के नीचे हमने यह serial numbers डाले हैं 1,2,3,4 इनको हम merge करके देखते हैं जितने columns तक हमको merge करना हैं हम उनको select कर लेंगे अब जैसे हम merge across option पर click करेंगे यहां नीचे जो अलग-अलग 3 columns दिख रहे हैं यह merge हो करके पूरा एक column हो जाएगा और यहां पहले column में जो हमारा text है वो चुकि right alignment में हैं इसलिए अब वो एक column बनने के बाद इस तरफ आ जाएगा यह हमने merge across पर click किया यह देखिए यहां से रोज तो हमारी वैसी ही हैं पर columns जो हैं वो पूरे merge हो गए हैं तीन की बजाए अब यह पूरा एक column बन गया है और हमारा text चुकि right alignment में था इसलिए वो खसक कर अब यहां पर आ गया है अब हम देखते हैं अगला option merge cells इसके लिए हम नया text ले लेते हैं यह हमने text यहां पर type कर दिया है अब जितना area हमको merge करना है वह हमने select कर लिया है अब हम चुनते हैं option merge cells जब हम merge cells option चुनेंगे तब यह जितना भी selected area है इसमें 2 columns हैं, 4 rows हैं और cells काफी सारे हैं merge cells करने पर यह सब की सब एक cell में convert हो जाएंगे यानि यह पूरा selected area जो है वो एक cell बन जाएगा अब इसमें हमने जो text type किया है वो left bottom alignment में है तो जब यह सारी cells एक cell में convert हो जाएंगी तब भी text का alignment वही रहेगा left bottom alignment अब हम merge cells option पर click कर रहे हैं यह देखिए यह पूरा की पूरा selected area एक cell में convert हो गया है और हमारा जो text है वो left bottom alignment में आ गया है हम इसको वापस पुरानी स्थिति में ले आते हैं अब हम देखते हैं कि merge and center option जब हम use करते हैं तो इसमें क्या अंतर आता है यह देखिए इसमें भी सारी cells मिलकर के एक cell बन गई है पर इसमें alignment change हो गया है पहले जो हमारे text का alignment था वो left alignment था अब यह center में आ गया है और चुकि यह bottom alignment था इसलिए यह bottom में है यहां हमने कुछ columns बना रखे हैं जैसे कि date, time, currency इत्याद सबसे पहले हम आपको currency वाले column का format change करके बताते हैं इसके लिए हम वो cell या वो सभी cell select करेंगे जहां पर हमें changes करना है यहां पर downward arrow पर click करें इसमें देखिए कई सारे options हैं जिसमें से एक option है currency इस पर click करें currency पर click करते ही यहां आप देख सकते हैं जो symbol है वो dollar का है जैसे ही हम okay पर click करेंगे तो यहां पर हमने जो column select किया है उसमें सारी values के आगे dollar का symbol आ जाएगा पर अगर हमको symbol change करना है तो इस box में आगे जो downward arrow है उस पर click करेंगे अगर हमको रुपए का symbol चाहिए तो यहां से हम रुपए का symbol चुन लेंगे और फिर रोके पर click करेंगे यहां पर देखिए जो values थी उनका format change हो गया है इसको वापस normal करने के लिए हम इस column को select कर लेंगे और यह जहां पर box में currency लिखा हुआ दिख रहा है यहां drop down arrow पर click करेंगे और यहां से general पर click कर देंगे यह देखिए सारी values वापस normal हो गई है अब जैसे आपको values में comma देना है तो उसके लिए हम इसको select करके और comma style पर click करेंगे तो यह देखिए जो number format है यह change होकर के comma style में आ गया है साथ ही इसमें decimal लगने के बाद आगे दो 0 भी आ गये है अब अगर आपको value में decimal add करना हो तो उसके लिए फिर इनको select करके increase decimal पर click करें तो यह देखिए decimal लगने के बाद एक 0 आया है अगर आप इसको increase करना चाहते है यानि decimal के बाद जो number है उसको आप बढ़ाना चाहते है तो आप इस पर click करते जाएं जितनी बार click करेंगे उतनी बार यह zeros बढ़ते जाएंगे अगर आपको decimal के बाद के zeros कम करना है या decimal हटाना है तो आप decrease decimal पर click करते जाएं यह देखिए अभी zeros कम हो रहे हैं और click करने पर decimal भी हट गया इसी तरह time का column सेलेक करके यहाँ पर downward arrow पर click करें यहाँ हम time category के सामने से time के अलग-अलग formats चुन सकते हैं हम यहाँ पर यह वाला format चुन रहे हैं और अब ok पर click करेंगे यह देखिए time का format चेंज हो गया है अब हम आपको यहाँ पर date का format चेंज करके बता रहे हैं इसमें महिना पहले है फिर date है और फिर year है यह date वाला column सेलेक करने के बाद अब हम प्रेस करेंगे control-1 चुकि हमने date का column सेलेक किया था तो देखिए इसमें भी वही selected है यहाँ आपको नीचे की तरफ custom options दिख रहा होगा इसकी सायता से आप अपने अनुसार format बना सकते हैं उसके लिए पहले custom पर click करें अब यहाँ पर type के नीचे दिख रहे section में हम date के दो digit के लिए dd type करेंगे फिर hyphen लगाकर month के लिए mm लिखेंगे और फिर hyphen लगाकर पूरे year के लिए 4y type करेंगे यह देखिए यह हमने अपना format type कर लिया है अब ok पर click करेंगे यह date column में जो dates थी वो हमारे format के अनुसार change हो गई है यहां हमने पहले से एक wedding budget summary table बना रखी है इसमें आपको 3 columns दिखाई पढ़ रहे हैं category, estimated और actual हमें यह देखना है कि actual budget वाले column में 1000 रुपए से उपर कहां कहां खर्च हुआ है तो उसके लिए हम इस column को select करेंगे home tab के अंतरगर styles block में दिख रहे conditional formatting option को क्लिक करें open हुए drop down menu में से highlight cells rules पर mouse ले जाएं उस पर mouse ले जाते ही एक और menu open होगा इसमें greater than पर क्लिक कीजिए इस पर क्लिक करते ही एक छोटी window open हो गई है हमें ये देखना है कि हमारे actual खर्चे में 1000 रुपए से ज्यादा कहां कहां खर्च हुआ है इसलिए यहां हम 1000 टाइप करेंगे जैसे हमने या 1000 टाइप किया background में actual budget वाले column में जितनी भी value 1000 रुपए से ज्यादा की हैं वे highlight हो गई है आप चाहें तो इस drop down arrow पर क्लिक करतके इस menu में से color भी बदल सकते हैं अब हम okay पर क्लिक करेंगे यह देखिए 1000 रुपए से उपर वाली values highlight हो गई है इसी तरह से हम आपको conditional formatting option में highlight cells rules के अंतर कर दिख रहे अन्य options भी बता देते हैं जैसे यदि आपको किसी particular value से कम value वाले cells highlight करने हैं तो इस menu में से less than चुनिए और फिर open हुई छोटी window में वो value डाल दीजिए जिससे कम value वाले cells आपको highlight करने हैं जैसे हमने डाला 500 अब यह देखिए actual वाले column में 500 से कम जो भी value है वो highlight हो गई है अगर आपको किसी दो particular values के बीच की value वाली cells highlight करनी हैं तो between वाले option पर click करें और अब यहां पर वो दो value डाल दें जिसके बीच की values वाली cells आपको highlight करनी हैं हमने यहां पर 1000 और 1500 डाल दिया है तो यह देखिए column में जो values इन दो values के बीच वाली हैं वो यहां पर highlight हो गई है अगर आपको कोई particular value ढूडनी है तो उसके लिए equal to पर click करें और यहां पर वो value डाल दें यह value डालते ही column में देखिए इसके बराबर की जो value हैं वो यहां पर highlight हो गई है इसके बाद option है text that contains अगर आपको text के अंदर कोई चीज ढूडनी है तो आप इस option का उप्योग कर सकते हैं उसके लिए हम पहले text वाला जो column है इसको select कर लेंगे और उसके बाद इस option पर click करेंगे अब हमको जो भी text ढूडना है वो हम यहां पर type कर देंगे जैसे हम कहां कहां पर gifts है यह ढूडना चाहते हैं उसके लिए हमने यह type किया पर इसको type करते हैं देखिए column में जहां पर gifts लिखा हुआ है वो highlight हो गया है highlight cells rules के अंदर ही अगला option है कोई अगर हमको date ढूडनी है तो उसके लिए हम a date occurring option का उप्योग कर सकते हैं इसको समझने के लिए यहां पर हम एक column में date एड़ कर रहे हैं यह हमने एक date का column इसमें जोड़ दिया है अब हम a date occurring वाले option पर click करेंगे यहां पर yesterday option selected है तो यहां पर कल जो date थी वो highlight हो गई है अगर हम drop down arrow से today select करेंगे तो यह आज की date highlight हो गई इसी तरह से अगर हम tomorrow select करेंगे तो आने वाले कल की date highlight हो जाएगी अगर हम next week select करते हैं तो अगले हफ़ते की पूरी जो dates हैं वो highlight हो गई है इसी तरह से अगर आपको सारी values में से duplicate values find out करनी हैं तो आप इस option पर click करें इस पर click करते ही यह देखिए जो भी एक सरी के values होंगी वो highlight हो जाएंगी highlight sales rules के बाद अगला option है top and bottom rules इसके options की सहायता से आप top 10 items, bottom 10 items, above average, below average इत्यादी items highlight कर सकते हैं conditional formatting के अंतरगर तीसरा option है data bars इस पर mouse लजाने पर एक और menu open होगा इन में से यदि आप कोई option चुनते हैं तो selected column में cells पर उनमें filled value के अनुसार bars बन जाएंगे इन में अलग-अलग color की bars हैं आप अपने एक्षा अनुसार कोई भी color चुन सकते हैं conditional formatting का चौथा option है color scales इसकी सायता से selected column के cells में उनकी value के अनुसार अलग-अलग colors आ जाते हैं देखिए जैसे हमने green, yellow, red scale चुना यह देखिए सबसे बड़ी value का color green हो गया है सबसे छोटी value का color red हो गया है बाकी cells में उनकी value के अनुसार yellow के अलग-अलग sheds आ गए हैं अगला option देखने के पहले हम इस column को वापस normal कर देते हैं conditional formatting का पाँचवा option है icons है इसमें अलग-अलग तरह के icons हैं इस menu में से हम ये option चुमते हैं तो देखिए इस column में values के सामने arrows लग गए हैं अब इसमें इस column के अंदर जो values दी हुई हैं ये उनी को compare करके arrows यहाँ पर आ जाएंगे जैसे जो सबसे बड़ी value है उसमें आप देख सकते हैं उपर की तरफ green arrow लगा हुआ है और चुकि बाकी सभी जो values हैं वो इस value से काफी छोटी हैं इसलिए इनने सब में downward red arrows लग गए हैं अगर इसमें medium level की कोई value होती तो फिर arrow अलग हो जाता माले जैस value को हम change करके 4500 कर देते हैं अब हम जैसे enter press करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर arrow change हो गया है और यह आड़ा arrow लग गया है इसका color भी बदल गया है अब सबसे बड़ी जो value है उसमें green upward arrow लगा है जो medium value है उसमें आड़ा yellow arrow लगा है और उससे छोटी जितनी भी values हैं उनमें सब में downward red arrows लगे हुए दिखाई दे रहे है conditional formatting में clear rules option के सहता से आप सभी rows या columns की conditional formatting हटा सकते हैं clear rules option पर mouse ले जाने पर एक और menu open हो जाता है इसमें आपको कई सारे options दिखाई देंगे यहाँ पर clear rules from selected cells की सहता से आप किसी भी selected cell या row या फिर column की या पूरे data की conditional formatting हटा सकते हैं और clear rules from entire sheet की सहता से आप पूरी sheet की conditional formatting हटा सकते हैं उसी तरह से और दूसरे options भी हैं जिनका उप्योग आप कर सकते हैं हमें हमारे यह selected column की formatting हटानी हैं तो उसके लिए हम clear rules from selected cells पर click करेंगे यह देखिए selected column की conditional formatting हट गई है format as table option की सहता से आप table को अलग-अलग designs और color दे सकते हैं यह यहाँ पर हमने पहले से एक table बना के रखी है अब हम इस table को select करने के बाद home tab में styles block में format as table option पर click करेंगे यहाँ click करते ही देखिए यह एक menu open हुआ है इसमें आपको अलग-अलग colors और design वाले कही सारे styles दिखाई दे रहे हैं इसमें से आपको जो भी style चाहिए उस पर click कर लें click करते ही देखिए यहाँ पर एक छोटी window open हुई है इसमें table की range mentioned होती है उसी के नीचे लिखा हुआ है my table has headers चुकि हमारी इस table में header है याने उपर हर column में heading दी हुई है इसलिए यहाँ आप देख सकते हैं कि यह option by default selected है हम जैसे ही ok पर click करेंगे तो यह देखिए जो style हमने चुनी थी वो यहाँ पर apply हो गई है अगर हमारी table में heading नहीं होती जैसे की sheet 2 में हमने एक ऐसी table ली है जिसमें कोई heading नहीं है अब इसको select करने के बाद हम जब इस option पर click करेंगे और यहाँ से कोई भी style चुनेंगे तो वापस यह छोटी window open हुई है और इस बार देखिए my table has headers वाला जो option है वो selected नहीं है क्योंकि हमारी table में headers नहीं है अब हम जब ok पर click करेंगे तो हमारी table में उपर एक row insert हो जाएगी heading के लिए अब यहाँ पर आप जो भी heading देना चाहते हैं वो दे सकते हैं अब हम वापस sheet 1 पर चलते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमारे headers हैं उनके पास में ये drop down arrows बने हुए हैं इनको हटाने के लिए header वाली पूरी row को select करें menu bar में से data tab पर click करें और यहाँ दिखरे options में से filter पर click करें filter पर click करते ही देखिए drop down arrows हट गए हैं इसी तरह format as menu के table में और भी कई options होते हैं आप अपने अनुसार table को कोई भी format दे सकते हैं अब हम आगे बढ़ते हैं और sales styles option को समझ लेते हैं उसके लिए पहले हम stable की formatting हटा देते हैं sales styles option की साहता से आप sales को अलग-अलग styles दे सकते हैं जैसे यहाँ पर title और headings के लिए options हैं उसके लिए हम heading वाली row को select करके heading 1 पर click करेंगे यह देखिए table की heading style change हो गई है वैसे ही यदि हम cell styles में यहाँ उपर कुछ options दिये हुए हैं यदि आपको सबसे कम value वाली cell को highlight करना है तो आप पहले उससे select कर लें जैसे यह हमारी सबसे कम value वाली cell है इसको select करके हमने bed पर click किया तो यह देखिए यह highlight हो गया है और इसकी formatting change हो गई है उसी तरह अगर हमको सबसे ज्यादा value वाली cell को highlight करना है तो हम उसको select कर लेंगे और उसके बाद यहां से good option पर click करने से वो cell green color में highlight हो गई है इसी menu में नीचे की तरफ number format भी होते हैं जैसे यदि हमको number format change करना है हम उसमे value में comma लगाना चाहते हैं तो उसके लिए हम इसको select करेंगे इस पर click करते ही यह देखिए selected cell का number format change होकर इस तरह का हो गया है अगर आप चाहते हैं कि comma के साथ decimal भी आ जाए तो उसके लिए इस option पर click करें अब यहां पर आप देख सकते हैं कि comma भी आ गया है और उसके साथ decimal भी जुड़ गया है इसी तरह आप currency या percent या themed style जो भी format अपने table और cells को देना चाहें वो इन options की सहता से दे सकते हैं मान लीजे यह हमारा data है इसमें अलग-अलग headings है name, first quarter cell, second quarter cell, third quarter cell और fourth quarter cell दी हुई है अब यहां पर आप देख सकते हैं हमारी जो sixth row है उसमें हमने गलती से second quarter cell को first quarter cell heading के अंतरगत लिख दिया है और उसी तरह से third quarter cell को second में और fourth quarter cell को third में लिख दिया है ऐसी स्थिति में इसको सही करने के लिए हमको एक cell insert करना है first quarter cell में तो उसके लिए सबसे पहले हम जहां हमको cell insert करना है वहां क्लिक करेंगे उसके बाद cells block में insert के अंतरगत हमको insert cells वाला option मिलता है उसपे क्लिक करेंगे अब यहां पर दो options हैं shift cells right और shift cells down अगर cell को right में shift करना है तो उपर वाला option चुने और नीचे shift करना है तो दूसरा वाला option चुने हमने पहला वाला option चुना है shift cells right अब ok कर दें यह देखिए cells right में shift हो गई है और जहां हमको एक नई cell चाहिए थी वह वहां पर आ गई है अब हम यहां पर first quarter cell की जो value है वह डाल देंगे तो हमारा यह data पुरा सही हो जाएगा अब माली जीए इसमें हम name के बाद एक और column insert करना चाहते हैं product का उसके लिए जिस column के पहले आपको column insert करना है उस column को उपर से select कर लें और इसके बाद home tab के cells block में insert option में जाकर के insert sheet column पर click कर दें यह देखिए एक column insert हो गया है या फिर दूसरा तरीका यह है कि जिस भी column के पहले आपको एक नया column insert करना हो उस column के उपर right click करें और यहीं से सीधे insert option पर click कर दें तो यह देखिए column आ गया है अगर आपको एक से ज्यादा columns एक साथ insert करना है तो जितने columns insert करना है उतने columns आप पहले select कर लें जैसे हमको दो columns चाहिए तो हमने यह दो columns select कर लिये हैं और अब यह तो आप cells block में insert पर जाकरके insert sheet columns option पर click करके columns insert करें या फिर सीधे यहीं उपर right click करके insert पर click कर दें यह देखिए दो columns यहाँ पर insert हो गए हैं अब अगर इनको delete करना हो तो वापस से आप column को select करें और cells block में delete पर जाकरके delete sheet columns पर click कर दें तो यह column delete हो गया है या फिर एक या जितने भी columns delete करना हो उनको सबको select करके उपर mouse रखके right click करें और यहीं से सीधे delete option पर click करके आप columns delete कर सकते हैं इसी तरह से अगर आपको rows insert करना हो तो जिस भी row के पहले आपको row insert करना है उस row को select करें cells block में insert वाले option पर जाएं और यहां से insert sheet rows पर click करें यह देखिए यहां row insert हो गई है दूसरा option है जिस भी row के उपर आपको नई row insert करना है उस row के number पर right click करें और फिर यहां से insert पर click कर दें यह row insert हो गई है एक से ज्यादा rows insert करना हो तो जितनी rows insert करनी है उतनी rows select करें और number पर right click करके insert पर click कर दें यह हमने तीन rows select की थी तो तीन rows insert हो गई है इनको भी आप उसी तरह से delete कर सकते हैं जैसे हमने columns को delete किया था जिस भी row को delete करना हो इसको select करके cells block में delete option में जाकर के उसको delete कर दें या फिर एक या जितनी भी rows आपको delete करनी हो उनको select करके number पर right click करके यहां से सीधे delete option पर click कर दें इसे तरह यदि आपको worksheet insert करना हो तो insert में जाकर insert sheets पर click करें यह देखे एक और sheet आ गई है या फिर नीचे plus का sign दिया हुआ है इस पर click करें यह देखे एक sheet और आ गई है इस तरह से आप जितनी sheets insert करना चाहें कर सकते हैं अब यहां पर देखिए sheet के numbers जो है वो थोड़े गड़बड़ा गए हैं तो हम इनको arrange भी कर सकते हैं sheet को move करने के लिए जिस भी sheet को move करना हो उस पर click करें और drag करके जहां उसे ले जाना है वहां ले जाकर के छोड़ दें जैसे यह sheet 1 को हम sheet 2 के पहले ले आये हैं अब हमारी सारी sheets line से जम गई है अब आपको जिस भी sheet पर जाना हो उस sheet number पर आप click कर दें तो वो sheet खुल जाएगी यह देखिए अब यह sheet 2 खुल गई है इसे तरह sheet 3 भी आप open कर सकते हैं या फिर आप shortcut keys का उपयोग कर सकते हैं अगली sheet पर जाने के लिए ctrl plus page down keys प्रेस करें यह हम sheet 1 से sheet 2 पर आ गए और पिछली sheet पर जाने के लिए ctrl और page up keys प्रेस करें इस तरह से अगर आप चाहें तो sheets को delete भी कर सकते हैं उसके लिए just sheet को delete करना हो पहले उस पर click करें और फिर उपर home tab के cells block में delete को option मिलता है वहाँ पर click करके delete sheet पर click कर दें यह देखे sheet 2 जो है वो delete हो गई दूसरा तरीका यह है कि जिस भी sheet को delete करना हो उस पर right click करें और फिर यहाँ से delete option पर click कर दें यह देखे sheet 3 भी delete हो गई यदि आपको किसी row की height बढ़ाना या कम करना हो तो उसके लिए उस row पर click करें और फिर cells block के format option में जाकर row height option पर click करें अब आपको जितनी भी height चाहिए हो वो यहाँ पर लिख दें और अब ओके पर click कर दें यह देखे जो row हमने select की थी उसकी height बढ़ गई है दूसरा तरीका यह है कि जिस row की height आप बढ़ाना चाहते हैं उस row पर mouse रखें और click करके उसे drag करें यह देखिए drag करने पर इसकी height आप देख सकते हैं कि बढ़ रही है जितनी भी आपको height बढ़ानी हो उतना drag करके फिर उसे छोड़ दें अगर आप सारी rows की height एक साथ बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए पूरा data सेलेक करने के लिए यहाँ corner पर click करें अब या तो cells block में format में जाकर के row height बढ़ा लें या फिर किसी भी एक row की line पर mouse रख करके click करें उसकी height को जितना भी बढ़ाना या कम करना हो उतना drag करके बढ़ा या कम कर लें जब आप बटन छोड़ेंगे तो सारी rows की height उस हिसाब से बढ़ या घट जाएगी यदि row को drag करके height बढ़ाने या कम करने से हम exact height set नहीं कर पा रहे हैं जैसे ये हमने पहली row की height बढ़ाई हमको लग रहा है कि ये height ज्यादा हो गई है तो इसे आप auto fit option की सहाथा से adjust कर सकते हैं उसके लिए cells block में format में जाकर auto fit row height पर click करें अब ये देखिए text के हिसाब से row की height अपने आप adjust हो गई है या फिर row की जो line है उस पर double click करने से भी अपने आप height adjust हो जाएगी अब देखिए यहाँ पर हमने अलग अलग rows की height बढ़ा दी है और अगर इन सब को आपको एक साथ auto fit करना है तो उसके लिए पूरी sheet को select करें और उसके बाद format में जाकर के auto fit row height पर click कर दें या फिर किसी भी row number की line पर double click कर दें ये देखिए ये सारी की सारी row height auto fit हो गई है यहाँ पर अभी हमने text का font size बढ़ा दिया है तो ये देखिए ये जो हमारे column की चोड़ाई है उसके अंदर adjust नहीं हो रहा है तो ये पूरा दिखे उसके लिए हमको column की width या column की चोड़ाई बढ़ानी होगी अगर हमको केवल एक ही column की चोड़ाई बढ़ाना है तो उपर से उस column को select करें और cells block में format पर जाकर के column width पर click कर दें अब यहाँ पर जो भी column width हमको चाहिए वो हम डाल दें यह हमने कर दी 25 ओके पर click कर दें यह देखिए यह इसकी चोड़ाई बढ़ गई है दूसरा तरीका यह है कि उपर जहाँ पर alphabet लिखे हुए हैं वहाँ पर जिस भी column की चोड़ाई आपको बढ़ानी है उसकी line पर mouse रख करके उसको drag करके जितना बढ़ाना हो उतना बढ़ा लें और अगर सभी columns की width आपको एक साथ बढ़ानी है तो उसके लिए starting में जाकर के click करें और sales block के format में जाकर के column width पर click करें और अब यहाँ पर जो भी चोड़ाई चाहिए वो type कर दें और ओके पर click कर दें अब यह देखिए सारे के सारे columns की width समान हो गई है अब यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं कि कुछ columns में ज्यादा जग़ चूट रही है और कुछ columns में कम तो अगर आप चाहते हैं कि text के हिसाब से column की चोड़ाई adjust हो जाए तो उसके लिए starting में corner पर जाकर के click करें अब यह तो आप format में auto fit column width option पर click कर दें या फिर किसी भी column की line पर double click कर दें यह देखिए सारे column की width जो है वो text के according auto fit हो गई है अगर किसी एक ही column की चोड़ाई आपको adjust करनी है तो वो आप उपर column की line पर double click करके भी adjust कर सकते हैं यदि आपको कोई row hide करना हो यानि चुपाना हो तो उसके लिए उस row पर click करें और फिर format option में जाकर hide and unhide option में hide rows पर click करें यह देखिए दूसरे number वाली जो row थी वो hide हो गई है दूसरा तरीका यह है कि आप just row को hide करना चाहते हैं उसके number पर right click करके hide पर click कर दें यह देखिए अब पांचवे number की row भी hide हो गई है अगर एक साथ rows को hide करना है तो आप drag करके उन्हें select कर सकते हैं और अगर आपको अलग-अलग rows select करना है जैसे साथवे number की row हमने चुनी उसके बाद हमको 9 number की row उसके बाद 12 number की row hide करना है तो उसके लिए हम control की press करके जिन-जिन rows को hide करना है उन पर click कर देंगे ये तीन rows हमने select कर ली और अब format option में जा करके hide and unhide option में hide rows पर click करें या row पर right click करके height पर click करें ये देखिए row height हो गई है अब ये जो rows हमने height की है इनको अगर हमको unhide करना है तो उसके क्या तरीके हैं वो देख लेते हैं मालेजे हमको दूसरे number की row ही unhide करना है तो उसके लिए number one और number three की rows को हम select करेंगे और उसके बाद format में जा करके hide and unhide option में unhide rows पर click कर देंगे या फिर row पर right click करके unhide पर click करें ये देखिए row unhide हो गई है इस तरह से आप एक-एक row को unhide कर सकते हैं और अगर आप चाहते हैं कि जितनी भी rows आपने hide की थी वो सब की सब एक साथ unhide हो जाए तो उसके लिए sheet के left top corner में जा करके click करेंगे इससे ये देखिए पूरी sheet select हो गई है अब चाहें तो format में जा करके hide unhide option में जा करके आप unhide rows पर click करें या फिर किसी भी row number पर right click करके unhide पर click कर दें ये देखिए जितनी भी rows hide हुई थी वो सब की सब वापस आ गई हैं इसी तरह से हम columns को भी hide या unhide कर सकते हैं जिस भी column को hide करना है उपर से उससे select करें और फिर format में जा करके hide unhide के अंदर hide columns पर click करें या फिर column पर right click करके hide पर click करें ये देखिए हमारा बी number का जो column था वो hide हो गया है अगर आपको एक से ज्यादा columns hide करने हैं तो उसके लिए un columns को select कर लें एक साथ करने के लिए drag करके select करें और अगर आपको एक column छोड़कर के दूसरा column select करना है तो control की press करके जो जो column select करना है उन पर click कर लें और format पर जाकर के जैसा पहले बताया था उसी तरह से hide column select करके इनको hide कर दें या फिर उपर जहाँ पर alphabet लिखा हुआ है वहाँ पर right click करके hide पर click करें selected columns hide हो जाएंगे अगर किसी दो columns के बीच का कोई column unhide करना है जैसे C और E columns के बीच का जो D column है वो यहाँ पर hide हुआ है उसको हमको unhide करना है तो हम C और E दोनों columns को select कर लेंगे और उसके बाद या तो format में जाकर के हम unhide column के option पर click करेंगे या फिर यहीं उपर right click करके unhide पर click कर देंगे अब यह देखिए C और E के बीच का जो column था D वो unhide हो गया है पर अगर हमको अब C के पहले के जो columns हैं A और B उनको unhide करना है तो वो इस तरह से unhide नहीं कर पाएंगे उसके लिए हमको पूरी sheet को select करना होगा तो corner पर click करके हम पूरी sheet select कर लेंगे और उसके बाद या तो format में जाकर के हम unhide column के option पर click करेंगे या फिर यहीं उपर से right click करके unhide पर click करके सारे columns को unhide कर सकते हैं जिस तरह से हमने rows और columns को hide और unhide किया था उसे तरह से हम sheets को भी hide और unhide कर सकते हैं माल लिजे हमको sheet 1 को hide करना है तो जिस भी sheet को hide करना है उसको select करें जैसे यहाँ पर sheet 1 selected है अब format में जा करके hide unhide के अंदर hide sheet पर click कर दें यह देखे अब यहाँ पर sheet 1 hide हो गई है दूसरा तरीका है जिस sheet को hide करना है उस पर right click करें और hide पर click करें यह देखे sheet hide हो गई है और unhide करने के लिए format में जाकर के hide unhide वाले option में unhide sheet पर click करें यहाँ पर पूछा जाएगा कि आपको कौन सी sheet unhide करनी है जो भी sheet unhide करनी हो उसको select करें और ok पर click कर दें ओके पर क्लिक करने पर sheet to unhight हो गई दूसरा तरीका ये है कि किसी भी sheet पर right click करके unhight पर क्लिक करें अब यहाँ पर जो sheet आपको unhight करने उसको select करके ओके पर क्लिक कर दें तो ये देखिए sheet unhight हो गई है अब अगर आपने अलग-अलग sheet पर अलग-अलग काम कर रखा है जैसे किसी sheet पर sales report बना रखी है किसी पर salary report बना रखी है तो sheet 1, sheet 2 से आप समझ नहीं पाते हैं कि कौनसी sheet पर कौनसा काम है तो आप sheet को rename करके आसानी से ये देख सकते हैं कि किस sheet पर आपने कौनसा डेटा रखा है sheet rename करने के लिए format option में जाकर rename sheet पर click करें ये हमने sheet 1 को rename कर दिया है इसका नाम दे दिया है sales report अब कहीं पर भी आप click कर दें या फिर enter press करें ये देखिए sheet का नाम change हो गया है दूसरा तरीका ये है कि जिस भी sheet का नाम आपको change करना हो उस पर right click करें यहाँ पर आपको insert, delete आदी options के साथ rename का option भी मिलता है इस पर click करें और अब इस sheet को जो भी नाम देना हो वो नाम दे दें हमने इसको नाम दिया salary अब enter press कर दें तो ये देखिए sheet का नाम change हो गया है इससे अब आप समझ सकते हैं कि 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 sheet पर sales report है किस sheet पर salary से related data है आईए अब हम आपको बताते हैं किसी भी एक file की sheets का data किसी दूसरी file में move करना यहाँ पर ये हमारी sales report नाम की एक file है जिसके अंदर ये तीन sheets है अब अगर हम चाहते हैं कि इस file की किसी भी sheet का data किसी दूसरी file में move या copy हो जाए तो उसके लिए सबसे पहले तो हम उस file को open करेंगे जिसमें हमको ये data move या copy करना है ये file में open में जाकर के हमने वो file open कर ली जिसमें हम इस data को move करना चाहते हैं ये वो हमारी file है इसका नाम है customer address list अब हम इसको कर देते हैं minimize और वापस हम उस वाली file पर आ गए हैं जिसमें से हमको data move करना है या copy करना है तो अब यहाँ पर तीन sheets हैं अब आपको जिस भी sheet का data move करना हो उसको आप open कर ले माली जी हम salary वाला जो data है उसको move करना चाहते हैं या copy करना चाहते हैं तो हमने इस sheet को open कर लिया अब या तो हम format में जाकर के move और copy sheet पर click करेंगे या फिर यहीं पर right click करके move और copy पर click कर देंगे अब इसमें सबसे पहले तो उपर वाला जो box है उसमें selected sheet आप कहा move करना चाहते हैं ये चुनना है तो drop down arrow पर click करके हम वो file चुन लेंगे हमने चुन ली customer address list वाली file अब इस file के अंदर आप उस data को कहा move करना चाहते हैं ये जो नई file जिसमें हम move करना चाहते हैं उसमें 3 sheets है sheet 1, sheet 2, sheet 3 आप इन में से किस sheet के पहले उस data को move करना चाहते हैं उस sheet को select कर लें या फिर आप चाहते हैं कि इन सारी sheets की end में वो data move हो तो move to end को select कर लें अब अगर हम OK पर click करते हैं तो ये data हमारी नई file में 3 sheets के बाद move हो जाएगा मतलब कि इस file से वो data हट करके नई file में move हो जाएगा पर अगर आप चाहते हैं कि वो data इस file में भी रहे और नई file में भी आ जाए तो उसके लिए हम create a copy को select करेंगे और फिर OK पर click करेंगे तो अब देखिए ये sales report वाली file में data आपको नजर आ रहा है और अब इसको minimize करके हम अपनी दूसरी file में देख लेते हैं ये देखिए customer address list वाली file में sheet 1, sheet 2 और sheet 3 के बाद salary नाम की sheet copy हो गई है auto fill Microsoft Excel की एक ऐसी facility है जिसकी सहता से आप columns और rows में आसानी से data fill कर सकते हैं ये data, numbers, dates, text या फिर time भी हो सकता है चलिए हम आपको कुछ examples देख करके ये समझा देते हैं इस sheet में आप देख सकते हैं हमने कुछ columns बनाए हैं जैसे serial number, date, days, इत्यादे मान लेजे हमें पहले column में serial numbers फिल करने हैं तो हम पहले cell में 1 लिखे उसके नीचे वाले cell में 2 लिखेंगे दोनों cells को एक साथ select करके mouse को right hand side पर नीचे corner की तरफ ले जाएंगे जहां एक square सा दिख रहा है जब plus का निशान दिखने लगे तो mouse को नीचे की तरफ ड्रैक कर ले जितनी cells तक आपको serial numbers डालने हैं वहां तक उसे ड्रैक करें जहां पर आप mouse का बटन छोड़ेंगे वहां तक की series फिल हो जाएगी अब आप ये सोच रहे होंगे कि series फिल करनी थी तो हमने एक के बाद 2 क्यों लिखा हम आपका ये doubt भी clear कर देते हैं यदि हम केवल एक लिख कर mouse से नीचे की तरफ ड्रैक करेंगे तो आप ये देख सकते हैं कि सारी cells में केवल one फिल हुआ है इसलिए हमने पहले series फिल करने के लिए एक के बाद 2 लिखा था और फिर series को ड्रैक करके cells को फिल किया था इसमें series भरने का एक और तरीका है आप यहां पर ये नीचे देख सकते हैं एक auto fill option दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करें क्लिक करते ही ये menu open हुआ है इसमें दूसरा option है fill series जिसकी सायता से हम series fill कर सकते हैं हम इस पर क्लिक कर रहे हैं ये देखिए fill series पर क्लिक करते ही वापस सारी cells में serial numbers order में आ गए हैं ये जो series है वो एक एक के difference के साथ fill हुई है आप चाहें तो अपने अनुसार भी series को fill कर सकते हैं हम एक और उदारण ले लेते हैं मानली जिये हमको दो का table चाहिए उसमें हर cell में दो दो अंकों का अंतर आएगा तो उसके लिए हम पहली cell में दो लिखेंगे और दूसरी cell में चार अब इन दोनू cells को select करके corner पर mouse ले जा करके plus का निशान आने पर नीचे drag कर देंगे ये देखिए ये पूरी series fill हो गई है दो का table यहाँ पर आ गया है हर cell में दो अंकों के अंतर के साथ अंक भरा गए हैं इसी तरह आपको जितने difference के साथ भी series भरनी हो पहले और दूसरे cell में उतने number का difference रखें और series को drag कर दें चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और आपको date, days, months, time इत्यादी auto fill की साहता से fill करके बताते हैं सबसे पहले हम date series fill करके देखते हैं यहाँ पर हम आज की date डाल देते हैं यह हमने date डाल दी है हम इसके corner पे जाएंगे और यहाँ से इसको drag करके नीचे ले आएंगे जहाँ तक हमको date fill करनी है वहाँ तक उसको drag कर लें अगर date का format change करना हो तो उसके लिए number block में यहाँ पर जो arrow है वहाँ जाकर click करेंगे और यहाँ से अब आपको जो भी format चाहिए हो वो format आप चुन लें और ok पर click कर दें यह देखिए format change हो गया है इसी तरह से आप जो भी format चाहिए वो ले सकते हैं इसी तरह हम days भी fill कर सकते हैं week का कोई भी day type कीजिए और इस series को drag कर दीजिए यह देखिए इस सारे days order में fill हो गये हैं इसी तरह से यदि आप सिर्फ mon liquor series को नीचे drag करेंगे तो इस तरह से days के नाम short में आ जाएंगे यदि हमें months के नाम चाहिए तो उसके लिए जिस भी month के आगे की series चाहिए उस month का नाम type करके और फिर drag कर देंगे यह देखिए सारे months के नाम आ गये हैं अब जिस तरह से हमने days के नाम short में लिखे थे वैसे ही किसी month के नाम को short में लिखते हैं और फिर series को नीचे drag करते हैं यह देखिए months के नाम short में आ गये हैं अब यहाँ आप heading देख सकते हैं weekly date difference of seven days मतलब हमें यहाँ एक हफ़ते के difference से date फिल करनी है तो हम यहाँ पहले cell में एक date डालते हैं और दूसरे cell में उसके एक हफ़ते के बाद की date डालते हैं अब इन दोनों cells को select करके इस series को drag कर देंगे यह देखिए एक हफ़ते के अंतर से dates यहाँ पर फिल हो गई हैं आप माउस के राइट क्लिक की साहता से भी series फिल कर सकते हैं हम आपको यह भी करके बता देते हैं यहाँ पर आप heading देख सकते हैं performance till mid of the month मतलब हमें 15 दिन के difference से date फिल करनी हैं तो पहले cell में हम एक date डालते हैं और इस cell पर माउस से राइट क्लिक करते हुए वहाँ तक drag करना है जहाँ तक हम date फिल करना चाहते हैं जैसे ही हम right click छोड़ेंगे एक menu दिखाई पड़ेगा इसमें आपको कई सारे options दिखाई देंगे इसमें हम series पर click करेंगे यह click करते ही एक छोटी सी window open हो जाएगी इसमें नीजे की तरफ आप step value option देख रहे हैं चुकि हमें 15 दिन के difference dates फिल करनी है तो हम यहाँ पर 15 type करेंगे और okay पर click कर देंगे यह देखिए 15 दिन के difference dates फिल हो गई है चलिए अब हम आपको इस list के और भी options बता देते हैं हमने एक cell में Monday लिखा और अब हम right click करके इसे drag करते हैं जैसे ही mouse का बटन छोड़ेंगे आपको list में कई सारे options दिखेंगे यदि हम fill weekdays पर click करते हैं तो weekdays फिल हो जाएंगे यह देखिए इस सारे weekdays यहाँ पर आगए है इसी तरह से अगर हम Excel में month का नाम लिख करके और इस पर right click करके इसको drag करते हैं और उसके बाद fill months पर click करेंगे तो यह देखिए सारे months fill हो गए हैं चलिए अब हम आपको time भी fill करके बता देते हैं मालीजे हमने time डाला 9 बचकर 5 मिनट अब जैसे ही mouse से click करके नीचे drag करेंगे series by default एक घंटे से ही आगे बढ़ेगी यह देखिए यहाँ पर हर cell में जो time है उसमें एक घंटे का difference है अब जैसे कि हमने आपको पहले बताया था अगर आपको time का difference अपने हिसाब से रखना है तो पहले और दूसरे cell में values डाल कर आप series फिल कर सकते हैं मालेजे हमको हर minute का difference चाहिए पहले cell में हमने डाला 9 बचकर 5 मिनट और दूसरे cell में हम डालेंगे 9 बचकर 6 मिनट और अब इन दोनों cells को select करके drag करेंगे यह देखिए यह series फिल हो गई है और हर cell में जो time fill हुआ है उसमें एक मिनट का difference है अभी तक हमने सभी series vertically फिल की पर आप series को horizontally भी फिल कर सकते हैं यहाँ हमने पहले cell में लिखा एक और उसके आगे वाले cell में लिखा दो अब इसी तरह हम series को horizontally ड्रैक करेंगे यह देखिए series horizontally फिल हो गई है इसी तरह से आप months भी फिल कर सकते हैं यह देखिए months भी उसी तरह से आगे हैं इस तरह से आप time, date, टित्यादी को भी फिल कर सकते हैं हमने यहाँ पर student mark sheet table बनाई हुई है अभी आप देख सकते हैं कि नाम वाले कॉलम में सभी नाम randomly arranged हैं यदि आप इन्हें alphabetically arrange करना चाहते हैं तो उसके लिए name वाले cell को select केजिए अब home tab के अंतरगत editing block में दिख रहे sort and filter option पर क्लिक करें यदि आप ascending order में मतलब a to z में sorting करना चाहते हैं तो sort a to z चुनिए और यदि आप descending order में यानि z to a में sorting करना चाहते हैं तो sort z to a चुनिए अबी हम sort a to z चुन रहे हैं उसे चुनने पर यह देखिए सभी नाम a to z में sort हो गए हैं नाम sort होते ही उनके सामने के numbers भी उनी के अनुसार sort हो गए हैं यह तो हमने नाम को sort करना देखा पर यदि आप numbers को sort करना चाहते हैं तो वो भी इसी तरीके से होगा टोटल मार्क्स वाले सेल को सिलेक करने के बाद सौट अन्फिल्टर आप्शन पर क्लिक करें अब हम इन मार्क्स को डिसेंडिंग ओर्डर में मतलब बड़े से छोटे में सौट करना चाह रहे हैं तो हम सौट जेट टू ए सिलेक करेंगे ऐसा करते ही देखिए मार्क्स बड़े से छोटे में अरेंच हो गए हैं यानि सबसे ज्यादा संख्या सबसे उपर और सबसे कम वैल्यू वाली जो संख्या है वो सबसे नीचे आ गई है और इनके अनुसार नाम भी सौट हो गए हैं अब हम आपको सेल कलर के अनुसार सौटिंग करके बताते हैं उसके लिए नेम वाले सेल को सेलेक करें सौॉर्ट एन फिल्टर आप्शन पर क्लिक करके open हुए मेनु में से custom सौट पर क्लिक कर दें इस पर क्लिक करते ही विंडो ऑपन हुई है इसमें कॉलम के नीचे वाले drop-down मेन्यू में से नेम चुने Sort on के Dropdown menu में आपको अलग-अलग sorting के तरीके मिलेंगे जैसे values के हिसाब से, cell color के हिसाब से, font color के हिसाब से, cell icon के हिसाब से आप sorting कर सकते हैं हम चुकि cell color के हिसाब से sorting कर रहे हैं इसलिए हम इसको चुन रहे हैं अब order के नीचे वाले drop down menu पर click करने पर जितने भी colors हमने cells में किये हैं वो यहाँ पर नजर आ जाएंगे अब अगर आप चाहते हैं कि blue color सबसे उपर आए तो blue color select करें उसी के पास वाले drop down menu में केवल दो options होते हैं on top and on bottom इन में से on top चुनिए और ok पर click कर दीजिए चुकि हमने on top वाला option select किया था इसलिए ok पर click करते ही ये देखिए blue color वाले सारे cells उपर आ गए हैं अमान लिजे आप yellow color वाले cells को सबसे नीचे ले जाना चाहते हैं उसके लिए हम वापस sort and filter option पर click करेंगे यहाँ पर custom sort में जाकर order में yellow color को select करेंगे और यहाँ से हम select करेंगे on bottom ओके पर click कर देंगे तो यह देखिए अब यह जो yellow cells थे वो सबसे नीचे आ गए हैं बाकी cells को भी आप इने options की सहता से sort कर सकते हैं अब हम filter option का उपयोग आपको बता देते हैं उसके लिए header वाली row को select करें और sort and filter option के अंतरगत filter option पर click करें या फिर shortcut की control plus shift plus L प्रेस करें यह देखिए क्लिक करते ही headers पर drop down arrows दिखाई पढ़ने लगे हैं अब मान लीजिए आप किसी particular student के marks देखना चाहते हैं तो name वाले drop down arrow पर click करें यहां by default सभी नाम selected होते हैं तो सबसे पहले select all पर click करके सभी नाम से selection हटा दें और केवल वही नाम select करें जिसके marks देखना हो जैसे की हमने यहां से select किया राधा और फिर ok पर click कर दें ok पर click करते ही राधा के marks यहां पर display हो गए हैं और बाकी सारे यहां से हट गए हैं अब यदि आपको किसी subject के marks के उपर filter लगाना हो तो वो भी लगा सकते हैं टेबल को वापस normal कर रहे हैं उधारन के तौर पर अगर आप देखना चाहते हैं कि कितने students को English में 98 marks आये हैं तो English वाले column के drop down arrow पर click करके select all पर click करें और फिर 98 को select करके ok पर click कर दें ये देखिए English subject में marks के अनुसार filter लग गया है ये तीन students को 98 marks आये हैं इसलिए उन तीनों की details यहाँ पर दिख रही हैं जिस तरह आप color के अनुसार sorting कर सकते हैं उसी तरह आप color के अनुसार filter भी लगा सकते हैं उसके लिए name वाले column में नामों को अलग-अलग color दे देते हैं जो कि यहाँ पर हमने पहले से किया हुआ है अब heading को select करके shortcut की control plus shift plus L प्रेस करेंगे फिर name वाले column के drop down arrow पर click करेंगे यहां filter by color option में जाने पर आपने data में जितने भी color use किये होंगे वो सभी दिखाई देंगे अगर यहाँ पर सारे colors नहीं दिखाई दे रहे हूँ तो more cell colors पर click करें तो यह देखिए यहाँ पर अब इस window में सारे colors दिखाई दे रहे हैं इस में से हम yellow color choose कर रहे हैं color select करने के बाद OK पर click करेंगे अब यह देखिए data yellow color के अनुसार filter हो गया है date के उपर filter लगाना बतानी के लिए हम आपको दूसरी sheet पर ले चलते हैं यह excels report है इसमें date भी दी हुई है अब हम heading को select करके control प्लस shift प्लस L प्रेस करेंगे अब date के drop down arrow पर click करेंगे देखिए आपर year और उसके month के नाम आ गए हैं यदि किसी particular month पर filter लगाना हो तो उसे choose कर सकते हैं और यदि किसी month की date पर filter लगाना हो तो फिर month के आगे plus के निशान पर click करें अब आपको जिस date पर filter लगाना हो वो choose करके ओके पर click कर दें उस date की details आ जाएंगी यहाँ पर हमने April month select किया है अब ओके पर click करेंगे तो यह देखिए April month की details यहाँ पर आ गई है आप चाहें तो filter के उपर भी filter लगा सकते हैं जैसे कि हम April month में PC की details चाहते हैं तो items के drop down arrow पर click करके यहाँ केवल PC select करेंगे और okay पर click कर देंगे यह देखिए हमें April month में PC की cells details मिल गई हैं यदि आपको filter हटाना हो तो उसके लिए heading को select करके Ctrl plus Shift plus L keys press करें यह देखिए filter के drop down arrows चले गए हैं shortcut menu और mini toolbar की सहता से किसी भी cell, column, row या data को आसानी से और शीग्रता पूर्व फार्मेट किया जा सकता है जिन cells को mini toolbar की सहता से format करना है उन्हें select कीजिए और उसके बाद mouse से right click करने पर हमें दो menus दिखाई दे रहे हैं यह उपर वाला mini toolbar है और यह shortcut menu है जैसा कि आप देख सकते हैं कि mini toolbar में सभी formatting options हैं जैसे font style, font size, font color, alignment, इत्यादी और shortcut menu में commands दी गई हैं जैसे कि cut, copy, paste, insert, delete, इत्यादी चलिए हम आपको mini toolbar और shortcut menu यूज़ करना बता देते हैं यह हमने आर्थी नम की student का total marks वाला cell select कर लिया है अब इस पर right click करेंगे right click करते ही देखिए हमें mini toolbar और shortcut menu दोनों दिखाई पढ़ रहे हैं मान लिज़े हमें cell का background color बदलना है तो हम mini toolbar में fill color option पर click करेंगे और इसमें से अपना पसंद दीदा color select करेंगे color select करके click करते ही cell का background color बदल गया है इसी तरह आप इस toolbar के अन्य options भी इस्तेमाल कर सकते हैं अब यदि हम इसी cell में कोई comment insert करना चाहते हैं तो हम इस cell को select करके right click करेंगे और shortcut menu में से insert comment command select करेंगे ये देखिए comment box आ गया है इसमें हम comment डाल देते हैं ये comment हमने डाल दिया अब जब भी आपको ये comment देखना होगा तो इस comment को देखने के लिए इस cell पर जब आप mouse ले जाएंगे तो वो comment आपको दिखाई देने लगेगा और अगर ये comment आपको डिलीट करना हो तो इस cell पर जाकर के right click करें और यहां से delete comment पर click कर दें ये देखिए comment डिलीट हो गया है अब हम आपको particular row या column को select करके उस पर mini toolbar और shortcut menu यूज़ करके बताते हैं हम आर्थी नाम की student वाली पूरी row को select कर लेते हैं अब अगर हम उस row number पर जाकर के right click करके इस shortcut menu में से insert command पर click करेंगे तो इस row के उपर एक और row add हो जाएगी ये दिखिए इसी तरह यदि कोई column select करके उस पर right click करते हैं और insert command select करते हैं तो इस column के आगे एक और column add हो जाएगा ये इस तरह से अमालिज ये हमको cut copy option यूज करना है तो हम वह भी कर सकते हैं हम ये fourth row का जो data है उसको ऊपर ले जाना चाहते हैं और third row में डालना चाहते हैं तो उसके लिए इसको select करके right click करेंगे और यहां से हम cut पर click करेंगे third row में best करने के लिए right click करके best option पर click कर देंगे यह देखिए हमारा जो data है वह fourth row की बजाए third row में आ गया है जिस तरह से अभी हमने आपको cut option का फ्रेयोग करना बताया उसी तरह आप copy option का उप्योग भी कर सकते हैं अब यदि आप इसमें एक और sheet add करना चाहते हैं तो जिस sheet के आगे आप वो sheet add करना चाहते हैं उस पर right click करके insert पर click कर दें अब open हुए menu में से worksheet select करके ok पर click कर दें यदि देखिए नई sheet add हो गई है sheet 3 के नाम से अब यदि आप किसी particular word को select करते हैं तो आपको mini toolbar से भी छोटा toolbar दिखाई पड़ेगा जिसमें आपको कुछ कम formatting options मिलेंगे जैसे कि यह वो छोटा toolbar है इसकी मदद से आप font change कर सकते हैं font size बदल सकते हैं hold italic कर सकते हैं font color change कर सकते हैं इस तरह आप mini toolbar और shortcut menu का use कर सकते हैं quick access toolbar menu bar के उपर left side में होता है जैसा कि इसका नाम है quick access मतलब जिसे हम तुरंत इस्तेमाल कर सकें या जिस पर हम तुरंत पहुंच सकें इस toolbar में वो commands रखी जाती हैं जिनकी हमें अकसर जरुरत पड़ती है इसमें by default तीन commands होती हैं save, undo और redo इन commands के बाद आपको एक downward arrow दिखेगा जिसके मदद से आप quick access toolbar में उपयोगी commands एड़ कर सकते हैं हम इस पर click करते हैं ये देखे, drop down menu open हो गया है अभी इसमें केवल तीन commands के सामने टिकमाक लगा हुआ है इसका मतलब है कि ये quick access toolbar में पहले से ही हैं अब बाकी commands में से जो भी command आप यहाँ पर add करना चाहते हैं उन पर click कर दें जैसे उदारन के लिए हम इस menu में से new command को add करना चाहते हैं तो हम इस पर click कर रहे हैं ये देखे, new command quick access toolbar में add हो गया है अब अगर आपको इस option को use करना है यानि अगर आपको कोई नई file लानी है तो उसके लिए file में जाकर के new पर click करने की बजाए आप सीधे quick access toolbar में new पर click कर दें ये देखे, ये नई file आ गई है अगर हम को इसे हटाना हो तो वापस new पर click करके ये tick हटा देंगे तो ये यहाँ से हट गया आईए अब हम quick access toolbar के कुछ अन्य options देखते हैं इसके लिए हम इसे दोबारा open करेंगे इसमें more commands option पर click करें click करते ही एक नई window open होगी चूंकि हमने quick access toolbar के लिए ये window open की है तो यहाँ पर quick access toolbar selected है आपको इस list में कई सारे commands दिखाई दे रहे हैं इन में से आप कोई भी command select करके add कर सकते हैं उधारन के लिए हम इन commands में से copy command add करना चाहते हैं तो हम उस पर click करेंगे और फिर add button पर click करेंगे उस पर click करते ही ये देखिये copy command इस list में add हो गया है जिस तरह हमने एक command add किया है उसी तरह आप इस list में से और भी commands एड़ कर सकते हैं जिस तरह से हमने ये commands एड़ किये हैं उसी तरह से इन्हें remove भी किया जा सकता है उदारण के लिए हम new file command को remove करना चाहते हैं तो उस पर click करके remove बटन पर click कर दें ये देखे, new file command यहां से remove हो गया है इसके अलावा यहां दिये गए upward और downward arrows की सहायता से आप ये set कर सकते हैं कि कौन सा command आपको पहले चाहिए और कौन सा बाद में उदारन के लिए हमें copy command save से पहले चाहिए तो हम copy command को select करेंगे और इस upward arrow पर तब तक क्लिक करेंगे जब तक यह command सबसे उपर ना आ जाए इसी तरह से downward arrow की सहायता से आप किसी भी command को नीचे की तरफ shift कर सकते हैं उदारन के लिए हम save command को redo के बाद चाहते हैं यह देखिए यह redo के नीचे आ गया है अब इससे save करने के लिए ok पर क्लिक कर दें अब यह देखिए जो भी setting हमने की थी वो यहाँ उपर आपको नज़र आ रही है यह copy command सबसे पहले आ गई है और save command redo के बाद में आ गई है और जो भी नए commands हमने add किये हैं वो भी यहाँ पर नज़र आ रहे हैं quick access toolbar में commands add करने का एक और तरीका है उधारन के लिए हमें page layout tab के ribbon में दिख रहे ही background command को quick access toolbar में add करना है उसके लिए हम background command पर right click करेंगे ऐसा करते ही देखिए यह menu open हुआ है इसमें सबसे पहला option है add to quick access toolbar इस पर हम click करेंगे यह देखिए यह command quick access toolbar में add हो गई है अब इस drop down menu में सबसे आखरी option है show below the ribbon इस option को click करने पर quick access toolbar ribbon के नीचे आ जाएगा यह देखिए quick access toolbar ribbon के नीचे shift हो गया है इसे वापस उपर shift करने के लिए quick access toolbar पर right click करें और show quick access toolbar above the ribbon पर click कर दें आप quick access toolbar में दी गई commands को shortcut keys से भी इस्तिमाल कर सकते हैं उसके लिए पहले आपको अपने keyboard की alter key प्रेस करना होगी उसे प्रेस करते ही आपको quick access toolbar में number और tabs पर alphabets दिखने लगेंगी इन numbers और alphabets को keyboard पर प्रेस करने पर ये option apply हो जाएंगी मान लिजे हम print preview का option यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए यहाँ पर जो number दिया है वो है 7 तो हम keyboard पर 7 number वाली key प्रेस कर देंगे ये देखे print preview आ गया है इसी तरह जब भी आपको यहाँ दी गई commands shortcut की द्वारा यूज़ करना हो तो alter key प्रेस करें सारे numbers और ये alphabet वापस यहाँ जाएंगे फिर आप इस message इसका भी उप्योग करना चाहें कर सकते हैं Quick access toolbar में जितने भी commands add होते जाएंगे number इस तरह से बढ़ते जाएंगे जैसे 9 के बाद 090807 इत्यादी स्क्रीन पर नीचे की तरफ status bar होता है status bar एक अच्छे सूचक या indicator की तरह काम करता है status bar में बिना formula का उप्योग किये आपको cells का total या average मिल जाता है या फिर आपको maximum या minimum value देखना हो तो वो भी आप यहाँ देख सकते हैं चलिए एक उदारन की सहता से इसे और अच्छे से समझते हैं यहाँ पर सभी विद्यार्थियों के नाम लिखे हैं और यहाँ अलग-अलग विशों में उनको जो marks मिले हैं वो लिखे हुए हैं पर देखिए यहाँ पर total नहीं किया हुआ है अगर हम किसी भी विद्यार्थि को सभी विशों में मिला करके कितने marks मिले हैं यह जानना चाहते हैं तो हम उसके सभी विशों को select कर लेंगे यह हमने सारे subjects के marks select कर लिये हैं और अब आप नीचे status bar पर देख सकते हैं कि यहाँ पर total नजर आ रहा है उसी तरह से यहाँ पर सभी values का average भी दिखाई दे रहा है और हमने जितने cells select किये हैं वो count भी हमको यहाँ पर नजर आ रहा है यदि आप status bar पर कहीं भी right click करते हैं तो आपको एक बड़ी से list दिखाई देगी इसमें कई सारे options हैं अब इन में से जो options आप चाहें उन्हें status bar पर add कर सकते हैं जैसे हम minimum और maximum option को status bar में add करना चाहते हैं तो इन पर click करेंगे अब देखिए जो भी cells आपने select किये हैं उनके minimum और maximum numbers भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ options का status नजर आ रहा है कि वो on है या off है जैसे caps lock, scroll lock यह off है जबकि number lock on है अगर आप चाहते हैं कि यह notification आपको status bar पर भी दिख जाए तो उसके लिए आपको इनको add करना होगा जैसे हम number lock को add करना चाहते हैं तो हमने इस पर click किया यह देखिए यहाँ नीचे status bar पर अब यह नजर आ रहा है यहाँ पर एक बात आपको बता दें कि अगर वो on होगा तो आपको नजर आएगा और अगर वो off होगा तो नजर नहीं आएगा जैसे कि हमने keyboard पर number lock प्रेस किया यह off हो गया तो status bar से वो चला गया यहाँ पर वो नजर नहीं आ रहा है और अगर हम right click करके इसको देखेंगे तो यहाँ पर देखिए आप देख सकते हैं यह number lock off है number lock off होने पर आप keyboard में right side पर जो numbers दिये हुए होते हैं उनका उपयोग नहीं कर सकते हैं इसी तरह से caps lock का notification अगर आपको चाहिए तो यह right click करने पर यह सब सामने आ गए हैं अभी यहाँ पर caps lock off दिखरा है keyboard में caps lock key को प्रेस करके हम इसको on कर लेते हैं यह देखिए यहाँ पर यह on नजर आ रहा है अब हम चाहते हैं कि हमको status bar पर भी नजर आए तो इसके लिए अब हम इस पर click करके इसको add कर लेंगे इस notification को जैसे हमने status bar पर add किया वो यहाँ पर नजर आ रहा है अब यहाँ पर यह दिख रहा है इसका मतलब यह कि caps lock on है status bar की right side में तीन buttons है सबसे पहले जो button है उसे normal कहा जाता है जो हमें Excel का normal view दिखाता है by default यह button selected होता है उसके बाद जो button है उसे page layout कहा जाता है इस button को click करने पर हमें जो layout print out के समय मिलेगा वो दिखाई पड़ेगा जो data हमने तयार किया था उसका अगर हम print लेते हैं तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि वो आधा data पहले page पर आ रहा है और अगर आप उसका print लेंगे तो यह दो जो columns हैं वो दूसरे page पर print होंगे इसमें आपको जितना data लिखा हुआ है उसके अलावा जो खाली page है वो भी पूरा दिखाई देता है यानि आपको पूरा page नजर आता है अब अगला जो बटन है उसे page break preview कहा जाता है इस बटन को क्लिक करने पर आपको केवल आपका type किया हुआ data ही दिखाई पड़ेगा मतलब वो page पर कितनी जगह घेर रहा है उसका view आपको दिखाई देगा यह देखिए यहाँ पर एक blue dotted line दिखाई पड़ रही है इसका मतलब है कि social science वाले column तक यह एक page है और maths और total marks वाला column दूसरे page पर है यहाँ आपको page 1 और page 2 लिखा हुआ भी दिखाई दे रहा है इसे normal करने के लिए आप दोबारा normal बटन पर क्लिक कर सकते हैं यह वापस से normal excel sheet दिखाई दे रही है status bar के right hand corner पर आपको zoom slider बार दिख रहा होगा यदि आपको इस sheet को zoom करना है तो आप slider को right में drag कीजिए और अगर इसे छोटा करना है तो left में याने minus की तरफ drag कीजिए आप plus और minus के sign से zoom in और zoom out कर सकते हैं यानि slider को drag करने की बजाए आप केवल plus या minus के sign पर click करते जाएं तो भी ये zoom in और zoom out हो जाएगा आप जब भी minus और plus sign पर click करते हैं तो ये 10 प्रतिशत से घटता या बढ़ता है यहां हमने mark sheet की एक table पहले से बना रखी है और जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें हमने formating भी कर रखी है formating मतलब table के rows, columns, content को अलग-अलग color और font styles दे रखे हैं यदि इस table से formating हटानी हो तो उसके लिए editing block के अंतरगत दिखाई पढ़ रहे clear option का उप्योग किया जा सकता है चलिए यह हम आपको करके बता देते हैं clear option के अंतरगत 6 sub options होते हैं सबसे पहले है clear all इससे formating, content, comments और hyperlinks सब एक साथ delete हो जाएंगे देखिए अब हम इस table को select करके clear option के अंतरगत जब clear all पर click करेंगे तो selected table की formating, content, comments सब clear हो गए हैं मतलब हट गए हैं अब हम undo कर रहे हैं जिससे की complete data formating के साथ वापस आ जाएगा यह देखिए इसके बाद दूसरा option है clear formats इस से selected area की formating clear हो जाती है इन सारे options का उपयोग करने के लिए आपको पहले table select करना होगी यहाँ पर table already selected है तो जब हम clear formats पर click करेंगे तो यह देखिए selected area की formating clear हो गई है यहाँ पर केवल data बचा है हम इसे भी undo कर देते हैं तीसरा option है clear contents इस से selected area में जितना भी content यानी data है वो clear हो जाता है मतलब हट जाता है इस option से केवल data clear होगा पर selected area की formating वैसी की वैसी रहेगी हमारी table already selected है इसलिए हम clear contents option पर click कर रहे है यहाँ आप देख सकते हैं formating में कोई change नहीं हुआ है याने जो भी हमने अलग-अलग colors लिये थे वो वैसे ही है पर जो भी content या data था वो clear हो गया है आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस table के कुछ cells में हमने कुछ comments डाल रखे हैं यदि आप सिर्फ comments delete करना चाहते हैं तो जहाँ भी वो comments लिखे हो उस column row table या फिर जिस भी cell में comment हैं उसे select करके clear comments पर click करें देखिए ऐसा करते ही सारे comments यहाँ से हट गए है clear के अंतरगर दिखाई पढ़ रहे options में से fifth option है clear hyperlinks इस option से selected area की hyperlinks हटाई जा सकती है यह यहाँ पर हमने नीचे hyperlink दी हुई है जैसे हम यहाँ mouse ले जाते हैं तो आप देख सकते हैं यह यहाँ पर link आपको दिखाई देती है अभी यह काम कर रही है इसको अगर हमें हटाना है तो हम इस cell को select करेंगे और उसके बाद clear hyperlinks पर click कर देंगे अब आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई भी link दिखाई नहीं दे रही है link हट गई है पर formatting उसकी वैसी ही है लास्ट ऑप्शन है remove hyperlinks इस option से selected area की hyperlinks और formatting दोनों ही हट जाती है hyperlink वाला cell हमारा already selected है अब हम remove hyperlinks पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ से देखिए formatting भी हट गई है और link भी हट गई है यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास एक wedding budget table बनी हुई है इसमें आप कई categories देख सकते हैं जैसे कि April, reception, इत्यादी उन्हें के आगे तीन columns और है estimated खर्चा यानि हमने इस category के लिए कितना खर्चा सोचा था actual खर्चा कितना हुआ और उन दोनों का difference यानि की फर्क कितना है इसे table पर हम सबसे पहले total निकालना देखते हैं total या जोड करने के लिए हमारे पास कई तरीके हैं हम सबसे पहला तरीका देखते हैं उसके लिए estimated column की values को select करेंगे और home tab के अंतरगत editing block में दिख रहे auto sum option पर click करेंगे ये देखे उस option पर click करते ही नीचे सभी values का sum आ गया है और formula bar में आप देखेंगे कि उस sum का formula लिखा है अगर आप formula लिखकर sum निकालना चाहते हैं तो ध्यान रखें कि कोई भी formula लिखने से पहले बराबर यानि equal to का निशान ज़रूर लगाएं अब type करें sum ये देखे sum type करते ही Excel ने हमें एक list शो कर दी है जिसमें कई सारे operations के नाम है चुकि हम addition कर रहे हैं तो हमने इस list में से sum पर double click किया उसके बाद जिन cells का total निकालना है उन्हें select कर लेंगे और bracket बंद करने के बाद enter press करेंगे ये देखें enter press करते ही नीचे सभी values का sum यानि total आ गया है अब हम आपको तीसरा तरीका बताते हैं अब माल लेजे हम estimated वाले columns में से तीन categories की जो values हैं उनको जोड़ना चाहते हैं जैसे हम reception, decorations और travel में कितना खर्चा आया ये जोड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले हम इनको highlight कर देते हैं उसके लिए हमने इन तीनों cells को color कर दिया है अब हमको ये तीनों values जोड़नी हैं जहाँ पर भी हम ये total लिखना चाहते हैं वहाँ पर equal to का sign लगाएंगे और फिर उस cell पर click करेंगे ये हमने पहली cell पर click किया इसके बाद plus का sign लगाएंगे इसके बाद अगली value जो जोड़ना है उसकी cell को select करेंगे फिर plus का निशान लगाएंगे और फिर ये हमारी जो तीसरी value जो हमको जोड़नी है उस cell को select करेंगे और enter press कर देंगे तो ये देखिए addition में हमको इन तीनों cells का total मिल गया है हम आपको auto sum करने के लिए एक shortcut भी बता देते हैं उसके लिए हम ये नीचे दिख रहे है sum को delete कर देते हैं उधारन के लिए हमको इस column की जो values हैं उनका total निकालना है तो हम इन सब को select कर लेंगे और इसके बाद alter और equal to keys को press करेंगे ये देखे ऐसा करते ही नीचे सभी values का sum आ गया है अब हम आपको subtraction यानि minus करना बताते हैं उसके लिए हमने यहाँ difference का column बना रखा है अब यदि हमें estimated और actual values का difference जानना है तो हम उनके आगे वाली cell में click करेंगे formula equal to के sign के साथ चालू करेंगे equal to के sign के बाद estimated value का जो column है उसके पहले cell पर click करेंगे फिर minus का sign लगा कर actual values के column की पहली cell पर click करेंगे और enter press करेंगे ये देखे दोनों cell का difference यहाँ पर दिखाई दे रहा है अब यदि हम इस cell के corner पर जहाँ plus का निशान है वहाँ से नीचे की तरफ ट्रैक करेंगे तो difference का formula सभी cells में apply हो जाएगा और सभी cells का difference अपने आप निकल आएगा अब हम values का average यानि औसत निकालना देखते हैं उसके लिए जिस भी cell में आपको औसत निकालना है वहाँ equal to का sign लगाईए और उसके बाद average टाइप कीजिए कुछ initials टाइप करते ही drop down menu open होगा उसमें से आप average पर double click कर सकते हैं उसके बाद वो values से लेक करें जिनका average निकालना है उसके बाद enter press करें enter press करते ही ये सभी values का average यहाँ पर आ गया है average निकालने का एक और तरीका है जिन values का आप average निकालना चाहते हैं उन्हें select करें अब home tab के अंतर दिख रहे drop down menu में दिख रहे average पर click करें ये देखिए हमारी selected values का average यहाँ total के नीचे दिखाई दे रहा है अब हम आपको counting करना बता देते हैं पहले जिन values की counting करना है उनको select कर लें और उसके बाद ये sum के पास जो drop down arrow है उस पर click करें यहाँ से count numbers वाले option पर click करें यह देखिए यहाँ पर कितनी values हैं उसका number count होकर के आगया है इसके अलावा आप formula की मदद से भी counting कर सकते हैं equal to का sign लगा करके count लिखें और उसके बाद value select करें bracket close करें enterprise करें यह देखिए इसी तरह से maximum value भी निकाली जा सकती है उसके भी दो तरीके हैं या तो formula type करें equal to का symbol लगा कर max लिखा उसके बाद value select की bracket close किया इंटर प्रेस कर दिया तो यह देखिए maximum value यहाँ पर आ गई है और दूसरा तरीका है कि हम पहले वो value select कर ले और उसके बाद यहाँ से max पर क्लिक करें तो यह देखिए यह यहाँ पर maximum value आ गई है यह इस column की values में से सबसे बड़ी value है इसी तरह से हम minimum value भी निकाल सकते हैं इसको भी हम formula की मदद से भी निकाल सकते हैं और सारी values को select करके और यहाँ से minimum option पर click करके यह यहाँ पर देखे minimum value आ गई है अब हम आपको गुणा करना बता रहे हैं उसके लिए हमने sheet 2 पर यह जो data है उसको चुना है multiplication के लिए सबसे पहले equal to का निशान लगाएं अब पहली value चुनें इसके बाद multiplication का sign लगाएं उसके लिए आपको keyboard में star वाली key को प्रेस करना होगा अब दूसरी value जिससे multiply करना है उसको चुन लें और उसके बाद enter प्रेस कर दें यह देखिए यहाँ पर answer आ गया है और अब आप अलग-अलग हर cell में formula लगाने की बज़ाए इस cell के corner पर जब आप mouse ले जाएंगे तो plus का आपको निशान दिखेगा तब mouse को drag करके नीचे तक ले आएं यह देखिए सारी cells में अपने आपको formula अपलाए हो गया है अब हम आपको भाग करना यानि divide करना बता रहे हैं उसके लिए हम अगली sheet पर चलते हैं अब यहाँ पर हम formula लगाना आपको बता देते हैं सबसे पहले equal to का निशान लगाएं उसके बाद जिस value में भाग देना है जिस संक्या में भाग देना है वो चुने उसके बाद divide का निशान लगाएं और फिर जिस संक्या से भाग देना है उसको चुने और enter press कर दें यह देखिए answer आगया है बागी cells में भी इस formula को apply करने के लिए corner पर mouse ले जाएं plus का sign आने पर mouse को नीचे track करते हुए ले आएं यह देखिए सभी cells में यह formula apply हो गया है समाने तया हम Excel में काम करते समय कई बार cut copy और paste copy करते हैं किसी भी text को paste करने के बाद जब हम कोई नया text cut या copy कर लेते हैं तो पहले वाला text जो हमने cut या copy किया था वो चला जाता है और उसकी जगर पर नया text हमारे पास रह जाता है यानि अब यदि हम paste करेंगे तो नया text paste होगा पुराना वाला नहीं Excel में एक बहुत ही अच्छा function है clipboard इसमें cut या copy किये हुए 24 टेक्स्ट अपने आप अस्थाई रूप से store हो जाते हैं और 24 से अधिक text cut या copy करने पर पहले के टेक्स्ट डिलीट होकर उसकी जगह पर बाद वाले टेक्स्ट आते जाते हैं आप चाहें तो इंस्टोर किये हुए टेक्स्ट को बगेर cut copy किये फिर से पैस्ट कर सकते हैं एक बात का ध्यान रखें कम्प्यूटर को बंद करने पर clipboard में stored पूरा data चला जाता है तो आईए देखते हैं हम clipboard का उप्यो कैसे कर सकते हैं उधारण के लिए हमारे पास ये एक data है इसमें हम heading को copy करते हैं अब clipboard के पास जो arrow का निशान है उस पर click करें ये देखे जो data हमने copy किया वो यहाँ clipboard में automatically आ गया है अब जहां भी आपको ये data paste करना हो उस cell पर click करें और clipboard में यहाँ पर जो data दिख रहा है उस पर click करें ये देखे ये data यहाँ पर paste हो गया है अभी हमने सिर्फ heading को copy किया अब हम और दूसरा data copy करते हैं ये देखे यहाँ पर हमने अलग-अलग लुगों का data copy किया है और ये सब clipboard में आ गया है अब हमें जिस cell में भी data paste करना हो उस cell पर click करेंगे और फिर यहाँ से जिस व्यक्ति का data चाहिए उस पर click करेंगे ये देखे उस व्यक्ति का data यहाँ पर paste हो गया है यदि हमें पूरा डेटा एक साथ पेस्ट करना हो तो जहां पर ये डेटा चाहिए वहां पर क्लिक करने के पाद पेस्ट All option पर क्लिक करेंगे ये देखिए, क्लिप बोर्ड में जो भी डेटा हमने कॉपी करके रखा है वो सारा की सारा डेटा यहां पर एक साथ पेस्ट हो गया है आईए अब इस डेटा को किसी दूसरी फाइल में पेस्ट करके देखते हैं उसके लिए हम एक नई फाइल ले लेंगे अमाल लेजिए, वो डेटा हमें इस फाइल में पेस्ट करना है तो उसके लिए हमें डेटा दोबारा कॉपी करने की जरूरत नहीं है उससे पेस्ट करने के लिए क्लिप बोर्ड ब्लॉक के एरो पर क्लिक करेंगे ये देखिए, clipboard में वो copy किया हुआ data नजर आ रहा है अब इस file में जहां भी जरूरत हो, वहां पर click करके हम उस data को paste कर सकते हैं ये हमने paste all किया, तो वो पूरा data जो clipboard में था यहां पर आ गया है और अगर हम किसी particular व्यक्ति के data या heading को लेना चाहते हैं, तो वो भी हम यहां से चुन करके paste कर सकते हैं यदि आपको clipboard में से कोई data delete करना हो, तो उसके लिए data के सामने जो downward arrow है उस पर click करें और delete पर click कर दें, देखिए वो data यहां से delete हो गया है यदि आपको clipboard में stored सभी data को delete करना हो, तो उसके लिए clear all पर click करें यह देखिए अब clipboard पुरा blank हो गया है paste special एक बहुत ही अच्छा option है, जिसकी सहता से हम अपनी आवश्यक्ता अनुसार किसी data में से कुछ भी जैसे की formulas, value, format, comment, validation, बिना border के data, column width इत्यादी copy कर सकते हैं और उसे दूसरे data पर paste कर सकते हैं इसके साथ ही हम paste special की सहायता से data में किसी value को add, subtract, multiply या divide कर सकते हैं किसी खाली स्थान को छोड़कर data copy करना हो या column के data को row में या row के data को column में convert करना हो तो वो भी हम कर सकते हैं उदारन के लिए हमने यहां पर यह कुछ data लिया है इसमें हमने formatting कर रखी है और यहां पर formula लगा रखा है अब हम इस data को select करके copy कर लेते हैं अब जहां भी data paste करना हो उस cell पर click करके clipboard block में paste option के नीचे दिख रहे arrow पर click करें पेस्ट में सबसे पहला option है पेस्ट का जो की हम अभी तक use करते आए हैं इस पर click करने पर जैसा data आपने copy किया है आपका data वैसा की वैसा paste हो जाएगा यानि उसकी formatting, formula, value सब paste हो जाएंगे यह देखिए जैसा data उपर है वैसा की वैसा data यहाँ नीचे paste हो गया है अब यदि आपको इस data में से केवल formula ही copy करना है तो पहला तरीका तो यह है कि जहाँ पर formula लगा हुआ है आप उस cell को mouse से click करके drag करें देखिए formula नीचे तक copy हो गया है पर अगर यह formula हमें किसी और जगह पर चाहिए तो फिर हम यह drag करने वाला option यूज नहीं कर सके ऐसे में हमें use करना होगा पैस्ट special जो formula हमें चाहिए हम उसे copy कर लेंगे अब जहाँ पर हमें formula पैस्ट करना है वहाँ पर click करके पैस्ट option में जाएं आप चाहें तो यहां से formulas option चुने या फिर नीचे जाकर पैस्ट special option पर click करें यह पैस्ट special की window आ गई है यहां से formulas option को चुने और ok पर click करें यहां पर देखिए अब केवल formula ही पैस्ट हुआ है यहां पर अभी आपको 0 दिखाई दे रहा है वो इसलिए क्योंकि अभी इन cells में कोई value लिखी हुई नहीं है जैसे ही हम बाकी की cells में कोई value डालेंगे formula अपने आप apply हो जाएगा यह देखिए यहां पर अपने आप इन दोनों cells का multiplication होकर के total आ गया है अब यदि हमें केवल ये data ही चाहिए उसकी formatting formula इत्यारी नहीं चाहिए तो उसके लिए data को select करके copy करेंगे और जहां भी ये data चाहिए वहाँ click करके paste option में जाएंगे अब यहां पर या तो paste special option पर click करें या फिर shortcut की control, altered और V press करें यहां से values option चुनें और ok पर click करें यह देखिए पूरा data यहां पर paste हो गया है पर ना तो इसमें formatting copy हुई है और ना ही total के column में जो formula लगा हुआ था वो copy हुआ है इसी तरह से incentive वाले column में भी केवल values आई है formatting नहीं अब यदि आप इस data में से केवल format copy करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले से copy कर लें और जहां यह data चाहिए वहां पर क्लिक करके best special option में जाने के लिए shortcut keys control alter प्रेस करें और यहां से format चुने और ओके पर क्लिक कर दें देखें यहां पर उपर वाले data की पूरी formatting copy हो गई है अब यदि इस पूरे data में से आपको केवल comment copy करना हो तो data को copy कर लें अब जहां पर भी comments चाहिए वहां पर क्लिक करके control alter V प्रेस करें और best special window में से comments option चुन कर okay पर क्लिक करें यह देखिए जो भी comments हमने डाले थे वो यहां पर best हो गये हैं और जब आप in cells पर mouse लेकर जाएंगे तो वो comment दिख जाएंगे best special में अगला option है validation यदि आप data में दिये गए validation को copy करना चाहते हैं तो इस option का उपयोग कर सकते हैं यदि हमारे पास कोई data है और हम उसी theme पर आगे कारे करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले data copy कर लेंगे और जहाँ पर data paste करना हो वहाँ क्लिक करके best special में जाकर all using source theme option सेलेक करके ओकी पर क्लिक करेंगे देखिए उस data के अनुसार theme यहाँ पर आ गई है अब आप अपनी आवश्यक्त तनुसार data में परिवर्दन कर सकते हैं इसे हम वापस normal कर देते हैं अभी हमने data को सिलेक करके copy किया हुआ है अब best special option में जाकर के यहाँ पर हम देख सकते हैं अगला option है all except borders यदि आप border को छोड़कर पूरा data copy करना चाहते हैं तो इस option को चुने और okay पर click कर दें यह देखिए borders को छोड़कर के पूरा data यहाँ पर copy हो गया है इसमें value, formatting, formulas सब ही आ गये हैं केवल borders नहीं है इसको भी हम undo कर देते हैं यह यहाँ पर इस data में हमने कुछ columns के width बढ़ा दी है कुछ columns के width कटा दी है अब माल लीजिए हमें अपने किसी data की सिर्फ column width ही copy करना है तो उसके लिए जहाँ column width पेस्ट करना हो वहाँ पर click करके पेस्ट स्पेशल में जाएं और कॉलम width option सेलेक करके ओके पर click करें यह देखिए यहाँ पर सभी column के width इस data की तरह ही हो गई है हमने columns के width घटाई बढ़ाई इसलिए थी ताकि आप उसे अच्छे से देख सकें अब यदि हम चाहते हैं कि formula के साथ साथ number format भी copy हो जाए तो उसके लिए data select करके पैस्ट special में जाएंगे और यहां से हम formulas and number formats option चुन कर okay पर click करेंगे देखिए जहां पर formula लगा हुआ है वो formula यहां पर आ गया है और numbers भी percentage के निशान के साथ यहां पर आ गये हैं लेकिन उपर वाले data में जो color और border दी हुई है वो यहां नीचे नहीं आई है अगर आपको formulas copy नहीं करना है केवल value और number format ही copy करना है तो values and number formats option चुने देखिए यहां पर केवल value और number format copy हुआ है formulas, border और color यहां पर copy नहीं हुआ है अगले option को समझने के लिए हम अपने data में conditional formatting कर रहे हैं conditional formatting हम आपको पहले भी सिखा चुके हैं हमारे पास जो data है उसमें conditional formatting भी की हुई है और हम चाहते हैं कि conditional formatting सहित यह copy हो जाए तो इसे select करके copy करेंगे और past special में जाकर all merging conditional formats चुनेंगे और ओखे पर click करेंगे यह देखिए data में जो conditional formatting दी हुई है वो भी copy हो गई है यदि आपको आपके data में किसी value को add, subtract, multiply या divide करना हो या किसी खाली स्थान को छोड़कर data copy और past करना हो या column के data को row में या row के data को column में convert करना हो तो वो कैसे कर सकते हैं आये देखते हैं मान लिजिए इस data में quantity के column में या rate वाले column में या फिर incentive वाले column में आपने जो numbers डाले हैं उनमें कुछ changes करना हो जैसे कुछ जोड़ना हो, घटाना हो, गुणा करना हो या भाग देना हो तो उसके लिए भी आप best special option का उपयोग कर सकते हैं उधारन के लिए हम fan के rate में 100 रुपए, cooler के rate में 200 रुपए और AC के rate में 500 रुपए जोड़ना चाहते हैं किस item में हमें कितने रुपए जोड़ना हैं वो हमने यहाँ पर लिख लिया है हम इने copy कर लेते हैं और चुनकी ये number हमको यहाँ पर जोड़ना हैं इसलिए इन सब को भी select कर लेते हैं अब best special में जाकर add पर क्लिक करेंगे और फिर ok पर क्लिक करेंगे ये देखिए यहाँ पर rate वाले column में fan का rate 100 रुपए से, cooler का 200 रुपए से और AC का rate 500 रुपए से बढ़ गया है इसे हम undo कर देते हैं माल लीजिए इनी figures को आप rate में से घटाना चाहते हैं तो इन्हें copy करके rate वाले column को select करेंगे और best special में जाकर subtract option को select करेंगे अब ok पर क्लिक कर दें यह देखिए यहाँ पर rate वाले column में fan के rate में से 100 रुपए, cooler के rate में से 200 रुपए और AC के rate में से 500 रुपए घट गये हैं इसी तरह best special के अंतरगत, multiply और divide option का उपयोग भी कर सकते हैं आईए अब हम अगले option समझते हैं इसके लिए हम दूसरी sheet खोल लेते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ data है जिसमें कर्मचारियों के नाम, उनके addresses, mobile numbers और email IDs हैं उदारण के लिए हमने केवल 5 नाम लिए हुए हैं पर ऐसी हमारे पास बहुत लंबी list भी हो सकती है अब जब हमने इन लोगों से संपर्क किया तो पता चला कि कुछ लोगों के mobile numbers चेंज हो गए हैं यहाँ पर जिन लोगों के mobile numbers चेंज हो गए हैं वो हमने उनके नाम के आगे लिख दिये हैं यदि सभी लोगों के mobile numbers चेंज करना होते तो हम simple copy paste कर देते लेकिन यहाँ पर कुछ ही लोगों के numbers चेंज हुए हैं और कुछ लोगों के नहीं तो ऐसी इस्थिती में हम best special option का उप्योग करेंगे यहाँ हमें जो data update करना है उसे copy करेंगे और जहाँ उसे paste करना है वो column select करके best special में जाएंगे और यहाँ पर skip blanks option चुन कर okay पर click करेंगे यह देखिए जिन दो numbers को हमें बदलना था केवल वो ही change हुए हैं बाकी numbers वैसे की वैसे हैं अब हम आपको transpose option का यूज करना बता रहे हैं उसके लिए यह data हमने लिया है इस data में आप देख सकते हैं कि जो heading है वो column wise लिखे हुए हैं और इसके अंतरगर जो data है वो row wise लिखा हुआ है यदि हम heading को row wise और data को column wise लिखना चाहते हैं यानि कि यह जो हमारे headings हैं जो अभी horizontally हमको नजर आ रहे हैं वो ऐसे vertical में आ जाएं और data जो है उस हिसाब से change हो जाए तो उसके लिए हम transpose option का use करेंगे इसके लिए हम पूरे data को select करके copy कर लेंगे और उसके बाद जहाँ पर भी हमको यह data चाहिए वहाँ पर click करके best special में जाएंगे यहाँ पर यह option मिलता है transpose इसे select करके ok पर click करेंगे यह देखिए यह जो उपर वाला जो data है पूरा वो change हो करके अब इस style में आ गया है सभी columns के heading row में आ गये हैं और data column में आ गया है इसी तरह आप row को column में और column को row में convert करना चाहते हैं तो वो भी transpose option की मदद से कर सकते हैं यदि आप किसी worksheet पर कारे कर रहे हैं और उसमें किसी row या column में data feed करते समय कोई limit set करना चाहते हैं साथ ही आप ये चाहते हैं कि data feed करने से पहले ही कारिकर ने वाले व्यक्ति को जुकार करना है उससे संबंधित निर्देश दिखाई दे और यदि वो data feed करने में गलती करता है तो उसे error से संबंधित message दिखाई दे तो यह सुब आप कैसे कर सकते हैं आए देखते हैं माली जी हम कोई व्यफसाय करते हैं और हमारे यहां काम करने वालों की एज लिमिट है 18 से 60 वर्ष यानि हमारे यह कोई भी एमप्लॉई ना तो 18 वर्ष से कम आयूका है और ना ही 60 वर्ष से अधिक आयूका जब हम एक्सल में एमप्लॉई का डेटा तयार करेंगे तो हम एज के लिए डेटा वालिडेशन की सहायता से लिमिट सेट कर देंगे आये देखते हैं यह कैसे करते हैं एज लिमिट सेट करने के लिए सबसे पहले हम एज वाले कॉलम को सेलेक करेंगे अब डेटा टैट में जाकर डेटा वालिडेशन आप्शन पर क्लिक करेंगे या फिर शॉर्टकट की ऑल्टर टी और एल प्रेस करेंगे allow में any value option by default selected होता है यहां दिख रहे drop down arrow पर क्लिक करके यहां से हम whole number option को सेलेक करेंगे यहां पर एक बात का ध्यान रखें whole number को सेलेक करने पर decimal वाली value नहीं लिख सकते हैं जैसे किसी कर्मचारी की आयू 50 वर्ष और 6 मा है तो आप 50 वर्ष ही लिख सकते हैं 50.5 नहीं अगला option है data का जिसके drop down arrow पर क्लिक करने पर कई सारे options आते हैं इनमें से हम between option को सेलेक करेंगे बाकि options को हम बार में समझेंगे अब यहां minimum वाले box में हम 18 लिख देंगे क्योंकि हमारे criteria के अनुसार employee की minimum age 18 होना चाहिए और maximum वाले box में हम टाइप करेंगे 60 क्योंकि हमारे criteria के अनुसार employee की maximum age 60 years होनी चाहिए अब okay पर click करेंगे अब अगर हम 18 वर्ष से कम की उम्र यहां पर डालेंगे तो error आएगा जैसे यहां पर हमने 17 डाला और एंटर प्रेस किया तो यह यहां पर dialogue box आ गया है जिसमें message है जो value enter की गई है वो valid नहीं है हम इसको cancel कर देते हैं इसी तरह से जब हम 60 वर्ष से ज्यादा की आयू डालेंगे तो भी यहां पर error आएगी यह हमने 62 डाला और जैसे एंटर प्रेस करेंगे तो यह देखे फिर से वही message आ गया है और यह error बता रहा है अब हम 18 से 7 वर्ष के बीच की आयू यहां पर डालते हैं यह देखे कोई भी error यहां पर इसने नहीं बताई है यदे आप चाहते हैं कि यहां user को message दिखाई दे कि उसे किस limit के अंदर data enter करना है तो वो भी आप कर सकते हैं उसके लिए दोबारा हम age वाले column को select करेंगे और data validation में जाएंगे यहां input message टैब पर क्लिक करें आप जो title देना चाहते हैं वो title के नीचे दिख रहें box में टाइप करें जैसे हम यहां पर title दे रहे हैं age limit अब जो भी message आप screen पर show करना चाहते हैं वो यहां input message के नीचे वाले box में टाइप कर दें हमने टाइप किया please enter the age between 18 and 60 years अब ओके पर क्लिक करें अब देखिए जैसे ही हम age वाले column में कहीं पर भी क्लिक करेंगे तो जो message हमने टाइप किया है वो यहां पर दिखाई देगा यह तो input message हो गया इसी तरह आप error भी change कर सकते हैं उसके लिए data validation में जाकर error alert टैप पर क्लिक करें अब error alert के लिए जो symbol यूज करना हो वो यहां से select कर लें हम stop को ही selected रहने दे रहे हैं अब यहां पर आपको जो भी title और error message देना हो वो type कर दें title हमने दिया wrong entry और message हम दे रहे हैं you have entered wrong age of employee यह message टाइप करने के बाद okay पर क्लिक कर दें अब age वाले column में हमें गलत age डालते हैं यह हमने डाला 61 अब जैसे enter press किया जो message हमने error alert में दिया था वो यहां पर दिखाई दे रहा है यदि आप चाहते हैं कि आप whole number के साथ साथ decimal number का भी उप्योग कर सकें या फिर आप चाहते हैं कि जिस cell तक आपने data validation की limit set की है उससे आगे तक आप कारे कर सकें तो यह सब आप कैसे कर सकते हैं आएए देखते हैं मान लीजिए हम tour डाल का व्यापार करते हैं और अलग-अलग party को अलग-अलग rate से माल बेशते हैं हमारा आज का tour डाल का भाव 100 से 125 के बीच है अब यहां पर rate की limit set करने के लिए पहले हम rate वाले column को select कर लेते हैं अब data tab में जाकर data validation option पर क्लिक करेंगे या shortcut key alter plus D plus L press करेंगे अलाव के drop-down arrow पर क्लिक करेंगे और यहां दिख रहे options में से decimal option को select करेंगे decimal option हम इसलिए select कर रहे हैं कि हम ताल के भाव को decimal अर्थात पैसों में भी डाल सकें अगला option है data जिसके drop-down arrow पर क्लिक करके यहां से हम between option को select करेंगे चुकि आज का तूर दाल का minimum rate 100 रुपय है तो हम यहां 100 टाइप करेंगे और maximum rate 125 रुपय है तो maximum में हम 125 टाइप करेंगे और फिर ok पर क्लिक कर देंगे अब हम rate वाले column में 100 से 125 के बीच की कोई भी value डाल सकते हैं चाहे वो decimal में हो या बिना decimal यह देखिए यहां पर आप देख सकते हैं हमने whole number और decimal वाले नमबर दोनों यहां पर डाले हैं बस यह 100 से 125 के बीच में होने चाहिए अगर आपको data validation को column में नीचे तक यूज करना हो तो cell के corner में जाकर drag कर देंगे जिससे आगे काम करने पर भी यही condition continue रहेगी यह हमने drag किया तो value भी वही आ गई है इस value को हम delete कर देंगे अब यह cell खाली हो गया है अब हम इसको आगे तक drag कर सकते हैं हमने जो limit set की है वो इन आगे के cells में भी काम कर रही है या नहीं यह हम check कर लेते हैं जैसे यहाँ पर हमने rate डाला 90 जबकि हमारी limit set है 100 से 125 के बीच अब जैसे ही हम enter press करेंगे तो यह देखिए यह error बता रहा है इसका मतलब जो limit हमने set की है वो यहाँ पर भी सही काम कर रही है अब data validation में data के अंतरगत limit set करने के जो options हैं उनको हम समझ लेते हैं और उनको समझने के लिए हम चलते हैं sheet 3 पर data में अन्य जो options हैं उनको समझने के लिए हमने यहाँ पर दो values एक हजार और दो हजार ली हैं यह दो values आपकी जरूरत के नुसार कोई भी हो सकती हैं आए अब हम इन्हें समझते हैं सबसे पहला option है between इसका मतलब यह 1000 से 2000 के बीच की कोई भी value ले लेगा अगला option है not between इसका मतलब यह 1000 से 2000 के बीच की values छोड़कर अन्य कोई भी value ले लेगा तीसरा option है equal to इसका मतलब यह है कि यह केवल वो ही value लेगा जो की हमने चुनी हैं मान लिजे हमने equal to select करके 1000 लिखा है तो ये सिर्फ 1000 लेगा इसके अलावा और कोई value नहीं लेगा equal to की तरह ही यदे हमने not equal to चुना और 1000 लिखा तो ये 1000 को छोड़कर अन्य कोई भी value ले लेगा greater than चुनकर thousand लिखने पर ये 1000 से बड़ी कोई भी value ले लेगा पर 1000 से कम की value को accept नहीं करेगा इसी तरह less than चुनकर 1000 लिखने पर ये 1000 से चोड़ी कोई भी value एकसप्ट कर लेगा पर 1000 से बड़ी value को accept नहीं करेगा Greater than और equal to चुनकर 1000 लिखने पर ये 1000 या उससे बड़ी कोई भी value एकसेप्ट कर लेगा पर 1000 से कम की value एकसेप्ट नहीं करेगा लास्ट ओप्शन है लेस देन और इक्वल टू इस ओप्शन को चुनकर हजार लिखने पर ये हजार या उससे छोटी कोई भी वेल्यू एक्सेप्ट कर लेगा पर हजार से बड़ी कोई भी वेल्यू एक्सेप्ट नहीं करेगा यदि आप किसी पर्टिकुलर डेटा जैसे नाम, शहर या एरिया की लिस्ट बनाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि उन्हें आपको बार-बार टाइप ना करना पड़े या फिर आप अपने डेटा में किसी particular character की limit set करना चाहते हैं तो ये सब आप कैसे कर सकते हैं आईए देखते हैं मान लीजिए आप कोई ऐसा डेटा तयार कर रहे हैं जिसमें आप किसी का नाम लिखने के पहले title यानि Mr., Mrs. या Miss का उप्योग करते हैं या फिर आपको बार बार state, city या area का नाम type करना पड़ता है तो इस तरह के काम करने में आपको काफी समय लग जाता है इन कारेओं को जल्दी से करने के लिए आप drop down list बना सकते हैं इस list का उप्योग मुख्यतया सर्वे में किया जाता है जैसे कि चुनाव के लिए मद्दाता लिस्ट तयार करनी हो या जनगर्णा के लिए घर-घर जाकर data collection करना हो इत्यादी आईए हम आपको बताते हैं drop down list कैसे बनाई जाती है और इसका इस्तमाल कैसे किया जाता है हम employees की details चाहते हैं उसके लिए heading समने आपर डाल दी है इसमें सबसे पहला heading है title अब इसमें Mr. Mrs. या Miss लिखना है तो उसके लिए हम drop down list बना देंगे ताकि बार-बार हमें ये type ना करना पड़े drop down list बनाने के लिए सबसे पहले हम sheet में कहीं पर titles जैसे Mr. Mrs. और Miss को एक के नीचे एक लिख लेते हैं यह यहां पर हमने पहले से लिखके रखा है अब जिस एरिया में हमें ये drop down list चाहिए उससे सिलेक करेंगे और उसके बाद डेटा टैब में data validation option पर क्लिक करेंगे data validation पर क्लिक करते ही ये box open होगा इसमें हम allow में दिये हुए drop down menu पर क्लिक करेंगे और यहां से list option को सिलेक करेंगे यहां source के नीचे दिख रहे box में क्लिक करके जहां हमने title लिखे हैं उन cells को सिलेक करके ok पर क्लिक कर देंगे आप देख सकते हैं ऐसा करने पर आप जब उन cells पर जाएंगे तो drop down list तिखेगी drop down arrow पर क्लिक करने पर mister, missus और miss का option आ रहा है इनमें से जिस किसी title की जरुवत हो वो यहां से select करें और फिर यहां name वाले column में नाम लिख दें city में हम मधिप्रदेश के जिन शहरों में काम कर रहे हैं उनकी भी drop down list बना लेते हैं इसके लिए वही प्रक्रिया दोहरानी होगी जो हमने title की drop down list बनाने के लिए की थी यह प्रक्रिया दोहराने पर देखिए यहां पर भी drop down list बन गई है अब आप देख सकते हैं कि यहां पर यह arrow आ रहा है इस पर क्लिक करने पर city के नाम दिखाई देंगे इनमें से उस city का नाम सेलेक्ट करें जो हमें यहां column में डालनी है यहां पर हम state का नाम डाल देते हैं अभी हमने data validation में list option को समझा अब हम text length option को समझते हैं text length option से हम किसी cell में कितने characters यानी alphabet या digit लिखना चाहते हैं वो निश्चित कर सकते हैं जैसे कि हमारे यहां pin code में 6 digits होते हैं हम pin code वाले column को select करेंगे और data validation में जाकर allow में text length select करेंगे इसके बाद data में drop down menu पर click करेंगे चुकि हम pin code में यहां पर 6 अंक लिखना चाहते हैं न 6 से ज्यादा न 6 से कम तो हम यहां पर equal to चुनेंगे और length में equal to 6 लिखकर okay पर click कर देंगे अब हम यहां ना तो 6 से कम अंक लिख सकते हैं और ना 6 से ज्यादा यह देखिए यह पर हमने 5 अंक लिखे अब जैसे ही हम enter press करेंगे तो यहां पर यह error का message आ जाएमा हम छैसे ज्यादा digits ढल कर भी देख लेते हैं यह हमने 60 digits ढले फिर जैसे ही हम enter press करेंगे अब यहाँ पर हमने 6 डिजिट का पिन कोड डाल दिया है अब एंटर प्रेस करने पर यहाँ कोई भी मेसेज नहीं आया इसे तरह से अब हम दूसरे वेक्ति की इंफरमिशन यहाँ पर डाल देते हैं यह हमने टाइटल चुनके डाला अब नाम लिग दिया यहाँ से हमने सिटी चुन ली अब स्टेट हमको मध्यप्रदेश ही रखना है तो जैसे ही हम एम टाइप करेंगे मध्यप्रदेश अपने आप आ जाएगा अब यहाँ पर पिन डाल देंगे अब जैसे हमने यह पांच सेल्स चुनी थी तो यहाँ तक तो ड्रॉपड़ाउन लिस्ट आ रही है पर अगर हम इस लिस्ट को आगे बढ़ाना चाहते हैं तो यह देखिए छटवे सेल पर वो ड्रॉपड़ाउन लिस्ट नहीं आ रही है इसको आगे बढ़ाने के लिए हम आखरी सेल पर जहां तक हमने वो लिस्स बनाई है वहां आखरी सेल पर क्लिक करेंगे और यहां कॉर्णर पर करसर रखकर ड्रैग कर देंगे अब लास्ट सेल में जो टाइटल था वो इन सब में भी आ गया है पर टाइटल को हम यहां से डिलीट कर देते हैं और अब इसको और आगे अगर ड्रैक करना हो तो और आगे ड्रैक कर सकते हैं जहां तक आप इसको ड्रैक करेंगे वहां पर आपको ये लिस्ट मिल जाएगी इसी तरह से बागी के कॉलम्स में भी जहां पर भी हमने ये ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाई थी उसको हम ड्रैक करके आगे की सेल्स तक बढ़ा सकते हैं कई बार हम चाहते हैं कि जब हम कोई data feed कर रहे हैं तो उसमें हम जो data डालें वो किसी निश्यत तारीख या समय का ही हो यानि उसके बाहर की तारीख या समय का data accept ही ना हो ये कैसे कर सकते हैं आए देखते हैं हमने यहां जॉब के लिए आए एक केंडिडेट्स की लिस्ट बना रखी है और हम चाहते हैं कि हमें सिर्फ 20 वर्ष से 30 वर्ष की उम्रत तक के ही केंडिडेट्स चाहिए और उनकी यह पहचान हम डेट ऑफ बर्थ यानि जन्मतिती से करना चाहते हैं उसके लिए हमें डेटा वलिडेशन में जाकर डेट लिमिट सेट करना होगी उसके लिए सबसे पहले डेट ऑफ बर्थ वाले कॉलम को सिलेक कर लें अब डेटा टैब में जाकर डेटा वलिडेशन ऑप्शन पर क्लिक करें अलाव के drop-down arrow पर क्लिक करें और दिख रहे options में से date option को select कर लें अगला option है data का इसके drop-down arrow पर क्लिक करें और यहां between option को select करें अब यहां पर हमको start date और end date लेनी है date limit set करने के लिए अभी 2017 चल रहा है और age limit के हिसाब से candidate का जन्म 1.1987 से 31.1997 के बीच होना चाहिए तो start date में हम लिख देंगे 1.1987 और end date में 31.1997 अब होके पर क्लिक करें अब हमने date limit set कर दी है अब अगर हम कोई भी date of birth 1987 से पहले की या 1997 के बाद की डालेंगे तो यह इसको यहां accept नहीं करेगा जैसे हमने यहां 1998 की कोई date डाली यह देखे एंटर प्रेस करते ही error वाला message आ गया है इसी तरह से 1987 के पहले की भी कोई भी date accept नहीं होगी यह देखे यहां पर भी error आ गया है अब आपने जो date limit set की है उसके बीच की कोई भी date आप यहां पर एंटर कर सकते हैं यह देखे हमने जो limit टै की थी उसके बीच की dates हमने जब यहां डाली है तो वो यहां पर accept हो गई है जिस तरह से हमने date limit set की है उसी तरह से हम time limit भी set कर सकते हैं माल लिजे हमने एक interview रखा है जिसका time है सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक तो हमें यह limit set करनी है इसके लिए interview time वाले column को select करके data validation पर जाएंगे और यहां से allow के drop down menu से time option चुनेंगे डेटा के drop down पर क्लिक करके इसमें से between चुनेंगे और अब हम start time में 10 a.m. डाल देंगे और end time में हम 5 p.m. डाल देंगे अब okay पर क्लिक करेंगे अब जो time limit यह हमने set की है उसके बाहर का कोई भी time यहां पर accept नहीं होगा अब यह जैसे हमने 5 बजे से उपर का समय डाला है अब enterprise करते ही error का message आ जाएगा अगर हम सुबह 10 बजे के पहले का time डालेंगे तो भी error का message आ जाएगा इस तरह से आप date और time limit सेट कर सकते हैं इस वीडियो में हम देखेंगे कि कई बार Excel में data enter करते समय किसी व्यक्ति का नाम या mobile number या फिर किसी product का नाम या उसका code हम गलती से बार बार टाइप कर देते हैं और यदि हम चाहते हैं इस तरह की गलतिया data बनाते हुए ना हो या फिर हम चाहते हैं कि किसी भी particular column में सिर्फ number या text दोनों में से कोई एक ही डाला जा सके तो इसके लिए आपको क्या करना होगा आये देखते हैं उदारण के लिए यहां हम एक data तयार कर रहे हैं जिसमें हमने चार columns लिए हैं इसमें से तीन columns हमने भर लिए हैं अब हम इन सभी लोगों के mobile numbers लिखना चाहते हैं और हम यह भी चाहते हैं कि किसी का mobile number रिपीट ना हो तो उसके लिए पहले हम mobile number वाले पूरे column को select करेंगे अब data tape पर जाकर data validation option पर click करेंगे allow में drop down menu में जाकर custom चुनेंगे और यहां formula वाले box में type करेंगे equal to count if अब open bracket लगाएंगे और range select करेंगे उसके लिए column heading पर click करेंग कॉमा लगाएं और अब सबसे पहले वाले cell पर click कर देंगे अब bracket close कर देंगे और इसके आगे equal to का sign लगाएं और लिखेंगे one यहां हमने one इसलिए लिखा है क्योंकि हम चाहते हैं कि कोई भी mobile नंबर एक से ज्यादा बार ना आए यदि आप चाहते हैं कोई भी mobile नंबर दो से ज्यादा बार ना आए तो यहां पर दो टाइप कर दें हमने यहां पर एक टाइप करा है और अब हम okay पर क्लिक करेंगे यहां पर हम mobile नंबर डालेंगे अब देखिए हमने ऊपर वाले मोबाइल नंबर को यहां रिपीट किया है अब जैसे ही एंटरप्रेस करेंगे एरर मैसेज आ जाएगा मतलब किसी भी mobile नंबर को यह दोबारा नहीं लेगा इसी तरह से आप बाकी mobile नंबर भी डाल दें अगर कोई mobile नंबर रिपीट होगा तो एरर का मैसेज आ जाएगा अब यह जो फॉर्मूला हमने यहां लगाया था यदि हम इसको हटाना चाहते हैं तो उसके लिए हम वापस column heading पर क्लिक करेंगे और data validation पर क्लिक करके clear all पर क्लिक करेंगे और फिर ok पर क्लिक कर देंगे देखिए last cell में हम उपर वाला ही mobile नंबर डाल रहे हैं जो कि repeat हो रहा है अब enter press करेंगे तो देखिए यहां पर कोई भी error message नहीं आ रहा है क्योंकि अब यहां पर formula नहीं लगा हुआ है जिस तरह हमने अभी formula में count if का इस्तेमाल किया था उस तरह हम दूसरे formula का उप्यों भी कर सकते हैं जैसे कि हम चाहते हैं name वाले column में हम सिर्फ text लिखें यानि गलती से भी text के इस्थान पर कोई number लिखाना जा सके तो उसके लिए हम name वाले column को select करेंगे data validation में जाकर allow में custom option चुनेंगे और नीचे formula में type करेंगे equal to is text bracket लगाएंगे अब सबसे पहले वाले cell को select करेंगे और bracket बंद करके ok पर click कर देंगे अब यह देखिए नाम वाले column में हम एक नाम को हटा कर उसकी चगह पर number लिख कर देखते हैं यह देखिए number type करने के बाद जैसे हमने enterprise किया यहां पर error का message आ रहा है इसी तरह यदे हम चाहते हैं कि mobile number वाले column में सिर्फ number type or text नहीं तो उसके लिए हम mobile number वाले column को select करेंगे data validation में जाकर allow में custom select करेंगे और नीचे formula में type करेंगे equal to is number bracket लगाएंगे और सबसे पहले वाले cell को select करेंगे bracket बंद करके ok पर click कर देंगे और अब हम इसमें अगर कोई भी text लिखेंगे और enter press करेंगे तो यह देखिए error message आएगा यदि आपने अलग अलग sheets पर या अलग अलग files में कोई data रखा हुआ है और आप उन data को आपस में जोड़ कर उनका sum या average निकालना चाहते हैं या जोड़े गए data में maximum या minimum value निकालना चाहते हैं या जोड़े गए data में चाहते हैं या इसी तरह count नंबर त्यादी निकालना चाहते हैं तो इस कारे के लिए एक बहुत अच्छा option है consolidate आये देखते हैं इसका उपयोग कैसे किया जाता है उधारन के लिए हमने एक workbook में अलग-अलग worksheets बना रखी है शीट वन पर हमने ABC marketing की अप्रेल से लेकर सितंबर तक की 6 मां की sell दी हुई है और आखिरी कॉलम में उसका total है इसी तरह से sheet 2 पर October से लेकर March तक की sell दी हुई है और आखिरी कॉलम में उसका total है हम चाहते हैं कि sheet 1 और sheet 2 पर हमने जो काम किया हुआ है उसका पूरा total sheet 3 पर मिल जाए तो उसके लिए हम जहां total चाहते हैं उस cell पर क्लिक करके equal to का निशान लगाएंगे और इसके बाद sheet 1 का जो total है उसे select करेंगे इसके बाद plus वाली की प्रेस और sheet 2 पर जो total है उसको select करके enter प्रेस कर देंगे यह देखें तीसरी sheet पर पहली और दूसरी sheet का total आ गया है यह अभी हमने बिलकुल simple तरीके से total लगाई पर यदि आप चाहते हैं कि पहली sheet के six months की cell और दूसरी sheet के six months की cell जुड़कर आपको एक ही जगह पर दिखाई पड़े और यदि आप चाहें कि उसी sheet पर दोनों sheets की cell की details अलग अलग दिखाई पड़ें साथ ही उनकी total भी नजर आए तो ये कैसे कर सकते हैं आए देखते हैं data tab में जाकर data tools block में consolidate option पर क्लिक करें यहां consolidate option की window open हो गई है इसमें function के नीचे दिख रहे drop-down arrow पर क्लिक करने पर आपको sum, count, average इत्यादी functions मिलेंगे चूंकि हम total कर रहे हैं इसलिए हमने sum choose कर रखा है अगर आपको किसी और function की जरूरत हो तो आप यहां उसे क्लिक करके चुन सकते हैं अब reference में हमें जो data लेना है वो चुनेंगे इसके लिए पहले हम sheet 1 पर चलते हैं यहां से हमको पूरा data select करना है अब यहां add पर क्लिक करेंगे अब sheet 2 पर आकर हम data select कर लेंगे और फिर add पर क्लिक करेंगे अब हम चाहते हैं कि row में heading के नाम के साथ data आए तो यहां पर top row चुन लेंगे यदि heading column में दिये होते तो यहां से हम left column चुन लेते यहां create links to source data option को select करें इसे select करने से यह फायदा होगा कि भविश्य में जब भी आप sheet 1 या sheet 2 के data में कोई भी changes करेंगे तो अपने आप sheet 3 में भी changes हो जाएंगे अब ok पर क्लिक करें यह देखिए यहां पर sheet 1 और sheet 2 का पूरा 12 मेने का data इकठा होकर एक जगह पर आ गया है और उनका total भी यहां पर नजर आ रहा है अब यदि आप दोनों sheet की details भी देखना चाहते हैं तो उसके लिए यहां पर जो plus का निशान है उस पर क्लिक करें यह देखिए sheet 1 पर April से September तक का जो data था वो और उसका total उपर वाली row में दिखाई दे रहा है इसी तरह October से March तक का जो data था जो sheet 2 में था वो और उसका total नीचे वाली row में दिखाई दे रहा है और पूरे 12 मैने की details और उसका total यहां दिखाई दे रहा है अब बान लीजिए जुलाई में 13,000 की जग़ हम 15,000 लिख देते हैं तो यह जो change हमने किया है sheet 3 पर यह change अपने आप हो जाएगा यह देखिए यह जुलाई में 15,000 हो गया है इसी के साथ जो change total में आना चाहिए वो भी हो गया है अभी हमने एक file यानि workbook में एक sheet के साथ दूसरी sheet को जोड़ना देखा अब मान लीजिए ABC Marketing 2015 का data और ABC Marketing 2016 का data अलग-अलग files में हैं और हम उन्हें एक साथ देखना चाहते हैं उसके लिए हमने यहाँ पर दोनों files open करके रखी हैं अब जिस file में हमें ABC Marketing 2016 और 2016 दोनों का data चाहिए वो file हमने यहाँ पर खोल ली है अब consolidate option पर click करेंगे reference में जो data हमको चाहिए वो हम select करेंगे उसके लिए पहले ABC Marketing 2015 की file open कर लेते हैं और यहाँ से यह data select कर लेते हैं यह 2015 का data आ गया है इसके बाद add पर click करेंगे अब हम जाएंगे ABC Marketing 2016 वाली file में और यहाँ से data select कर लेंगे और add पर click करेंगे यदे आपने कोई गलत data select कर लिया हो और आप उसे delete करना चाहते हो तो पहले उस data के reference को select करें और फिर delete option पर click कर दें हमने सही data चुना है तो हम आगे बढ़ रहे हैं अब यहाँ पर हम top row select करेंगे और create links to source data option को select करेंगे और OK पर click कर देंगे अब हमने जिस file में data consolidate किया है उस file में जाएंगे यह देखें यहाँ पर heading भी आ गई है और 2015 और 16 का जो data है वो जुड़ करके यहाँ पर आ गया है अगर details देखनी है तो यहाँ plus के निशान पर click करें यह देखें अब दोनो year की पूरी details यहाँ पर आ गई है इस data की मदद से आप 2015 और 2016 की cell को compare भी कर सकते हैं यदि आपने Excel में कोई data तयार किया है और आप चाहते हैं कि वो सुन्दर और आकरशक दिखाई पड़े तो उसके लिए आप data के background में अपने computer से या online कोई image सर्च करके लगा सकते हैं आईए देखते हैं कैसे data के background में किसी picture का उप्योग करने के लिए page layout tab में जाकर page setup block में background option पर click करें यहां दो option दिखाई दे रहे हैं इनमे से आप जहां से भी image लेना चाहते हैं उस option पर click करें हम online image इंसर्ट करना चाहते राए हैं यहां आपको जो भी image चाहिए उसका नाम लिखकर search करें यह images आ गई हैं इनमे से जो भी image चाहिए होुसे select करके इंसर्ट पर क्लिक करें यह देखे डेटा के बेग्ग्राउंड में इमेज आ गई है यहाँ एक बात का ध्यान रखें कि जब आप इस डेटा का प्रिंट लेंगे तो डेटा के बेग्ग्राउंड में कोई इमेज नहीं आएगी बैग्राउंड की इमेज आपको केवल यहीं पर दिखाई देगी, प्रिंट में नहीं यदि आपको डेटा के बैग्राउंड से इमेज हटाना हो, तो डिलीट बैग्राउंड आप्शन पर क्लिक करें यदि देखें डेटा पहले की तरह नॉर्मल हो गया है यदि आपने किसी वर्क बुक की एक वर्कशीट पर या अलग-अलग वर्कशीट पर बहुत सारे डेटा बनाए हुए हैं और आप किसी पर्टिकुलर डेटा पर शीखरता से जाना चाहते हैं, तो वो कैसे जाएंगे आए इस वीडियो में देखते हैं उदारण के लिए शीट वन पर हमने अलग-अलग ईयर्स की सेल्स रिपूर्ट बनाई हुई हैं हो सकता है इसी तरह आपके पास एक शीट पर बहुत सारा अलग-अलग डेटा हो तब ये गोटू अप्शन आपके लिए बहुत उक्योगी हो सकता है जब बहुत सारा डेटा होगा तो उसे ढूडने में निश्यत रूप से समय लगेगा किसी पर्टिकुलर डेटा को ढूडने के लिए हम सबसे पहले डेटा को सेलेक करेंगे जैसे हम इस डेटा को सेलेक कर रहे हैं फिर उस पर राइट क्लिक करके डिफाइन नेम पर क्लिक करेंगे आपके डेटा के जो भी हैडिंग होगी वो यह नाम अपने आप ले लेगा आप यह नाम बदल भी सकते हैं और उसके बाद ओके पर क्लिक कर दें इसी तरह सभी डेटा को सेलेक करके यही प्रोसेस दोहरा लें अब जब भी हमें किसी डेटा पर जाना होगा तो होम टैब में फाइंड अन सेलेक्ट आप्शन पर जाएंगे और उसके बाद गो टू आप्शन पर जाएंगे या कीबोर्ड में F5 की प्रेस करेंगे तो इसको सेलेक्ट करके ओके पर क्लिक कर रहे हैं यह देखिए हम इसके डेटा पर पहुंच गए हैं इसी तरह यदि हमारा डेटा दूसरी वर्कशीट पर है तो उसके लिए भी हम गो टू फंक्शन का यूज कर सकते हैं इसके लिए पहले हम शीट टू पर जाएंगे इस डेटा को सेलेक्ट करके इस पर राइट क्लिक करें डिफाइन नेम पर क्लिक करें और नेम में जो भी नाम देना हो वो दे दें और अगर यही रहने देना हो तो इसी को रहने दें और ओके पर क्लिक कर दें अब मान लीजे हमको अपने पहली शीट पर जो डेटा है उस पर जाना है तो उसके लिए कीबोर्ड में F5 की प्रेस करेंगे और अब हमें इसमें से जिस भी डेटा पर जाना है उसको सेलेक करके ओके पर क्लिक कर देंगे यह देखिए हम सीधे शीट टू से शीट वन की डेटा पर आ गए है यदि आपको यह मालुम है कि आपका कोई डेटा किस रो और किस कॉलम में है तो आप गोटू की साहता से सीधे वहां पहुंच सकते हैं माली जीए हमको सेल्स रिपोर्ट 2013-14 का जो डेटा है उसमें निलेश की फोट क्वादर की सेल देखनी है अब इसका हमको सेल पता है कि यह E9 है अब माली जीए हम किसी और डेटा पर काम कर रहे हम सेल्स रिपोर्ट 2016-17 पर काम कर रहे हैं अब यहां से हमको सेल्स रिपोर्ट 2013-14 में निलेश की फोट क्वाटर वाली सेल पर जाना है तो उसके लिए हम F5 की प्रेस करेंगे और यहां पर रिफ्रेंस में E9 डाल देंगे अब ओके पर क्लिक करेंगे यह देखे हम उससेल पर आ गए हैं यदि आप Excel में किसी डेटा का प्रेंट एक ही पेज पर निकालना चाहते हैं या आप किसी पर्टिकॉलर पेज या सेलेक्टेड डेटा का प्रेंट निकालना चाहते हैं या फिर आप print निकालते समय पेज का margin या orientation बदलना चाहते हैं या फिर आप एक से अधिक copies print के रूप में निकालना चाहते हैं तो ये सभी काम आप कैसे करेंगे आई ये इस वीडियो में देखते हैं यदि आपको data का print निकालना हो तो उसके लिए file में जाएं और print option पर क्लिक करें यहां से आप अपने data को छोटा या बढ़ा करके यानी zoom करके देख सकते हैं यहां पर नीचे देखिए लिखा हुआ है one of two इसका मतलब यह है कि आपका जो data है वो एक page पर नहीं आ रहा है राइट साइड वाले arrow पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि कितना data अगले page पर print होकर आएगा इसी तरह लेफ्ट साइड वाले arrow पर क्लिक करके आप पिछले page पर print होने वाले data को देख सकते हैं राइट साइड में नीचे की तरफ margin को option है इस पर क्लिक करके आप margin कम या ज्यादा कर सकते हैं या फिर आप custom margin के option में जाकर भी margin set कर सकते हैं यहाँ पर कुछ set margins हैं जैसे normal margin अगर आप चुनते हैं तो यह देखिए आपको यहाँ पर वो changes दिखाई देंगे इसी तरह से narrow margin चाहें तो वो ले सकते हैं wide margin चाहें तो वो भी ले सकते हैं और यहाँ से custom margin से आप अपने मन मताविक margin set कर सकते हैं यदे आप चाहते हैं कि पूरी sheet का data एक page पर fit हो जाए तो उसके लिए fit sheet on one page option select करें यदे आप चाहते हैं कि आपके data में जितने भी columns हैं वे एक page पर आजाएं तो उसके लिए fit all columns on one page option को select करें और यदे आप चाहते हैं कि आपके data में जितनी भी rows हैं वो एक page पर आजाएं तो उसके लिए fit all rows on one page option select करें आप चाहें तो custom scaling options में जाकर page setup कर सकते हैं सबसे उपर है orientation का option इससे आप page का orientation change कर सकते हैं इसमें दो option मिलते हैं portrait अगर आप portrait लेते हैं तो page vertical होगा और अगर आप landscape चुनते हैं तो page horizontal होगा इसके बाद नीचे edges to वाला जो option है उसमें जाकर आप किस size में data print करना चाहते हैं वो कम या ज्यादा कर सकते हैं अब यह जैसे हमने इसको 105% कर दिया है अब अगर हम okay करेंगे तो यह देखिए यह जो हमारा data है यह बड़े size में हो गया है और अब यह 4 pages तक फैल गया है अब अगर हमको इसको छोटा करना है तो हम इसे छोटा भी कर सकते हैं वापस हम edges to को इसको जाकर के कम कर देंगे यह हमने कर दिया 60% यह देखिए यह size कम हो गया है और यह पूरा data एक page में आ गया है दूसरे जो option है इसमें fit to इसमें जाकर आप अपने data को कितना wide करना चाहते हैं यानि कितना चोड़ाई में कितना फैलाना चाहते हैं और लंबाई में कितना फैलाना चाहते हैं यह set कर सकते हैं इसको समझने के लिए हमको ज्यादा data चाहिए ताकि हम उसको फैला सकें तो यह जो हमारा data अभी यह तो एक ही पेज पर आ सकता है यह चोड़ाई में उतना नहीं है तो हम इसी डेटा को फिर से कॉपी कर लेते हैं अब यह देखिए यह जो हमारा डेटा है यह चोड़ाई में फैल गया है तो यह नीचे भी आप देख सकते हैं कि यह पुराब एक page पर नहीं आ रहा है यह दो page तक जा रहा है अब अगर हम इसको एक ही page पर fit करना चाहते हैं तो fit to one page white by one page tall अगर हम करते हैं तो यह देखिए पूरा data एक ही page पर आ गया है अब इस data को अगर हमको फैलाना हैं, तो वो हम लंबाई में फैलाना चाहते हैं, या चोड़ाई में फैलाना चाहते हैं, यह हम decide कर सकते हैं, fit2 में मालीजी हम इसको चोड़ाई में फैलाना चाहते हैं, तो wide में हमने कर दिया two pages, और tall में रहने दिया one, अब अगर हम okay करते हैं तो ये देखिए, लंबाई में तो डेटा उतना ही है, एक ही पेज पर आ रहा है, पर चोड़ाई में ये फैल गया है, और ये दूसरे पेज तक चला गया है, इसके बाद है पेपर साइज, पेपर साइज में जाकर आप पेपर का साइज सेलेक कर सकते हैं, नॉर्मली ओफिस म पेपर यूस किया जाता है, तो इस तरह से आपको जो भी पेज सेटिंग करनी है, वो पेज सेटिंग करने के बाद, आप ओके पर क्लिक कर दें, तो जो भी सेटिंग आपने की होगी, आपका पेज उसके हिसाब से सेट हो जाएगा, अब आप कितनी कॉपीज प्रिंट करना चाहते हैं वो इन अप एंड डाउन एरोस की सहता से सिलेक कर सकते हैं या फिर आप वो संख्या यहां पर टाइप भी कर सकते हैं यहां से आप जिस प्रिंटर द्वारा प्रिंट लेना चाहते हैं वो प्रिंटर सिलेक कर सकते हैं यदि आप यहां से प्रिंट एक्टिव शीट चुनते हैं तो जिस sheet पर आप काम कर रहे होंगे उसी sheet का data print होगा यदि आप print entire workbook option चुनते हैं तो file यानी workbook की सभी sheets में जो data होगा वो print हो जाएगा और यदि आप print selection option चुनते हैं तो जितना data आपने select किया होगा सिर्फ वो ही print होगा यदि देखिए माली जी हमने इतना data select किया है और इसके बाद हम print के अंदर print selection को select करते हैं तो अब print लेने पर केवल इतना data ही print होगा नीचे option है pages का इसकी सायता से आप जिस page से जिस page तक का print लेना चाहते हैं वो नंबर यहाँ पर डाल सकते हैं माली जी आपने 10 pages तक काम किया है अब उसमें से आप दूसरे से लेके पांचवे page तक का print चाहते हैं तो यहाँ पर आप 2 और यहाँ पर 5 टाइप कर देए अब यहाँ नीचे option है collated का माली जी किसी भी data की 3 copies चाहते हैं तो अगर आप collated चुनेंगे तो अगर 3 pages हैं तो वो 1,2,3,1,2,3,1,2,3 करके 3 copies हर page के आजाएगी पर अगर आप चाहते हैं कि पहले page की 3 copies पहले आजाएं फिर दूसरे page की 3 copies आजाएं फिर तीसरे page की 3 copies आजाएं तो उसके लिए uncollated option चुनें page orientation आप यहां से भी change कर सकते हैं यहां से भी आप page का size सिलेक कर सकते हैं यह सब setting कर लेने के बाद उपर print के बटन पर क्लिक करें आपने जो option सिलेक किये होंगे उनके अनुसार print निकल आएगा यदि आपके पास कोई ऐसा data है जो लंबाई या चोडाई में बहुत बड़ा है यानि कई page का है और जब आप उसे print करेंगे पहले page पर उसकी row या column में जो headings हैं वो तो print होंगे किन्तु अगले page पर row या column के कोई भी heading प्रिंट नहीं होंगे इसे data का print देखने वाले को ये समझने में दिक्कत होगी कि ये data किस heading के अंतरगत है इस वीडियो में हम इस समस्या का समाधान बता रहे हैं वदारण के लिए यहां पर हमने एक data बनाया हुआ है अब हम फाइल में जाकर के print option पर क्लिक करेंगे प्रिव्यू में आप देख सकते हैं कि पहले page पर headings दिखाई दे रही हैं अब जब हम second page पर जाएंगे तो देखिए यहां पर कोई heading दिखाई नहीं दे रही है हम चाहते हैं कि data की heading हर page पर print हो तो उसके लिए हम page layout टैब में जाएंगे यहां option मिलता है print titles का इस पर क्लिक करें हमें row में दी गई heading प्रिंट करना है तो उसके लिए rows to repeat a top के सामने दिख रहे box में क्लिक करेंगे और पहली row पर क्लिक करेंगे जिससे पूरी row सिलेक्ट हो जाएगी अब ok पर क्लिक कर देंगे अब जब भी हम data का print लेंगे हर page पर heading भी print होगी दोबर आप print option में जाकर हम इसको चेक कर लेते हैं यह देखिए आप preview में पहले page पर heading नजर आ रही है जो पहले भी आ रही थी अब second page पर जाकर हम देखते हैं तो यह देखिए पहले इस page पर कोई heading नजर नहीं आ रही थी पर अब यहां पर भी heading नजर आ रही है अब यह हमने दूसरी sheet खोल ली है इसमें हमारा जो data है वो horizontal है मतलब आडे में है और data के heading row में न होकर column में है इसको भी हम file में जाकर print option में जाक कर देखेंगे अब यहां पर इसका preview नजर आ रहा है इसमें पहले page पर आपको पहले column के अंदर heading दिखाई दे रही है अब जब हम send page पर जाएंगे तो देखिए इसमें कोई heading नहीं है इसी तरह से 3rd page पर गए तो यहां पर भी कोई heading नहीं है हम चाहते हैं कि हर page पर data heading के साथ print हो तो उसके लिए page layout टैब में print titles पर क्लिक करेंगे और अब यहां पर columns to repeat at left के सामने दिख रहे box में क्लिक करके फिर heading वाले column पर क्लिक कर देंगे इससे यह देखिए यह पूरा column सिलेक्ट हो गया है अब हम ok पर क्लिक करेंगे अब जब भी हम data का print लेंगे हर page पर heading भी print होगी वापस से हम print option में जाकर के देखते हैं यह देखिए पहले page पर heading दिखाई दे रही है जो कि पहले भी दिखाई दे रही थी अब next page पर जब हम जाएंगे यहाँ पर पहले कोई heading नहीं थी पर अब यहाँ पर भी heading नज़र आ रही है यदि आपके पास कोई बड़ा database है और आप उसमें से कोई particular value सर्च करना चाहते हैं तो ये काम आप look up formula की सहता से आसानी से कर सकते हैं आएए देखते हैं कैसे उदारण के लिए यहाँ पर हमने एक data लिया है इसमें पहला attribute है name दूसरा है salary और तीसरा है city अब यहाँ हम use करेंगे look up formula उसके लिए हमें सबसे पहले जो हमारा database है उसे ascending order में arrange करना होगा और उसके लिए हमें पहले पूरे database को select करना होगा अभी यह हमारा बहुत छोटा database है अगर माल लीजिए आपके पास 100 या उससे अधिक value का बहुत बड़ा database है तो पहले हम आपको यह बता देते हैं कि आप उसे कैसा select कर सकते हैं यहाँ पहली row में तो heading है उसे छोड़कर उसके नीचे का जो cell है उस पर click करें उसके बाद shift की press करें और फिर यह जो हमारा आखिरी cell है उस पर click कर दें यह देखिए पूरा की पूरा database select हो गया है अब sort and filter option पर click करें click करने पर आपको पहला option मिलता है sort A to Z इसे click करने पर हमारा जो selected database है वो A to Z के form में आ जाएगा यानि A वाले नाम सबसे उपर आ जाएंगे और फिर वो बढ़ते क्रम में Z की तरफ जाते हुए जम जाएंगे यह देखिए हमने इस पर click किया तो यह जो database है वो A to Z के form में आ गया है अब हम इस पर formula use करेंगे इसके लिए पहले database की heading को copy करके हम यह यहाँ पर paste कर लेते हैं अमार लीजे हमें इस database में से meanal नाम की वेक्ति का data सर्च करना है तो हम यहाँ पर name के नीचे meanal type करेंगे अब हमें database में से meanal नाम के वेक्ति की salary सर्च करना है तो इसके लिए हम look up formula लगाते हैं उसके लिए is equal to का sign लगा कर type करतेंगे look up Excel sheet में look up type करते ही Excel sheet हमें दो formulas डिस्प्ले करती है पहले हम उपर वाला formula समझ लेते हैं ध्यान रखें आपको formula type करते समय syntax follow करणा बहुत जरूरी है यानि यह जो भी order दिया हुआ है और जिस तरह से भी formula लिखा हुआ है आपको उसी तरह से वो formula लगाना है नहीं तो सही उत्तर नहीं आएगा अब सबसे पहले हमें जो value एंटर करनी है वो है look up value मतलब हम अपने database में से किस value के लिए particular record सर्च करना चाह रहे हैं हमें मीनल का record सर्च करना है तो हमने मीनल पर क्लिक किया यह देखिए मीनल का cell number यहां पर दिखाई दे रहा है इसके बाद कॉमा लगाना है कॉमा लगाने के बाद दूसरा option है look up vector मतलब हमें कहां से value सर्च करनी है हमें हमारे database से value सर्च करनी है तो हम इस पूरे database को select करेंगे select करने का तरीक ने आपको पहले ही बता दिया है इसके बाद हमें फिर कॉमा लगाना है कॉमा लगाने के बाद आखिरी option है result vector मतलब हमें मीनल की salary चाहिए या city हमें इसकी salary चाहिए इसलिए salary के नीचे जितना data है हम उसे select कर रहे है इतना करने के बाद हमें enterprise करना है यह देखिए यहाँ पर मीनल की salary है वो एक लख रुपए यहाँ पर आ गई है जो आप हमारा जो main database है उसमें भी देख सकते हैं salary वहाँ दी हुई है ऐसे ही हम मीनल की city भी सर्च कर लेंगे उसके लिए equals to का sign लगाएंगे फिर look up टाइप करेंगे कुछ letters टाइप करते ही यहाँ पर नीचे पूरा formula दिखाई दे रहा है इस पर डबल क्लिक कर देंगे यह look up लिखा हुआ आ गया अब मीनल को select करेंगे कॉमा लगाएंगे फिर पूरा database select करेंगे फिर कॉमा लगाएंगे और हमें city चाहिए इसलिए city के नीचे जितना भी data है उसको select कर लेंगे और फिर enter press करेंगे यह देखें यहाँ पर उसकी city आ गई है जैपुर इसको हम वापस अपने database में जाकर चेक कर सकते हैं तो यह सही है अब मान लीजे हमें हमारे database में से शिवानी की salary और city सर्च करनी है तो उसके लिए हमें फिर से formula लगाने की जरूरत नहीं है यहाँ आप मीनल को हटा कर शिवानी टाइप कर दें और फिर enter कर दें यह देखिए ऐसा करने पर database में से शिवानी की salary और city दोनों यहाँ पर अपने आप दिखाई देने लगी है अगर आपका database बहुत बड़ा है तो formula same sheet में apply न करते हुए दूसरी sheet में भी apply कर सके हैं चलिए हम आपको बताते हैं अभी जो हमारा database है वो sheet 1 पर है आप यहाँ देख सकते हैं अब माल लिजे हमें जो formula अप्लाई करना है वो sheet 2 में करना है formula अप्लाई करने के लिए same process follow करनी होगी माल लिजे हमें सुर्भी की salary और city दोनना है तो यह हम sheet 2 पर आ गए यहाँ पर name के नीचे हमने सुर्भी टाइप किया salary में जाकर हम दोबारा formula टाइप करेंगे formula के लिए सबसे बाले equals true का sign लगाएंगे फिर लिखेंगे look up फिर हम सुर्भी को select करेंगे कॉमा लगाएंगे अब database sheet 1 में है तो sheet 1 में जाकर हम पूरा database select कर लेंगे अब हम दोबारा sheet 2 में जाएंगे यहाँ पर आप देखेंगे कि यह पूरी range यहाँ पर आ गई है यहाँ range में sheet 2 भी दिखाई दे रहा है sheet 2 हटा कर हमें इसे sheet 1 करना होगा क्योंकि हमारा database sheet 1 पर है अब कॉमा लगाएंगे अब चुकि हमें सुर्वी की salary चाहिए तो हम sheet 1 में जाकर salary के नीचे का data select कर लेंगे और दोबारा sheet 2 में जाएंगे हमारा जो database है वो sheet 1 में है इसलिए 2 अटाकर यहाँ से वापत से sheet 1 कर देंगे और enterprise कर देंगे enterprise करने पर आप देखेंगे कि जो salary थी वो यहाँ पर display हो गई है हम sheet 1 पर जाकर इसको चेक कर लेते हैं यह देखे सुर्वी की salary है 70,000 जो की sheet 2 पर यहाँ नजर आ रही है इसी तरह से आप सुर्वी की city भी search कर सकते है जिस तरह से हमने इस formula को दो अलग-अलग sheets पर apply किया है उसी तरह से हम इसे दो अलग-अलग files में भी apply कर सकते है माली जी हमें राहुल का जो data है वो search करना है तो यह एक file में तो हमारा data था ही हमने यहाँ पर एक और file जो है वो खोल ली है और यहाँ पर यह heading डाल दिया है यहाँ पर नाम के नीचे हमने type कर दिया राहुल अब चुकि हमको राहुल की salary चाहिए तो इसके लिए हम formula यहाँ पर लगा देंगे equals to अब यहाँ पर type करेंगे look up अब यहाँ पर हम राहुल वाले cell पर click करेंगे और अब comma लगाएंगे इसके बाद जिस data में से salary सर्च करना उस पूरे data पर इसको हम select कर लेंगे अब comma लगाएंगे अब चुकि हमें salary find out करनी है salary पता करनी है इसलिए हम salary के नीचे का पूरा data जो है उसको select कर लेंगे और enterprise कर देंगे यह देखिया enterprise करते ही यहाँ पर राहुल की salary आ गई है वो हम यहाँ से चेक कर सकते हैं पचासजार रुपेस की salary है इसी तरह से अगर हमको city पता करनी है वो भी हम इसी तरह से कर सकते हैं अभी हमने देखा था कि जब हम excel sheet में look up formula टाइप करते हैं तो excel sheet हमें दो formula's display करती है इसमें उपर वाला formula जो अभी हमने use किया वो कहलाता है vector form आप look up formula का vector form तब use करेंगे जब आपके database में दो से ज्यादा attributes हो जैसा कि अभी हमारे database में तीन attributes थे name, salary and city अब माल लीजिए हमारे database में केवल दो attributes हैं इसके लिए हम array form का use करेंगे अब हम इसका use सीखते हैं इसके लिए हम database में से city वाला attribute हटा रहे हैं database में से हमें हमन्त नाम के व्यक्ति के salary सेर्च करनी हैं तो यहां पर हमने name के नीचे हमन्त टाइप कर दिया formula टाइप करने के लिए सब सब पहले हम equals to का निशान लगाएंगे उसके बार लिखेंगे look up अब यहां पर पहला option है look up value मतलब हमें database में से किस value के लिए record सर्च करना है तो हम हमन्त पर क्लिक करेंगे यह देखिए यहां पर उसकी range आ गई है comma लगाएंगे अब दूसरा option है array मतलब हमें हमन्त के लिए कहां से value सर्च करनी है हमें हमारे database में से value सर्च करना है इसलिए हम database को select कर लेंगे उसके बाद enter press करेंगे यह देखिए हैमन्त की salary यहां पर display हो गई है अब अगर हमको किसी और वेक्टिक की salary देखनी है तो हम यहां name के नीचे उसका नाम type कर देंगे जैसे हमको पूर्वा की salary देखनी है तो पूर्वा नाम type करके जैसे ही हम enter press करेंगे तो यह देखिए यहां पर पूर्वा की salary आ गई है यदि आपके पास कोई बड़ा वर्टिकल डेटा है और उसमें से आप शीघरता से कोई value सर्च करना चाहते हैं तो वह आप वी लुक अप फार्मूले के साहता से कर सकते हैं जैसा की वी लुक अप नाम से ही इस पर्ष्ठ है वी का मतलब होता है vertically और लुक अप का मतलब होता है सर्च करना तो आईए इस वीडियो में इसका उपियो करना देखते हैं इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको लोक फार्मूले के बारे में बताया था Look Up Formula की मदद से आप किसी भी बड़े डेटाबेस में से पटिकुलर वल्यू सर्च कर सकते हैं Look Up Formula Columns और रोज दोनों पर काम करता है पर इसे यूज करते समय पहले हमें डेटा को Ascending Order में अरेंज करना होता है जबकि We Look Up Formula केवल Columns पर काम करता है और इसका उपयोग करने के लिए आपको डेटा Ascending Order में अरेंज करने की ज़रूरत नहीं होती है वैसे तो Look Up या We Look Up Formula का उपयोग बड़े डेटाबेस के लिए किया जाता है पर समझने के लिए हमने यहाँ पर एक छोटा डेटाबेस लिया है हमने यहाँ पर चार एट्रिब्यूट्स लिए हैं नेम, पोस्ट, सैलरी और सिटी और अपनी सुविधा के लिए हर एट्रिब्यूट के कॉलम को एक नंबर दिया हुआ है यह जो नंबर्स हैं हमने आपको इस समझाने के लिए डाले है कि डेटाबेस हमारा जहां से शुरू होगा उस कॉलम को पहला कॉलम माना जाएगा जैसे हमारा डेटाबेस से वो C कॉलम से शुरू हो रहा है जो की तरसल तीसरा कॉलम है पहले A और B यह दो कॉलम छूटे हुए हैं पर जब हम फार्मूला लगाएंगे और वहां पर जब हमसे कॉन सा कॉलम है यह पूछा जाएगा तब हम यह जो नेम वाला कॉलम है यहां से डेटाबेस शुरू हो रहा है इसलिए इसको पहला कॉलम मानेंगे न कि A कॉलम को इसलिए हमने यह नंबर डाले हैं वैसे यह नंबर डालना ज़रूरी नहीं है तो पहले तो हम इन हैडिंग्स को कॉपी करके यहां पर अलग पेस्ट कर लेंगे मान लिजे हमें इस जेटाबेस में से पवन नाम के विक्ति की पोस्ट देखनी है तो सबसे पहले हम नेम के नीचे पवन टाइप करेंगे उसके बाद पोस्ट के नीचे हम फार्मूला लगाएंगे सबसे पहले एक कुस्टू का निशान फिर टाइप करेंगे वी लूक अप यह देखिए VL टाइप करते ही, यह formula यहाँ पर दिखाई दे रहा है, इस पर double click कर दें, अब यह VLOOKUP formula का syntax यहाँ पर दिख रहा है, इस syntax को आपको follow करना होगा, यानि जिस order में यह जो options हैं, उसी order में आपको यह चीज़ें यहाँ पर लगानी होगी, नहीं तो सही उतर नही आएगा, इसमें सबसे पहला option है, lookup value, मतलब हमें हमारे database में से, किस person का data सर्च करना है, हमें परवन का data सर्च करना है, इसलिए हम परवन पर click करेंगे, अब यहाँ आप देख सकते हैं, कि उसका cell number आ गया है, इसके बाद comma लगाएंगे, अब next option है, table array, मतलब हमें कहां से value स इस database में से value सर्च करना है, इसलिए इस पूरे database को select करेंगे, database select करते समय ध्यान रखें कि हमने जो उपर यह column numbers दिये थे, इनको select ना करें, यह हमने अपनी सुविधा के लिए दिये हुए हैं, यह data का पार्ट नहीं है, हम फिर से comma लगाएंगे, comma लगाने के बाद तीसरा option ह है column index number, इसका मतलब आपको यहाँ पर वो column number डालना है, जिस column से आपको information चाहिए, चुकि हमको पवन की post देखनी है, और post वाले column को हमने number 2 दिया हुआ है, ऐसे तो यह चौथा column है, पर हमारे database का यह दूसरा column है, इसलिए यहाँ पर हम column number 2 लिखतेंगे, फिर comma लगाएंगे अब यहाँ पर दो options दिखाई पड़ रहे हैं, पहला है true और दूसरा है false, हम true को तब सेलेक करते हैं, जब हमने अपने database को ascending order में set करके रखा हो, और हम false तब सेलेक करेंगे, जब हमारा database ascending order में ना हो, ध्यान रखें, true के लिए हमेशा एक number डालें, और false के लिए हमेशा 0 number डालें, चुकि हमारा database ascending order में नहीं है, इसलिए हम यहाँ पर zero type करेंगे, और इसके बाद enterprise कर देंगे, यह देखिए enterprise करते ही, यहाँ पर पवन की post आ गई है, यह इसको हम यहाँ पर database में जाकर check कर सकते हैं, यह देखिए, software engineer यह पवन की post है, इसे तरह अगर हमें किसी और व्यक्ति की post search करनी है, तो दुबारा इस formula को type करने के जरूरत नहीं होगी, हम केवल यहाँ पर नाम की नीचे person का नाम change कर देंगे, जैसे हमको मधूर की post पता करनी है, तो हमने यह नाम पवन हटा के मधूर type कर दिया, जैसे enterprise करेंगे, तो यह देखिए, यहाँ पर उसकी post पोस्ट आ गई है, जिस तरह से हमने post search की, उसी तरह से हम salary भी search कर सकते हैं, salary के चे हम formula लगाएंगे, सबसे पहले equals to का निशान, उसके बाद we look up type करेंगे, और उसके बाद, चूंकि हमको मधूर की salary पता करनी है, इसलिए मधूर वाले salary क्लिक करेंगे, कॉमा लगाएंगे, और अब जिस table में से हमको salary ढूणना है, वो table पुरी select कर लेंगे, यानि यह database को select कर लेंगे, इसके बाद फिर comma लगाएंगे, और अब हमको column number डालना है, यहाँ पर हमने salary का जो हमारा column है, वो है 3, तो यहाँ पर 3 number डालेंगे, comma लगाएंगे, चूंकि हमारा database ascending order में नहीं हैं, इसलिए हम यहाँ पर zero type करेंगे, और enterprise कर देंगे, तो यह देखिए, मधूर की salary यहाँ पर आ गए, तो जिस तरह से हमने post और salary सर्च की उसी तरह से आप से TV सर्च कर सकते हैं, अब इसी तरह से हमको अगर किसी भी और व्यक्ति का data इस टेवल में से सर्च करना होगा, तो वो हम कर सकते हैं, उसके लिए आप हमको केवन नाम चेंज करना होगा, माली जीए हम पंकच के बारे में जानना चाहते हैं, तो इप मधूर की जगर हमने पंकच टाइप कर दिया, अब हमको कहीं भी formula नहीं लगाना पड़ेगा, enterprise करते ही सारी details अपने आप आजाएंगी, ये details आप यहाँ से table में से चेक कर सकते हैं, अब ही यहाँ पर हमने formula को उसी sheet पर apply किया, जिस पर हमारा database था, माली जीए हमारा database sheet 1 पर है, और हम इस formula को sheet 2 पर apply करना चाहते हैं, उसके लिए हमें same process को follow करना होगा, माली जीए हमको अपने database में से उनका data search करना है, तो हमने name के नीचे अरुन टाइप कर दिया, अब उसकी post हमको search करनी है, तो यहाँ पर हम formula लगाएंगे, और चूंकि अरुन का database search करना है, इसलिए अरुन पर click करेंगे, comma लगा देंगे, sheet 1 पर जाकर अब हम पूरे database को select कर लेंगे, वापस sheet 2 पर जाएंगे, अब यहाँ पर यह देखिए, यहाँ sheet 2 दिखाई दे रहा है, चूंकि data हमारा sheet 1 पर है, इसलिए इसको change करके sheet 1 कर देंगे, अब यहाँ पर end में comma लगाएंगे, इसके बाद हमको column बताना है, तो post जो है वो हमारा column 2 है, तो यहाँ पर दो type कर देंगे, उसके बाद comma लगाएंगे, और चूंकि हमारा data ascending order में site नहीं है, इसलिए zero type कर देंगे, enterprise करेंगे, यह देखिए यहाँ पर अरुन की post आ गई है, हम sheet 1 पर जाकर इसको चेक कर सकते हैं, यहाँ पर अरुन की post दी हुई है software engineer, इसी तरह से आप बाकी data भी सर्च कर सकते हैं, यानि salary और city भी सर्च कर सकते हैं, जिस तरह से हमने अभी दो अलग-अलग sheets पर काम किया, उसी तरह से आप दो अलग-अलग files में भी काम कर सकते हैं, जैसे यहाँ पर यह एक file में हमारा पुरा data है, अब आपको यह जो formula है, वो किसी दूसरी file में apply करना हो, तो वो भी कर सकते हैं, यह दूसरी file हमने यहाँ पर खोल ली है, और इस पर जो headings हैं उनको paste कर दिया है, अमार लीजे हमको अनुज का data search करना है, तो उसके लिए हमको वही प्रक्रिया दोरानी होगी, name के नीचे सबसे पहले हम अनुज type कर देंगे, और हमको अगर उसकी post search करना है, तो post के नीचे हम formula apply करेंगे, formula हम आपको बता चुके हैं, equals to लगाएंगे, we look up type करेंगे, उसके बाद अनुज पर click करेंगे, comma लगा करके, पूरा जो database है, पहली वाली फाइल में जाकर के, हम उस database को select कर लेंगे, उसके बाद हम यहाँ पर comma लगाएंगे, इसके बाद हमको column बताना है, तो post जो है वो हमारा column 2 है, तो यहाँ पर दो type कर देंगे, उसके बाद comma लगाएंगे, और चुकि हमारा data ascending order में set नहीं है, इसलिए zero type कर देंगे, enter press करते ही, यहाँ पर यह post आ गई है, आप पहली फाइल में जाकर के, डेटाबेस में चेक कर सकते हैं, अनुज की post है, hardware engineer, इसी तरह से बागी की जो details आपको सर्च करनी आपको भी कर सकते हैं, यदि हम excel sheet में किसी cell का column नम पर जाना चाहते हैं, यानि वो cell किस column में है, तो यह काम हम column formula की साहता से कर सकते हैं, इसी तरह यदि हम excel sheet में किसी cell का row नम पर जानना चाहते हैं, यानि वो cell किस row में है, तो यह काम हम row formula की साहता से कर सकते हैं, कि आप कैसे कर सकते हैं, देखते हैं इस वीडियो में, यहां हमारा data m column तक है, और हम यह जानना चाहते हैं कि data में इस column का number क्या है, तो उसका एक तरीका तो यह है कि हम इसकी गिंती करें, जैसे कि पहला column है A, इसे तरह से B हो गया दूसरा column, ऐसे आप गिंते जाएं, जहां तक भी या जिस भी column का number आपको पता करना हो, वहां तक आप उसको गिं लें, पर अगर data बढ़ा हो, तो ऐसी इस्थिती में यह बहुत कठिन हो जाता है, इस काम को सरलता से करने के लिए, हम column formula का उप्योग कर सकते हैं, सबसे पहले, equals to का निशान लगा करके, column लिखेंगे, जैसे इन टाइप करना शुरू करते हैं, formula यहां पर आ जाता है, यहां पर हमको दो फार्मूले दिखाई दे रहे हैं, एक column है और दूसरा columns है, columns formula हम अगली वाली वीडियो में देखेंगे, अभी हम column पर डबल क्लिक करेंगे, अब यहां पर लिखा हुआ आ रहा है reference, इसका मतलब है उस cell का संदर्ब या address, जिसका आप column नंबर जानना चाहते हैं, तो हम Excel sheet में से किसी भी एक cell को क्लिक करेंगे, cell पर क्लिक करते ही देखिए, reference की जग़, cell का address लिखा हुआ आ गया है, जो है M15, यह हम formula बार में भी देख सकते हैं, अब हम bracket को close करके enter प्रेस करेंगे, देखिए, column formula ने हमें result दे दिया है, कि हमारा ये जो cell है, वो तेरवे नंबर के column में है, यदि हम किसी cell में ये formula लगाएं, और उसमें reference ना दें, तो ये हमें वो column नंबर बताता है, जिसमें हमने ये formula लगाया है, चलिए हम आपको उधारण देकर समझा देते हैं, यहां हमने column formula टाइप किया, पर brackets के अंदर कोई reference नहीं दिया, यह हमने bracket को ऐसी खाली close कर दिया, अब enterprise करने पर यहां पर 16 नंबर दिखाई पढ़ रहा है, यानि ये column जो है वो 16 नंबर का है, ऐसा यहां दिखाई पढ़ रहा है, क्योंकि हमने जिस cell पर formula लगाया है, वो 16 नंबर के column में लिखा गया है, यहां पर हमारा जो M वाला column था, वो हमने उपर formula लगा कर देखा, वो 13 नंबर कालम था, उसके बाद ये 14 नंबर के 15 नंबर और ये 16 कालम आया है, अब यहां पर आपको लग सकता है कि P और Q ये दो अलग-अलग columns हैं, पर चुंकि हमने यहां पर cell को merge कर रखा है, इसलिए इसने उसको solar count किया है, इसी तरह आप row formula का उपयोग भी कर सकते हैं, यहां पर हम row formula टाइप कर रहे हैं, equal to का sign लगा कर row लिखें, यह देखिए, एक्सल ने यहां पर दो formula दिखा दिये हैं, एक row है, दूसरा rows है, इस वीडियो में हम आपको row के बारे में बता रहे हैं, rows formula हम अगली वाली वीडियो में देखेंगे, यहां row पर double click कर दें, अब यहां पर लिखा हुआ आ रहा है reference, इसका मतलब है उस cell का संदर भी आड्र, जिसकी row का नंबर आप जानना चाहते हैं, तो हमने Excel sheet में से एक cell को क्लिक कर दिया है, cell पर क्लिक करते ही देखिए reference की जगर cell का address लिखा हुआ आ रहा है, यह है L20, यह वाला cell address हम formula बार में भी देख सकते हैं, अब हम bracket close करके enter press करेंगे, तो देखिए row formula ने हमें result दे दिया है, कि हमारा cell 20 वी row में है, यदि हम किसी cell में यह formula लगाएं और reference ना दें, तो वो हमें वो row number बताता है जिसमें हमने यह formula लगाया है, चलिए आपको उतारण देके समझा देते हैं, यहाँ पर हमने row formula टाइप किया, और brackets के अंदर कोई reference नहीं दिया, बिना reference दिये, bracket close कर दिया, एंदर प्रेस करने पर यहाँ पर 18 नमबर दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि हमने जिस cell पर formula लगाया है, वो अठारवी row में लिखा गया है, आज इस वीडियो में हम आपको columns और rows formula की जानकारी दे रहे हैं, columns और rows formula से आप यह जान सकते हैं, कि particular table में कितने columns हैं या कितनी rows हैं, चलिए एक उदारण से इसको समझते हैं, यहां हमारा जो data है, वो D column से शुरू होकर P column तक है, अब मान लीजिए हम यह जानना चाहते हैं, कि हमारा data कुल कितने columns में हैं, तो उसका एक तरीका तो यह है कि हम इनकी गिंती कर लें, जैसे कि यहां पर हमारा जो data है, वो A column से शुरू नहों करके D से शुरू हो रहा है, इसलिए हम गिंती D column से शुरू करेंगे, यह हो गया पहला column, यह दूसरा, यह तीसरा, इसी तरह आप जो last column है, जहां तक की data है, वहां तक गिंती कर लें, पर अगर data बड़ा हो, तो ऐसी स्थिती में यह काम कठिन हो जाता है, इस काम को सरलता से करने के लिए, हम columns formula का उप्योग कर सकते हैं, यहां पर हमने एक table बनाई हुई है, इसकी साहता से पहले हम columns formula समझ लेते हैं, सबसे पहले equal to का sign लगा कर columns type करेंगे, कि यहां पर formula आ गया है, इस पर हम double click कर देंगे, यहां array का मतलब है कि table की वो range, जिसमें आप जानना चाहते हैं कि कितने columns हैं, तो हम पूरी table को select कर लेते हैं, यह हमने अपनी पूरी table select कर ली है, अब यहां यहां पर देखिए, अरे की जगह लिखा हुआ आ रहा है, दी वन कॉलन पी फिप्टी एट, यानि हमने दी कॉलम की पहली रो से ले करके, पी कॉलम 58 वी रो तक range सिलेक की है, अब हम प्रैकेट क्लोस करके एंटर प्रेस करेंगे, यह देखिए, columns formula ने हमें result दे दिया है, कि हमारे टेबल में 13 कॉलम्स हैं, इसका मतलब यह है कि हमने जो range सिलेक की थी, उसमें 13 कॉलम्स थे, हम एक बार और दूसरी range के साथ यह formula उप्योग करके देखते हैं, columns formula टाइप करके, इस बार हम पूरी टेबल सिलेक न करके, उसका एक particular हिस्सा जो है वो ही सिलेक कर रहे हैं, यह यहाँ formula में range आ गई है, अब bracket close करके enter प्रेस करने पर, आप देख सकते हैं, कि यहाँ पर केवल 3 नंबर आया है, क्योंकि हमने केवल 3 columns की range ही सिलेक की थी, आईए अब हम rows formula को समझ लेते हैं, सबसे पहले equal to का sign लगा कर type करेंगे rows, अब यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है array, इसका मतलब है कि table की वो range, जिसमें आप जानना चाहते हैं कि कितनी rows है, हम इस पूरी table को सिलेक कर लेते हैं, यह देखिए, अब array की जगर पर लिखा हुआ रहा है, इसका मतलब है कि जो range हमने सिलेक की थी, उसमें 58 rows थी, हम एक बार और दूसरी range के साथ यह formula उप्योग करके देखते हैं, यहाँ पर rows का formula हम type कर लेंगे, और अब हम पूरी table ना सिलेक करके, इसका कुछ हिस्सा ही सिलेक कर रहे हैं, जो range हमने सिलेक की है वो यहाँ पर आ गई है, प्रैकेट क्लोस करने के बाद अब हम एंटर प्रेस करेंगे, यह देखें यहाँ पर दो आया है, क्यूंकि हमने केवल दो row की ही रिंच सिलेक की थी, इसके पहले, वी लुक अफ फार्मूले के अंतरगर्थ हमने किसी एक व्यक्ती या प्रोड़क्ट से संबंधित, कोई भी पटिकुलर रिपोर्ट कैसे देखें यह सीखा था, अब यदि आप किसी व्यक्ति या प्रोडक्ट से संबंदित सारी रिपोर्ट्स एक साथ देखना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं आईए इस वीडियो में देखते हैं यहां हमने एक उधारन लिया है जिसमें कुछ सेल्समें के नाम हैं और उनके द्वारा अलग-अलग क्वार्ट्स में की गई सेल्स हैं शीट में जहां भी हमको यह रिपोर्ट चाहिए वहां पर हम इसके हैडिंग को कॉपी करके पेस्ट कर देंगे यह देखिए यह हैडिंग यहां पर आ गई है यह हम इसकी फॉर्मिटिंग कर लेते हैं अब हम first quarter cell वाले column में formula type करेंगे इसके लिए सबसे पहले लगाएंगे equals to करिशान फिर type करेंगे we look up यह देखिये पूरा formula यहाँ पर आगया है हम tap की press करके इसको select कर लेंगे अब यहाँ पर पहला option है look up value इसके लिए हम इस नाम को select करेंगे और चूंकि हमें इसी व्यक्ति की सारी जानकरी चाहिए इसलिए इस नाम यानि इस cell को हम fix कर देंगे fix करने के लिए F4 key press करें अब यहाँ पर comma लगाएंगे अगला option है table array इसमें आपको जहां से भी data search करना है उस data को select करें चूंकि हमें इसी data में से सभी results search करना है इसलिए हम इस data को भी fix कर देंगे उसके लिए F4 key press करें फिर comma लगाएं अब चूंकि हमें हर column का data चाहिए उसके लिए हम यहाँ पर type कर देंगे columns और अब पहले दो जो headings है names of salesman और first quarter cell इनको select कर लेंगे अब पहले वाले column यानि G1 को हम fix कर देंगे उसके लिए यहाँ पर click करके F4 key press कर देंगे अब यह जो G1 column है वो fix हो गया है बात वाले column को हम fix नहीं करेंगे क्यूंकि जब हम आगे drag करेंगे तो column के numbers आगे change होते जाएंगे अब bracket close करके comma लगाएंगे अब चूंकि data ascending order में नहीं है इसलिए यहाँ पर zero type करेंगे अब bracket close कर देंगे और ender press कर देंगे यह देखिए first quarter cell यहाँ पर आ गई है आप इसको जो database है वहाँ से check कर सकते हैं अब इसको select करके हम आखरी column तक drag कर देते हैं यह देखिए स्वेक्ति के सभी quarters की report आ गई है अब यहाँ पर हमने यह जो formula में bracket के अंदर columns की यह जो range है इसमें जो पहला column था G1 उसको हमने fix कर दिया था और आगे का column fixed नहीं है तो यह कैसे change यहाँ पर दिखेगा या उसका क्या effect दिखेगा वो हम यहाँ देख सकते हैं जैसे G1 तो fixed है और उसके बाद यहाँ पर H1 selected है अब जब हम अगले column पर जाएंगे जैसे हम I पर आ गए तो देखिए formula के अंदर आप देख सकते हैं कि G1 तो ascities यहाँ पर लिखा हुआ है और अगला वाला जो column था वो change होकर के I1 हो गया है अब अगर हम J column पर जाएंगे तो वो change होकर के J1 हो जाएगा अगर हम K column पर जाएंगे तो वो change होकर के K1 हो जाएगा अब लीजे कि हमें मनीश की जगह किसी और salesman की रिपोर्ट चाहिए तो हम यहां पर उस salesman का नाम डाल देंगे जैसे हमको दिनेश की रिपोर्ट चाहिए तो मनीश की जगह हमने यहां पर टाइप कर दिनेश और अब हम जैसे ही enterprise करेंगे तो यह देखिए दिनेश की पूरी रिपोर्ट यहाँ पर आ गई है उसके सारे सारी क्वार्टर सेल्स हमको यहाँ पर दिखाई दे रही है यदि आपके पास कोई बड़ा होरिजोंटल डेटा है और उसमें से आप शीखरता से कोई वैल्यू सर्च करना चाहते हैं तो वो आप एच लुक अप फॉर्मूले की साहबा से कर सकते हैं जैसा कि एच लुक अप नाम से ही इस पश्ट है इसमें एच का मतलब होता है होरिजेंटली और लुक अप का मतलब होता है टू सर्च तो आईए इस वीडियो में इसका उप्योग करना देखते हैं यहां पर हमने एक च्छोटा सा डेटा तयार किया हुआ है जिसमें इधर लेफ्ट में सारी हैडिंग्स हैं नेम्ज और सेल्समें हीडिंग के सामने सारे सेल्सपर्संस के नाम दिये हुए हैं और नीचे उनकी क्वार्टरली सेल्स दी हुई हैं सबसे पहले हम heading को copy कर लेते हैं अब मा लीजिए हमें इस database में से रिशब नाम के विक्ति की first quarter की cell जाननी है तो यहाँ पर person का नाम type करेंगे और यहाँ जिस quarter की cell निकालनी है उसके नीचे formula type कर देंगे जैसे हमें first quarter की cell चाहिए इसलिए हम यहाँ पर इसके नीचे formula type करेंगे सबसे पहले equals to का निशान लगाएंगे ध्यान रखे formula हमेशा equals to के निशान के साथ start होता है अब type करेंगे h look up यह देखिए यहाँ पर formula दिखाई दे रहा है इस पर double click कर दें अब यहाँ पर formula का syntax दिखाई दे रहा है आपको यह syntax follow करना है यानि इसी order में आपको यहाँ पर चीजें लगानी है अगर आप इसे follow नहीं करेंगे तो सही उतर नहीं आएगा formula में पहला option है look up value यानि हमें database में से किस विक्ती की cells जाननी है तो वो है रिशब इसलिए हम उसके नाम को select कर रहे हैं अब कॉमा लगाएंगे इसके बाद next option है table array इसका मतलब है हमें value कहां से search करनी है हमें हमारे इस database में से value search करनी है इसलिए हम इसको पूरा select कर लेंगे फिर कॉमा लगाएंगे अब अगला option है row index number यानि हमें जिस quarter की cell निकालनी है उसका row number देना होगा चूंकि हम first quarter का cell निकालना चाह रहे हैं इसलिए यहाँ number 2 डालेंगे अब कॉमा लगाएंगे अब यह देखें यहाँ पर दो options आ रहे है true और false के लिए जीरो टाइप करके एंटर प्रेस कर देंगे यह देखिए एच लुकफ फॉर्मुला ने रिशब की first quarter की cells दे दी है हम database में से इसे चेक कर सकते हैं जिस तरह से यहाँ पर हमने first quarter की cell निकाली उसी तरह से आप बाकी quarters की cell भी निकाल सकते हैं अभी हमने जिस database पर वर्क किया वो sheet में row number one से ही शुरू हो रहा था अमालीजे database में उपर की कुछ rows छुटी हुई हैं तो हम इस formula का उप्योग कैसे करेंगे आईए यह आपको बता देते हैं इसके लिए पहले हम database में उपर एक row और insert कर लेते हैं अब हमें हमारे database में अरुन नाम के व्यक्ति की second quarter की cells चाहिए तो फिर हम देखते हैं उसको हम formula को कैसे use करेंगे हमने यहां पर अरुन का नाम टाइप कर दिया है अब जिस quarter की cell जाननी है उसके नीचे formula टाइप करेंगे अब नाम सेलेक करेंगे फिर कॉमा लगाएंगे अब पूरा database सेलेक करेंगे फिर कॉमा लगाएंगे अब यहां पर row number देना है डेटा में row का number 4 लिखा हुआ है पर हमें यह number नहीं डालना है हमें जहां से डेटा शुरू हुआ है वहां से row number गिनकर डालना है जैसे की second row से शुरू हुआ है तो उसको हम मानेंगे एक first quarter cell की row कहलाएगी दो और second quarter की cell जो हमको जाननी है अब यह row कहलाएगी तीन यहां पर हम डाल देंगे तीन कॉमा लगाएंगे अब यहां false के लिए zero type करेंगे और enter press कर देंगे यह देखिये अरुन की second quarter की cell यहां पर दिखाई दे रही है इसे हम database में जाकर चेक कर सकते हैं जिस तरह हमने आपको लुकप वाली वीडियो में लुकप फॉर्मुले का उप्योग same sheet किसी अन्य sheet और किसी अन्य file में करना बताया था उसी तरह आप एच लुकप फॉर्मुले का उप्योग same sheet किसी अन्य sheet और किसी अन्य file में भी कर सकते हैं इसके साथ ही हमने multiple वी लुकप वाली वीडियो में किसी एक व्यक्ति की सभी details कुछ cells को fix करके और columns का formula लगाकर एक साथ निकालना बताया था उसी तरह आप एच लुकप फॉर्मुले का उप्योग करके किसी व्यक्ति की सभी details एक साथ निकाल सकते हैं यदि आपके पास कोई बड़ा data है और आपने उसके heading row में दिये हैं तो data में नीचे की तरफ जाने पर वो heading दिखाई नहीं देते हैं और इसी तरह यदि आपने headings column में दिये हैं तो right side में जाने पर columns के headings दिखाई नहीं देते हैं और इस तरह जब हम बगेर heading के कोई data देखते हैं तो यह समझना मुश्किल हो जाता है कि किसी row या column में लिखाई data किस बारे में हैं यानि किस heading के अंदर गता रहा है इस समस्या का समाधान कैसे संभव है आईए वो इस वीडियो में देखते हैं यह आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक data है जिसमें heading जो है वो row में डले हुए हैं अब अगर हम इस page में नीजे की तरफ जाते हैं तो देखिए अब यहां पर हमें heading दिखाई नहीं दे रहे हैं और हमें यह भी मालूम नहीं पड़ रहा है कि किसी भी salesman जैसे कि शुभम का जुलाई का sales amount कितना था क्योंकि उपर जो heading है वो दिखाई ही नहीं दे रही हैं इसी तरह अब हम इस data के right side में चलते हैं तो देखिए यहां पर किस महिने की कितनी cell थी यह तो दिखाई पड़ रहा है पर यह मालूम नहीं पड़ रहा है कि वो cell किस salesman की है अब हम यह चाहते हैं कि यह row वाली जो heading है और यह जो salesman के नाम है वो हमें data के नीचे की तरफ या right side में जाने पर भी दिखाई पड़ें तो उसके लिए हम यहां क्लिक करके view टैब में जाएंगे और यहां freeze pens option के drop down arrow पर क्लिक करेंगे अब यहां पर पहला option है freeze pens इस पर क्लिक करें अब पहली row और पहला column fix हो गया है अब जब हम data में नीचे की तरफ जाएंगे तब heading भी दिखाई दे रहे हैं और right side में जाने पर salesman के नाम भी दिखाई दे रहे हैं अब यदि इसे दोबारा पहले जैसा normal करना हो तो freeze pens option में जाकर unfreeze pens पर क्लिक कर देंगे अब यदि आप data में नीचे की तरफ या फिर right side में जाएंगे तो आपको heading नजर नहीं आएंगे यदि आपको केवल पहली row ही freeze करनी है column freeze नहीं करना है तो freeze pens option पर जाकर freeze top row option पर क्लिक करें अब अगर हम नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो यह देखिए हमने जो row freeze की है वो यहाँ पर वैसी के वैसी है सारी heading दिखाई दे रही है पर चूंकि हमने column freeze नहीं किया है इसलिए जब हम right side की तरफ जाएंगे salesman के जो नाम थे वो यहाँ पर नज़र नहीं आ रहे हैं इसको भी हम उसी तरह से normal कर सकते हैं वापस unfreeze pens पर क्लिक कर दें अब अगर हमको केवल पहले column को freeze करना है तो वापस हम freeze pens option में जाकर freeze first column पर क्लिक करेंगे अब इसमें first column freeze हुआ है इसलिए जब हम right side में जाएंगे तो first column तो addities पहाँ पर आपको दिख रहा है पर अगर हम नीचे जाएंगे तो उपर की जो headings थी वो चली गई है इसको हम वापस unfreeze कर देते हैं माल लीजे यहाँ पर जो headings दी हुई है उनके उपर आपने कोई title दिया हो जैसे कि हमने यह data sheet 2 पर भी copy किया है और यहाँ पर उपर हमने एक title दे रखा है अब हमें title और heading इन दोनों को freeze करना है तो वो भी आप कर सकते हैं तो उसके लिए heading के नीचे वाली रो में पहली सेल में क्लिक करें और freeze pens option में जाकर freeze pens पर क्लिक करें यह देखिए अब title सहित headings freeze हो गई है अब हम नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो भी यह दोनों जो रोज है वो हमको दिखाई देती रहेंगी अब यदि आपको title headings और columns को freeze करना है तो उसके लिए जितने भी रोज और जितने भी columns तक freeze करना हो उसके बाद क्लिक करें जैसे कि हमको यहां पर title headings यह दोनों वाली जो रोज है इनको freeze करना है और इधर पहले column को freeze करना है तो हम इन दोनों रोज को छोड़ करके और इस column को छोड़ करके यहां पर इस cell में क्लिक करेंगे और उसके बाद freeze pens में जाकर के freeze pens पर क्लिक कर देंगे अब हम नीचे जाएंगे तो देखेंगे कि title और headings यह दोनों freeze किये हुए हैं अगर right side में जाएंगे तो हम देखेंगे कि पहला column जो है वो भी freeze किया हुआ है अमा लिजिये कि आपको ऊपर की जो पांच rows हैं वो freeze करनी है और इधर से तीन columns freeze करने हैं तो अब हम देखेंगे कि उसके बाद का cell कौन सा है सबसे पहले हम यह देखते हैं पांच rows छोड़ करके हम छटी row में आ जाएंगे और यहां से हमने यह तीन columns छोड़ दिये तो अब जिस cell में हम क्लिक करेंगे वो है यह वाला cell इस cell में क्लिक करके जब हम freeze pens के अंदर जाकर के इस option पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि उपर की पांच rows और यह तीन columns freeze हो गए हैं यह देखें पांच के बाद जो rows है वो उपर जाती हुई दिखाई दे रही हैं पर शुरू की पांच rows में कोई अंतर नहीं पड़ाएं इसी तरह से जब हम right side में जाएंगे तो यह तीन columns freeze किये हुए हैं और बाकी जो है वो page आगे बढ़ता जा रहा है जब भी आप Excel में किसी formula के practice करना चाहते हैं या आप किसी को भी कोई formula सिखाना चाहते हैं तो इसके लिए ऐसे data के आवशक्ता होती है जिसमें अलग-अलग numbers हों डेटा तयार करने के लिए या तो आप अपने मन से कुछ numbers डालने या फिर इस काम के लिए रेंड या रेंड बिट्वीन formula का उप्योग कर सकते हैं इन फॉर्मलों का उप्योग करने पर ये अपने आप कुछ अलग-अलग numbers generate कर देते हैं आईए देखते हैं इनका उप्योग कैसे करते हैं यदि हमें 0 से 1 के बीच के numbers यानि दशमलों में numbers चाहिए जैसे की 0.2, 0.5 इत्यादी तो हम rent formula का उप्योग करेंगे उसके लिए सबसे पहले equal to का निशान लगाएंगे फिर type करेंगे rand ये formula यहाँ पर आ गया है इस पर double click कर देंगे और फिर enter press करेंगे ये देखिए यहाँ पर 0 से 1 के बीच का number आ गया है हमें जितने area में data चाहिए वहाँ तक हम इसे drag कर सकते हैं इसके लिए हम cell के corner पर जाएंगे जब वहाँ पर plus का निशान आएगा तो उसे नीचे drag कर देंगे अब यदि आप चाहते हैं किशूर्ने से लेकर 10 के बीच के numbers आ जाएं तो उसके लिए formula टाइप करके bracket के बाद star का sign लगाएं और 10 लिखकर enter press करें यह देखें यहाँ पर 0 से लेकर के 10 के बीच के numbers आ गये हैं और जहां तक आपको यह data चाहिए हो वहाँ तक आप उसे drag कर दें इसी तरह यदि आपको 0 से लेकर के 100 तक के numbers चाहिएं तो उसके लिए formula लगा कर ब्रेकेट के बाद star का sign लगाएं और 100 लिखकर enter press कर दें यह देखें यह नंबर यहाँ पर आ गया है यह जहां तक हमको data चाहिए था वहां तक हमने उसको ड्रेक कर लिया है अब आप जब भी इस sheet पर या data पर कुछ भी काम करके enter, press करेंगे या फिर is f9 की press करेंगे तो ये वैल्यूस change हो जाएंगी कि रैखे 178 की press करते हि यह अपर सारी वैल्यूज जो है वह चेंज हो गई कि इसी तरह अगर हम इस sheet पर कोई भी काम करेंगे जैसे हमने यहां पर एक value टाईप की अब जैसे ही हम enter press करेंगे तो फिर समय यह जो values हैं यह जो figures हैं वो change हो तो उसके लिए आपको इन्हें fix करना होगा उसके लिए इस data को select करके copy कर लें और data पर ही right click करके best special में जाएं और उसमें values option को select करके ok पर click करें अब यह पूरा selected data है यह fix हो गया है अब यदि हम f9 keys press करेंगे तो उपर वाली जो values हैं जो हमने select नहीं की थी वो change हो जाएंगी यह देखे वो change हो रही है पर यह जो data हमने fix किया है यह data change नहीं हो रहा है अब हम सीखते हैं rent between formula का उप्योग माली जे हम एक mark sheet का data तयार कर रहे हैं जिसमें हमें यहाँ पर 0 से लेकर 100 तक के अंक भरना है तो उसके लिए हम rent between formula का उप्योग करेंगे सबसे पहले बराबर का निशान लगाएंगे अब यहाँ पर rent लिखते ही ये दोनों formula आ गये हैं हमको rent between formula चाहिए इसलिए इस पर double click करेंगे अब यहाँ पर हमें सबसे छोटा number यानि bottom number चाहिए वो हम यहाँ पर लिख देंगे जैसे हमने लिखा zero अब कॉमा लगाएंगे अब यहाँ पर जो सबसे बड़ा number है यानि टॉप नंबर चाहिए वो हम लिख देंगे हमने यहाँ पर लिखा hundred अब enter प्रेस करेंगे देखिए यहाँ पर zero से 100 के बीच का नंबर generate होकर आ गया है अब जितने area में हमें यह data चाहिए वहाँ तक हम इसे drag कर देंगे यह देखिए जिरो से 100 के बीच के जो numbers हैं वो हर cell में अपने आप आ गये हैं अब यह numbers F9 की दबाने पर या data या sheet पर कोई भी कारे करके enter प्रेस करने पर change होते रहेंगे यदि आप इन्हे fix करना चाहते हैं तो जैसा अभी best special की सायता से हमने data fix करना बताया था उसे तरह से आप इनको fix कर सकते हैं आजकर लोग कार खरीदने, घर खरीदने, बच्चों की पढ़ाई त्यादी के लिए loan लेते हैं और उस loan को चुकाने के लिए हर महिने कुछ किष्ट देते हैं जब हम loan लेने की process करते हैं तो हम ये अवश्य जानना चाहते हैं कि कितने समय के लिए कितना ब्याज लगेगा और इन सब के आधार पर हमारी प्रतिमा बनने वाले किष्ट क्या होगी किष्टों का amount पता करने के लिए PMT function का उप्योग किया जाता है आए देखते हैं इसका उप्योग कैसे किया जाता है मान लेजे हमने 30 लाख का home loan 14.5% सालाना ब्यास पर 15 साल के लिया है और इसके लिए 5 लाख रुपए का down payment भी दिया है अब यहाँ EMI निकालने के लिए PMT formula टाइप करते हैं equal to के sign के बाद type करेंगे PMT अब open bracket लगाएंगे इसमें पहला argument है rate हमने जो rate लिया है वो है 14.5% इस पर click करेंगे अब यहाँ जो 14.5% ब्याज हमें देना है यह ब्याज की वार्षिक कर है और यहाँ हम जो की EMI प्रतिमा दे रहे हैं इसलिए हमें monthly rate of address चाहिए इसलिए हम इसमें 12 से भाग देंगे अब कॉमा लगाने के बाद period डालेंगे जो की 15 साल है उसके लिए यहाँ click कर देंगे अब हम इसमें 12 से गुणा करेंगे क्योंकि हम 15 वर्ष तक 12 किष्टें प्रतिवर्ष देने वाले हैं कॉमा लगाने के बाद loan राशी पर click करेंगे हमारी present value 30 लाख रुपए है उसमें से हम 5 लाख डाउन पेमेंट कर रहे हैं इसलिए present value को select करके माइनस का sign लगाकर डाउन पेमेंट को select करेंगे अब ब्रेकेट बंद कर इंटर प्रेस करेंगे आपको जो राशी हर महिने के अंत में EMI के रूप में देनी होगी वो यहाँ पर आ गई है इस राशी के आगे डॉलर का निशान आ रहा है इसका format बदलने के लिए कॉमा स्टाइल पर क्लिक करें यह देखिए हमारी हर महिने के किष्ट अब 34,137 रुपे और 52 पैसे आ रही है जो कि हमें हर महिने के आखिल में देना होगी यदि आप महिने के शुरू में इमाई भरना चाहते हैं तो इमाई में कितना परिवर्तन होगा वो देखने के लिए हमने यहाँ पर इस डेटा को कॉपी कर लिया है अब हम फॉर्मुला लगा कर देखते हैं यहाँ पर हमने इकुल जो का साइन लगाया अब हम टाइप करेंगे पी एम टी अब ब्रेकेट लगाएंगे अब ले लेंगे रेट इसको हमने बारा से भाग देती है कॉमा लगाके इसको बारा से बुना करेंगे फिर कॉमा लगाएंगे अब हम प्रेजन्ट वैल्यू में से डाउन पेमेंट को मैनस कर देंगे अब यहाँ पर यह फ्यूचर वैल्यू पूच रहा है यह आप्शनल है इसलिए हम यहाँ पर 0 टाइब करेंगे अब कॉमा के बाद यहाँ पर टाइब में हम 0 या 1 यह चुन सकते हैं अगर हम 0 चुनेंगे तो यह महिने के अंद में कितनी किष्ट हमको भरना है ये पता चलेगा जो कि हम पहले ही calculate कर चुके हैं चुकि हम चाहते हैं कि महिने के शुरू में अगर हमको किष्ट भरना है तो वो कितनी बनेगी इसलिए हम यहाँ पर एक चुन रहे हैं और अब हम एंटरप्रेस करेंगे यहाँ पर डॉलर का निशान आ रहा है इसलिए कॉमा स्टाइल पर क्लिक करके हम इसका फॉर्मेट दिल देते हैं यह देखे महिने के शुरू में EMI देने से आपकी EMI कम हो जाएगी अब आपको केवल 39,729 रुपे और 95 पैसे देना होंगे फॉर्मुला लगा देने के बाद अगर आप इन वैल्यूज में कोई भी चेंज करते हैं तो अपने आप EMI कम हो जाएगा मान लिजे हमने प्रेजंट वैल्यू 30 की जगह 31 लाग कर दी और आप जैसे एंटर प्रेस करेंगे तो यह देखिए EMI चेंज होकर के यहाँ पर आ गई है इसी तरह से अगर हम डाउन प्रेमेंट में कोई चेंज करेंगे 5 लाग की जगह मान लिजे हमने 4 लाग कर दिया यह देखिए फिर EMI में चेंज आ गया इसी तरह से अगर आप नेट पीरियट चेंज करेंगे मान लिजे हमने नेट पीरियट को 15 के जगह भी सल कर दिया तो यह देखिए फिर EMI चेंज हो गई है इसी तरह से किसी भी वैल्यू में अगर आप कोई चेंज करेंगे तो EMI में अपने आप चेंज आ जाएगा यदि आप कोई निश्यत राशी की EMI देना चाहते हैं और उसके आधार पर ये जानना चाहते हैं कि कितना डाउन पेमेंट करना होगा तो उसके लिए PMT फॉर्मुले के साथ गोल सीक फंक्शन का उप्योग कर सकते हैं आईए अब आपको इसका उप्योग करना बता दें जैसे कि हमने आपको PMT वाले फॉर्मुले में बताया था यहां पहले से दो EMI के कल्कुलेशन करके रखी गई हैं जिसमें पहली कल्कुलेशन में हमें मा के आखिर में EMI देना होगी और दूसरे कल्कुलेशन में हमें मा के आरंभ में EMI देना होगी इसी डेटा को हम यहां नीचे कॉपी कर लेते हैं अब गोल से एक फंक्शन लगाने के पहले जहां हमने PMT का फॉर्मुला लगाया है वहां पर क्लिक करेंगे यहां पर हमने PMT फॉर्मुला लगाया था यह जो की फॉर्मुला बार में नजर आ रहा है यहां पर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद डेटा टैब में जाकर वाट इफ अनालिसस उप्शन में जाएंगे यहां से गोल सीक उप्शन पर क्लिक करेंगे इसमें पहला उप्शन है सेट सेल जिस सेल में आपको एंसर चाहिए हो यहां पर आ चुका है यदि ना आए तो आप उस सेल पर क्लिक कर देंगे अगला उप्शन है टू वैल्यू अब जितनी EMI आप हर महीने भरना चाहते हैं वह अमाउंट यहां पर टाइप करें जैसे हम हर महीने 30,000 रुपए भर सकते हैं तो यहां हम प्रैकेट में लिख देंगे 30,000 अब हम यह जानना चाहते हैं कि हमें 30,000 की EMI देने के लिए कितना डाउन पेमेंट करना होगा तो उसके लिए डाउन पेमेंट पर क्लिक करें और ओके कर दें एक बाद फिर से ओके करेंगे अब देखिए यहां पर एंसर आ गया है इससे सिलेक्ट करके इसे राउंड फिगर में करदेते हैं उसके लिए हम होम टैब में जाकर यहां से डिक्रीज डेसिमल पर चार बार क्लिक कर देंगे यहां पर आप देख सकते हैं कि 30,000 EMI हमने फिक्स की है तो उसके लिए हमको अब जो डाउन पेमेंट देना पड़ रहा है वो है आठ लाक तीन हजार चार रुपे जबकि पहले यह डाउन पेमेंट हम 5,000,000 रुपे कर रहे थे तो हमारी EMI जो थी वो बन रही थी 34,137 रुपे और 52 पैसे अब यह जो 30,000 EMI हमने फिक्स की है यह महिने के आखिर में हमको देना है अगर हम महिने के शुरू में इतनी EMI देते हैं तो हमको फिर डाउन पेमेंट कितना करना पड़ेगा वो जानने के लिए हम इस डेटा को कॉपी कर लेते हैं अब फिर उसी तरह से जैसे हमने आपको पहले बताया था यह जहां हमने PMT फार्मुला लगाया वहां पर क्लिक करके यहां पर सबसे पहले सेल में जिस सेल में हमको एंसर चाहिए वो यहां पर सेल आ गई है और टू वैल्यू में बैकेट में हम लिख देंगे 30,000 रुपे और बाइचेंजिंग सेल इसमें हम डाउन पेमेंट का जो पांच लाक रुपे लिखा है उस सेल पर क्लिक करेंगे एक बाद फिर से ओके करेंगे अब अगर हम 30,000 रुपे मेने के शुरुआत में भरते हैं तो जो डाउन पेमेंट है वो है 7,886,457 रुपे यदि आपके पास कोई डेटा है और आप उसे चार्ट के रूप में प्रेजन्ट करना चाहते हैं या आप अलग-अलग वर्ष या डिपार्टमेंट इत्यादी द्वारा की गई सेल की तुलना चार्ट के रूप में देखना चाहते हैं या फिर आपने कोई चार्ट इंसेर्ट किया है और आप उसकी स्टाइल या कलर बदलना चाहते हैं या आपने जो चार्ट इंसेर्ट किया है उसकी जगर कोई अन्य चार्ट इंसेर्ट करना चाहते हैं या फिर आप चार्ट को शॉटकट की की साहता से एक्जिस्टिंग वर और 2016 की सेल्स दिखाई पड़ रही हैं और यदि हम इस डेटा को चार्ट के रूप में कंपेर करना चाहते हैं तो उसके लिए नेम्स ऑफ सेल्स परसंस पर क्लिक करके इंसर्ट टैप पर जाएंगे यहां पर आपको चार्ट्स ब्लॉक मिलेगा इसमें अलग-अलग चार्ट् माल लिजे आपको कॉलम चार्ट या बार चार्ट चाहिए तो उसके लिए यहां पर क्लिक करें यहां आपको अलग-अलग टाइप्स के कॉलम और बार दिखाई पड़ेंगे आपको जिस भी स्टाइल का कॉलम या बार चाहिए वो सेलेक्ट कर लें हमने यहां पर तूड़ कॉलम चुना है. यह देखिए यह यहां पर चार्ट आ गया है. हम इसको ड्रैक करके थोड़ा साइड में कर देते हैं ताकि हमको देटा दिख सके. उसके लिए यह बॉर्डर पर क्लिक करेंगे और यह इसको ड्रैक कर लेंगे. इस चार्ट में आप देख सकते हैं सबसे नीच के नाम हैं और उसके उपर उनके डिपार्टमेंट के नाम हैं. उसके उपर आप देख सकते हैं नीले और केसरिया रंग के कॉलम्स हैं. लेट साइड में अमाउंट वाइस रेंज दिखाई दे रही है. अगर आप इस चार्ट को बढ़ा करके देखना चाहते हैं तो वो भी यह आप कर सकते हैं. उसके लिए कॉर्नर पर जाएं और इसे ड्रेक कर Id明 को इदेखे यह चार्ट बढ़ा हो गया है, अभी हमने उसको left side से ड्रैक किया थाए अगर आप इसको right side से ड्रैक करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं यह और बढ़ा हो गया पर चार्ट के बढ़ा होने से दिक्कत यह है कि जो पूरा डेटा है वो हमको दिखाई नहीं दे रहा है तो हम इसको वापस छोटा कर लेते हैं आप किसी भी कॉलम पर करसर रखके उसकी डिटिल्स देख रही है जैसे कि यहां पर आपको सेल्स इयर दिखाई दे रहा है सेल्स परसन का नाम उसका डिपार्टमेंट और जो वैल्यू है वो सारी चीज़ें यहां पर नजर आ रही हैं हमारे डेटा में जिस तरह के फिगर्स हैं उसी हिसाब से चार्ट में कॉलम्स की लंबाई जड़ी हम डेटा के फिगर में कोई चेंज करेंगे तो उसी अनुसार कॉलम में भी चेंज हो जाएगा पुदारन के लिए हम हैमंद के 2015 की सेल और 2016 की सेल में चेंज करके देख लेते हैं अभी आपको यहां पर दोनों सेल्स कितनी है वो दिखाई दे रही हैं और यहां आप कॉलम्स की लंबाई भी देख सकते हैं अब हम इसको चेंज करते हैं 2015 की सेल हमने कर दी है 40,000 यह देखिए यह कॉलम छोटा हो गया और 2016 की सेल हमने कर दी है 1,50,000 रुपए यह देखिए जैसे ही हमने 2016 की सेल 1,50,000 रुपए की तो यह जो केसरिया कॉलम है उसके लंबाई और बढ़ गई अब यदि आप चार्ट स्टाइल बदलना चाहते हैं तो उसके लिए चार्ट पर क्लिक करें यह देखिए ऐसा करते ही उपर चार्ट टूल्स का ऑप्शन आ गया है इसमें डिजाइन टैप पर जाएं यहां पर नीचे चार्ट स्टाइल लिखा हुआ दिखाई पड़ रहा है इसमें यहां पर क्लिक करें यह देखिए अलग अल दिखाई देगी अब इसमें से जो भी स्टाइल आपको पसंद उसको सेलेक कर लें जो स्टाइल हमको पसंद आ गई उस पर हमने क्लिक किया तो यह देखिए हमारा जो चार्ट है उसका स्टाइल और कलर बदल गया है अमाली जे आप इस चार्ट का ले आउट चेंज करना चाहते हैं तो उसके लिए यहां चार्ट ले आउट्स ब्लॉक में जाकर के आप ख्विक ले आउट के पास जो डाउनवर्ड एरो इस पर क्लिक करें यहां पर आपको उधारन के तोर पर कई सारे अलग अलग ले आउट् देख सकते हैं कि किस तरह से वो ले आउट चेंज हो रहा है इस में से अगर आपको कोई और ले आउट पसंद हो तो उस पर सकते हैं जो भी चलर आपको अच्चे उस पर आप क्लिक करके उसे चेंज कर सकते हैं Ayıp अगर आपको चाट का टाइटटल देना हो तो यह जहां चाट टाइटबिए उस पर क्लिक करें और ए बर आपको यहां पर जो जो भी Title देना हो वो टाइटल आप यहां पर दे सकते हैं इहां पर उधारण के लिए हमने एक टाइटल डाल दिया है आपको जो भी टाइटल देना हो वह आप यहां दे सकते हैं हम इसको वापस नॉर्मल कर रहे हैं अब इस चार्ट में अगर आप कुछ elements जोड़ना चाहते हैं, तो यहाँ पर add chart element का option है, इस पर click करें, यहाँ पर पानलीजे आपको access titles देना है, इसमें दो options मिलते हैं, primary, horizontal और primary, vertical, हमको मानलीजे यहाँ टाइटल देना है, तो यहाँ पर click करेंगे, और अब इस box के अंदर click क करके title डाल देंगे, इस तरह से अगर आपको vertical access पर title देना हो, तो वापस यहाँ से access titles में जाकर के primary vertical चुन लीजे, और अब यह जो box आया, इसके अंदर title दे दीजे, अगर आपको chart का कोई title नहीं देना है, तो chart title में जब आप none पर click करेंगे, तो यहाँ से यह chart title का जो option है, वो ही हट जाएगा, अगर आप above chart select करेंगे, तो जो chart का title है, वो chart के उपर आएगा, और अगर आप centered overlay select करेंगे, तो चार्ट टाइटल जो है, वो आपका जो chart है, उसके जो columns या bars हैं, उसके उपर आजाएगा, इसके बाद अगला option इसमें है, data labels, data labels, चार्ट में जो columns हैं, उनका figure बताने के लिए है, अगर आप चाहते हैं, कि figures, columns के center में आएं, तो उसके लिए आप center वाले option पर जा सकते हैं, अगर आप चाहते हैं, कि वो columns के end पर आएं, उपर की तरफ end पर आएं, तो inside end आप चूज़ कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं, कि वो column पर नीचे की तरफ, base पर आएं, तो inside base चूज़ कर लें, और अगर आप चाहते हैं, कि जो figures हैं, या जो data है, वो column से बाहर, उपर की तरफ, column के बाहर लिखा हुआ दिखाई दे, तो outside end आप यूज़ करें, इसमें देखे, columns के उपर figure लिखा हुआ है, अगर आप data को call out form में चाहते हैं, तो data call out चून लें, जैसे हमने यहाँ पर outside end चूज़ किया है, हम इसको बढ़ा करके देख लेते हैं, कि ये किस तरह से दिखेगा, इस तरह से ये नजर आएगा, और अगर आपको ये data इस तरह से नहीं चाहिए हो, तो वापस add chart element में जा करके, data labels में none पर click कर दें, ये देखे हैं, यहाँ से ये numbers हट गए हैं, अब हम इसको वापस normal कर देते हैं, और आगे के options देखते हैं, अब यहाँ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हर salesperson की 2015 और 2016 की cell जो है वो एक साथ दी हुई है, अब अगर आप चाहते हैं कि 2015 की cell एक तरफ हो जाए और 2016 की cell अलग नजर आए, तो switch row और column पे आप click कर दें, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 2015 की cell जो है वो एक तरफ आ गई है, और 2016 क अगर आपको यह नहीं चाहिए, इसको वापस पहले वाली स्थिती में लाना हैं तो फिर से click कर दें, इस पर click कर दें वापस हमारा चार्ट पुरानी स्थिती में आ गया है, अब अगर आप इस चार्ट का type change करना चाहते हैं, जैसे अभी यह column chart है, अगर आप इसको change करके कि कि दूसरे type का chart चाहते हैं, तो उसके लिए change chart type पर click करें, यहाँ पर आप देख सकते हैं, अलग-अलग तरह के chart types हैं, जैसे line chart, pie chart, bar chart, इस अरह से, इसमें से जो आपको चुनना हो, वो आप चुन सकते हैं, हम यहाँ पर line chart चुन रहे हैं, अब line chart में भी अलग-अलग तरह के styles हैं इसमें से जो style आपको चाहिए वो आप चुन लें अब इसके अंदर भी तीन अलग अलग तरह से यह चार्ट यहां पर दिख रहा है अब इसमें से आपको जिस भी टाइप का चार्ट चाहिए उसको select करके ok कर दें यह देखिए चार्ट टाइप चेंज हो गया है अब अगर आप इस चार्ट को यहां से किसी दूसरी location पर move करना चाहते हैं तो उसके लिए उपर option है move chart इस option को समझने के लिए हम यहां पर एक-दो sheets और add कर लेते हैं यह दो sheets हमने add कर ली अभी हमारा जो चार्ट है वो sheet 1 पर है अब मार लिजिए हम इसको इस location से sheet 2 पर ले जाना चाहते हैं तो उसके लिए हम move chart पर click करेंगे यहां पर आपको दो options दिखाई दे रहे हैं new sheet और object in इसमें से object in अभी selected है इस workbook में हमारी जो भी sheets हैं उसी पर अगर आपको chart move करना है तो हम इस option का उप्योग करेंगे downward arrow पर click करने पर वो तीनों sheets यहां दिखाई दे रही हैं अब sheet 1 से हम इसको जिस भी sheet पर move करना चाहते हैं उसको select कर लेंगे यह हमने sheet 2 select की और अब ok पर click कर देंगे यह देखे चार्ट sheet 2 पर आ गया है यहां से sheet 1 से वो चार्ट हट गया है अब अगर आप चाहते हैं कि हमारे पास जो existing sheets हैं उनके अलावा किसी नई sheet पर यह चार्ट आए तो उसके लिए वापस हम इस option पर click करेंगे और अब हम select करेंगे new sheet वाला option अब यहां पर by default chart 1 लिखा हुआ आ रहा है आपको जो भी नाम देना हो वो नाम आप यहां पर दे सकते हैं हमने नाम दिया है cells report 2015-16 अब जो नई sheet add होगी वो इस नाम से add होगी ओके पर click कर देंगे यह देखिए अब यह जो चार्ट है cells report 2015-16 नाम की sheet पर आ गया है और यह देखिए sheet 2 से यह move हो गया है हमने data में थोड़ा change किया है जो सब headings थे उसके उपर हमने एक और heading डाल दी है अब अगर chart insert करना हो तो हम इस heading पर click करेंगे और उसके बाद insert tab में charts block में जा करके जिस भी प्रकार का chart चाहिए होगा उस पर click कर देंगे या फिर shortcut key की साहता से अगर chart insert करना हो तो उसके लिए हम यहाँ heading पर click करके alter F1 की press करेंगे यह देखिए chart insert हो गया है अब इस chart को इस sheet पर हम जहां भी चाहें वहाँ पर set कर सकते हैं अब हम इस chart को delete कर देते हैं उसके लिए इसकी border पर click करेंगे keyboard में delete button को press कर देंगे अभी हमारा data जिस sheet पर था उसी sheet पर हमने chart insert करना देखा पर यदि हम चाहते हैं कि जिस sheet पर हमारा data है उसको छोड़कर किसी नई sheet पर chart insert हो उसके लिए data की heading या title पर click करके F11 की press करेंगे यह देखिए नई sheet पर यह chart insert हो गया है और इस chart में भी आप उसी तरह से परिवर्तन कर सकते हैं जिस तरह से आपको इस वीडियो में बहले बताया है आजकल कई loan आसानी से मिल जाते हैं और अधिकतर हम लिया गया loan हर महिने किष्टों में चुकाते हैं किष्टों का मुल्य पता करने के लिए PMT फंक्शन बहुत काम में आता है उसी तरह IPMT फंक्शन से हम loan payment के interest यानि ब्यास के बारे में और PPMT फंक्शन से हम loan payment के principal amount यानि मूलधन के बारे में पता कर सकते हैं अर्थात इन दोनों फंक्शन से हम ये जान सकते हैं कि हर महिने हम जो किष्ट भर रहे हैं उसमें ब्यास कितना है और मूलधन कितना है चलिए एक्सल शीट पे एक एक्जांपल की सहायता से हम ये समझ लेते हैं हमने 6 लाग का car loan 12% सालाना ब्यास पर 4 साल के लिया है और हमने PMT फॉर्मूले की सहायता से हर महिने जो किष्ट हम भरने वाले हैं वो निकाल ली है PMT फॉर्मूले के बारे में हम आपको पहले ही बता चुके हैं अब हम IPMT फॉर्मूले की सहायता से ये देखते हैं कि इस किष्ट में हमने ब्यास किता दिया है उसके लिए यहां पर equal to के साइन के बार टाइप करेंगे IPMT ब्रैकेट ओपन करेंगे पहला argument है rate हमने rate लिये हैं 12% इस पर क्लिक कर देंगे चुकि rate, net period और present value तो fixed ही है यानि वो change नहीं होंगे किवल month यानि period बदलेगा तो हम rate, net period और present value को fix कर देंगे जिसे कि हमें formula कॉपी करने में आसानी होगी उसके लिए हम आग्यूम क्लिक करने के बाद F4 की press कर देंगे यह देखिए यहां पर यह dollar वाला sign लग गया है इसका मतलब यह fixed value है अब इसे 12 से भाग देंगे क्योंकि interest rate सालाना होता है और साल में 12 मैने होते हैं हर मैने हम किष्ट भरेंगे इसलिए हम 12 से भाग देंगे कॉमा लगाने के बाद period यानि month पर क्लिक करेंगे हम एक पर क्लिक कर रहे हैं क्योंकि हम पहले मैने की किष्ट का interest amount निकाल रहे हैं यह argument हर मैने बतलेगा इसलिए हम इसको fix नहीं करेंगे कॉमा लगाने के बाद net period पर क्लिक करेंगे जो कि हमने 4 साल लिया है 4 पर क्लिक करने के बाद F4 की press करेंगे जिसे ये value भी fix हो जाएगी इसे हम 12 से गुणा करेंगे क्योंकि net period सालों में लिखा जाता है और हमारी किष्टें महिनों में होंगी कॉमा लगाने के बाद loan राशी पर क्लिक करेंगे यानि present value पर जो की 6 लाख रुपए है F4 की press करके इसको भी fix कर देंगे और अब bracket close करके enter प्रेस करेंगे हमें ये value मिली है हम कॉमा style से इसका format बदल देंगे और decrease decimal की सहायता से decimal के बाद की value को round off कर देंगे तो ये देखे हमारी पहले महिने की किष्ट में interest amount जो है वो इतना है यानि 6,000 रुपए है किष्ट है हमारी 15,800 रुपए 30 पसे की जिसमें की ब्याद जो हम pay कर रहे हैं इस amount के अंदर वो है 6,000 रुपए जोकि हम हर महिने की किष्ट का interest और principal amount देख रहे हैं तो हमने यहां पर month वाले column में पूरे 4 साल तक के months एंटर कर दिये हैं यानि 48 महिने यहां पर हमने पहले ही डाल दिये हैं अब हम बाकी महिनों का भी interest amount निकाल लेते हैं उसके लिए पहले महिने का जो interest amount है उस पर क्लिक करके यहां corner से mouse को नीचे drag कर देंगे 48 तक इसको लाकर drag करके छोड़ देंगे तो यह देखिए हमें अगले 48 महिनों का interest amount मिल गया है हर महिने की किष्ट में हम कितना interest amount पे कर रहे हैं वो हमको यहां से अब पता चल सकता है अब हम PPMT formula की साहता से यह देखते हैं कि किष्ट में हमने principal amount कितना दिया उसके लिए यहां पर equal to के sign के बाद type करेंगे PPMT फिर bracket open करेंगे पहला argument है rate इसके लिए हम 12% पर क्लिक करेंगे इसे भी हम F4 की press करके fix कर देंगे क्योंकि यह value fix रहने वाली है अब इसको 12 से भाग देंगे कॉमा लगाने के बाद period यानि month पर क्लिक करेंगे फिर कॉमा लगाएंगे night period पर क्लिक करेंगे यहां 4 पर क्लिक करने के बाद हम इस value को भी fix करना चाहते हैं इसलिए F4 की press करेंगे अब हम इसको 12 से गुणा कर देंगे कॉमा लगाने के बाद loan राशी पर क्लिक करेंगे यानि present value पर क्लिक करेंगे F4 की press करके हम इसको भी fix कर देंगे अब bracket close करके enter press करेंगे हमें यह value मिली है कॉमा स्टाइल से हम इसका format बदल देंगे यानि यह जो dollar का इशान वह हमने अटा दिया और decrease decimal की साहता से decimal के बाद की जो value है उसको भी round off कर देंगे अब यह देखिए हमारे पहले महने की किष्ट में इतना principal amount है इसी तरह हम बाकी महिनों का भी principal amount निकाल लेते हैं उसके लिए पहले महिने का जो principal amount है उसपर click करके यह corner से mouse को नीचे की तरफ drag कर देंगे यह पूरे 48 महिने तक लाकर के हम इसको छोड़ देंगे यह देखिए अगले 48 महिनों का principal amount हमको मिल गया है तो अब इस table से आप देख सकते हैं कि हर महिने की किष्ट में हम कितना ब्याज भर रहे हैं और कितना principal amount भर रहे हैं हम पहले महिने का interest और principal amount जोड़कर देखते हैं यह देखिए यह हमारे पहले महिने की किष्ट है और यह जो amount है वो हमको PMT formula की सहयता से भी मिला था यहां पर हमने decrease decimal की सहयता से decimal के बाद की जो values है उसको round off कर दिया इसलिए .30 यहां पर नज़र नहीं आ रहा है अब यह जो पहले महिने की किष्ट आई है उसपर click करके mouse को हम नीचे की तरफ drag कर देंगे इससे हमने अगले 48 महिनों की किष्ट भी मिल जाएगी यह देखिए अब आप देख सकते हैं कि total वाले कॉलम में हमें same amount नज़र आ रहा है क्योंकि हर महिने जो हमको किष्ट भरनी है वो है यह 15,800 अब हम interest amount का और principal amount का total निकाल लेते हैं यह देखिए यह वो total है टोटल वाले कॉलम में automatically वो total आ गया है जो हमको अगले 48 महिनों में राशी देनी है इसे हमको यह पता चल रहा है कि 6,00,000 रुपै का जो हमने लोन लिया उस पर हमको ब्यास सहित 7,58,414 रुपै अड़तालिस महिनों में देना है एवरेज इफ के सहायता से हम condition के according एवरेज निकाल सकते हैं इसमें हम कुछ criteria set करते हैं यानि conditions लगाते हैं और जहाँ जहाँ criteria match हो जाएगा वहाँ से ये formula हमें average निकाल कर देगा अगर आसान भाशा में कहा जाए तो ये एक conditional average formula है और average ifs formula की सहायता से हम multiple conditions यानि एक से ज्यादा conditions के according average निकाल सकते हैं पहले हम average if formula समझ लेते हैं उसके लिए हमने यहाँ पर एक example लिया है इसमें एक table बनाई हुई है जिसमें हमने students के नाम लिखे हैं यहाँ पर उनकी class लिखी है यहाँ subjects के नाम है और यहाँ पर इन subjects में इन students को जितने marks मिले हैं वो लिखा है अब यदि हम total marks का average निकालना चाहें तो वो average formula की साहता से हम कर सकते हैं पर यदि हम condition लगा दे हैं कि हमें केवल 5th class के students को जो marks मिले हैं उनका average निकालना है या फिर हमें सभी class के students में से sign subject के जो total marks हैं उसका average निकालना है तो वो हम average if formula की साहता से कर सकते हैं तो आईए हम देखते हैं कि यदि हमें केवल 5th class के students को जो marks मिले हैं उसका average निकालना है वो कैसे होगा उसके लिए यहाँ पर हम formula type करते हैं equal to का निशान लगाएंगे इसके बाद formula type करेंगे यह देखिए जैसे ही हमने average word के initial कुछ letters लिखे तो यहाँ पर नीचे हमारे पास Excel ने formula जो है वो show कर दिये हैं इसमें से हमें average if formula चाहिए तो उस पर हम double click करेंगे उसके बाद सबसे पहले है range यानि वो range जिसमें से हमको condition set करनी है यहाँ पर हम class के हिसाब से average निकलना चाहते हैं इसलिए range में class वाला column select करेंगे range select करने के बाद comma लगाएंगे उसके बाद next option है criteria यानि कौनसी class के marks का average चाहिए तो यहाँ पर हम fifth class वाले किसी एक cell पर click करेंगे फिर से comma लगाएंगे last option है average range यानि वो range जिसकी actually average निकालनी है तो उसके लिए हम marks वाले column को select करेंगे क्योंकि average हमको marks का चाहिए bracket close करके enter press करेंगे यह देखे fifth class के students को जो marks मिले हैं यह उसका average हमें मिल गया है चलिए एक और condition लेकरके एक बार फिर से इस formula का उप्योग करते हैं दूसरी condition हम लेते हैं कि हमें सभी classes में से maths subject के total marks का average निकालना है सबसे पहले equal to का sign लगाया उसके बाद अब यहां से हमने formula select कर लिया है range के लिए अब subjects वाले column को select करेंगे कॉमा लगाने के बाद criteria select करेंगे हमें सभी classes में से maths subject के marks का average चाहिए तो हम maths वाले किसी एक cell पर click करेंगे फिर कॉमा लगाने के बाद average range select करेंगे इसके लिए हम marks वाले column को select कर रहे हैं क्योंकि हमें math subject के marks का average निकालना है bracket close करके enter press कर देंगे यह देखे केवल math subject के total marks का average हमें मिल गया है चलिए आगे बढ़ते हैं और average ifs formula समझ लेते हैं अभी हमने average ifs में केवल एक condition लगाई थी अब average ifs में हम एक से ज्यादा condition लगाएंगे माले जी हमें 7th class के students के English subject के marks का average निकालना है तो यहाँ पर 2 conditions हो गई पहली तो class और दूसरी subject चलिए formula type करते हैं सबसे पहले equal to का sign लगाएंगे इसके बाद formula type करेंगे यह देखें यहाँ पर जो options आएं हैं इसमें से हम average ifs पर double click करेंगे इसके बाद सबसे पहले है average range यानि वो range जिसकी actually average निकालनी है तो हम marks वाले column को select कर लेंगे कॉमा लगाने के बाद next option है criteria range 1 यानि वो range जो हमारी पहली condition है और वो है class तो हम class वाला column select करेंगे कॉमा लगाने के बाद next option है criteria 1 यह पहला criteria है यानि कौनसी class के marks का average चाहिए तो हम 7 वाले किसी cell पर click करेंगे कॉमा लगाने के बाद next option है criteria range 2 मतलब यहाँ पर हमको second condition चुननी है और वो है subject इसके लिए हम subject वाला column select कर लेंगे कॉमा लगाने के बाद अगला option है criteria 2 यानि subject वाली condition में से हमको criteria चुनना है यानि कौन से subject के marks का average चाहिए तो वो है English उसके लिए हम English वाला कोई cell select कर लेंगे अब bracket close करके enter press करेंगे तो देखिए हमने जो दो conditions लगाई थी कि हम इस 7th class के students के English subject के marks का average चाहिए तो वो हमको यहाँ पर मिल गया है जब भी हम Excel open करते हैं तो जो workbook open होती है उसमें font, उसका size, alignment, rows और columns का size, worksheets की संख्या इत्यादी पहले से ही set होता है यदि हम चाहते हैं कि जब Excel में हम कोई नई file insert करें तो font, font size, alignment, worksheets की संख्या यह सब हमारी पसंद का हो तो उसके लिए हम template बना सकते हैं आये देखते हैं template कैसे बनाते हैं हम जो भी changes करना चाहते हैं उनको करने के लिए हमें पूरी sheet को select करना होगा पूरी sheet को select करने के लिए यहां left corner पर click करें अब हम इसमें अपने हिसाब से changes कर सकते हैं जैसे हमें जो font चाहिए वो font चुन लेते हैं font size बदलना है तो हम वो भी बदल सकते हैं cell alignment भी हम change कर सकते हैं यह हमने इसको center कर दिया अब अगर हमको rows और columns का size भी बदलना हो तो हम वो भी बदल सकते हैं अब यहां पर हमें दो sheets चाहिए तो एक sheet हम और insert कर लेते हैं उसके लिए यह plus के निशान पर click कर देंगे कि देखे एको शीट आ गई है अब दूसरी sheet पर जैसा के आप देख सकते हैं normal setting है अगर हम चाहते हैं शीट 1 के changes sheet 2 पर भी मिलें तो इसके लिए हम वो सारे changes इस sheet पर भी कर देंगे इसको भी हमने select कर लिया और अब हम इसका font, font size, alignment, rows की size, columns की size यह सब कुछ change कर देंगे अब यह जो changes हमने किये हैं इनको हमें save करना पड़ेगा उसके लिए फाइल में जाकर save option पर click करें और browse में जाकर save as type में excel template option चुन लें और इस फाइल को जिस नाम से save करना हो वो नाम दे दें हमने इसको नाम दिया my template और अब save पर click कर दें अब हम इस फाइल को close कर देते हैं अब जब भी आप फाइल में जाकर new पर click करेंगे यहां featured के अंदर आपको वो templates मिलेंगे जो इसमें already हैं अब आपको वो template चाहिए जो आपने बनाया था उसके लिए personal पर click करें यहां पर देखिए हमने my template के नाम से जो template बनाया था वो नजर आ रहा है जब इस पर click करेंगे तो यह template खुल जाएगा और इस template में वो ही formatting मिलेगी जो हमने पहले save की थी और चुकि हमने दो sheets save की थी तो इसमें दोनों sheet आपको same formatting के साथ मिलेंगी यहां हमारे पास एक data है जिसमें employees की कुछ details दी गई है अब सबसे पहले हम देखते हैं count function का उपयोग करना count function सिर्फ numeric values को count करने के काम आता है यह alphabets को count नहीं करता है मान लिजे हम count करना चाहते हैं कि यहां पर इस column में कितमे values डली हुई है उसके लिए यहां नीचे हम count formula लगाते हैं सबसे पहले लगाएंगे equal to का assign फिर टाइप करेंगे count यहां से count पर double click करेंगे अब हमें इस column की values count करना है इसलिए हम इन सब को select कर लेंगे और bracket close करके enter press कर देंगे यह देखें यहां पर answer आ गया है यहां पर अभी दो cells blank थे उसको इसने count नहीं किया है केवन जिन cells में values थी उन्हीं को count किया है अगर आप चाहते हैं कि cell में चाहे numbers लिखे हों या alphabet हो count हो करके आ जाएं तो उसके लिए count A formula का उप्यूग किया जाता है उसके लिए यहां पर हम formula लगा रहे हैं सबसे पहले equals to का sign फिर type करेंगे count A यह हमने यहां से इसको select कर लिया अब हम alphabet लिखे हुए और number लिखे हुए इन दोनों columns को select करके bracket close कर देंगे और enter press करेंगे यह देखिए यहां इन दोनों columns में जितने भी alphabets और number लिखे हैं वो यहां पर count हो करके आ गए हैं अगला formula है count blank इस formula की मदद से आपके data में कितने cells blank हैं आपो जान सकते हैं उसके लिए हम formula टाइप करेंगे equals to उसके बाद हम टाइप करेंगे count blank यह यहां पर आ गया इस पर double click कर देंगे और अब range चुनेंगे जितने cells में से हमको blank cells ढूमना हैं उतने हम चुन लेंगे यह हमने इतना data चुन लिया है और अब bracket close करके under press करेंगे तो यह देखिए जो हमने range चुनी थी उसमें 3 cells blank है अब हम पहले इन blank cells को भर देते हैं अपने register में देख करके हम यहां पर present है absent उडाल देंगे और अब हम यह देखना चाहते हैं कि कौन सा employee week में कितने दिन present रहा कितने दिन absent रहा तो उसके लिए हम count if formula लगाएंगे सबसे पहले equals to कहशान अब हम यहां पर type करेंगे count if यह देखिए इस list में नजर आ रहा है इस पर double click कर देंगे यह formula यहां आ गया सबसे पहले हमको चुनना है range तो range में हमको चाहिए यह Monday से लेके Saturday तक के दिन मतलब पूरा हफथा इन 6 दिनों में से कितने दिन वो present रहा यह हम देखना चाहते हैं तो हमने यह cells चुन ली है अब कॉमा लगाएंगे अब हम को चुनना है criteria हम देखना चाहते हैं कि employee कितने दिन present रहा उसके लिए हम quotation marks के अंदर लिखेंगे P यह हमने quotation marks के अंदर P लिख दिया अब bracket को close कर देंगे अब enterprise करेंगे तो यह देखिए हमारा जो पहला employee है वो कितने दिन present रहा वो यहां पर आ गया है इसको हम यहां से ड्रैक करेंगे तो सभी cells पर यह apply हो जाएगा इसी तरह अगर आपको पता करना है कि कोई employee कितने दिन absent रहा तो वो भी आप पता कर सकते हैं same formula हमको लगाना है बस यहां पर हम P की जगर पर inverted commas के अंदर यानि quotation marks के अंदर A लिखेंगे अब इसको हम यहां से ड्रैक कर देंगे तो सारी cells पर यह apply हो जाएगा तो यह counter formula की मदद से हमने पता कर लिया कि कौन सा employee कितने दिन present रहा और कितने दिन absent रहा अभी हमने आपको counter formula का उपयोग बताया जसमें हम एक condition लेते हैं अब हम आपको बताते हैं कि अगर हमको एक से ज्यादा conditions के result देखना हो तो उसके लिए count ifs formula का उपयोग कैसे करेंगे इसके लिए हम एक नया data ले रहे हैं यह sheet 2 पर हमने एक data ले रखा है अब इसके अंदर अलग-अलग subjects के marks हैं और साथ ही total marks students को कितने मिले हैं यह भी दिया हुआ है और कितना percentage मिला है यह भी दिया हुआ है यहां पर हम यह जानना चाहते हैं कि कितने लड़के हैं जिन्होंने साथ प्रतिशत से ज्यादा अंग प्रात किये हैं और ऐसी कितनी लड़किया हैं या कितनी छात्राएं हैं जिन्होंने साथ प्रतिशत से ज्यादा अंग प्रात किये हैं तो सबसे पहले हम उसके लिए यहां पर अब हम लगाएंगे count ifs formula equals to condition लगाया अब हम type करेंगे count यह count type करते ही यहां नीचे आपको list मिल जाती है यहां पर count ifs पर double click करें यह formula आ गया है सबसे पहले हमको criteria range 1 चुनना है तो पहला criteria हमारा है student है वो male है या female तो हमने यह वाला column चुन लिया है अब कॉमा लगाएंगे और अब हमको criteria 1 चुनना है अब चुकि इस column में से हमको अभी जो देखना है कि कितने छात्रों ने 60 प्रतिशत से ज्यादा अंक प्राप्त किये हैं इसलिए यहाँ पर हम चुन लेंगे boy फिर कॉमा लगाएंगे अब हमको criteria range 2 चाहिए वो है percentage तो हम इस column को select कर लेंगे फिर से कॉमा लगाएंगे अब हमारा जो criteria 2 है वो यह है कि 60 प्रतिशत से ज्यादा अंक कितने छात्रों को मिले हैं उसके लिए quotation mark open करेंगे उसके अंदर हम greater than का निशान लगाएंगे और फिर लिखेंगे 60 और यह हमने quotation mark close कर दिये अब हम प्रेकर close करेंगे और enterprise करेंगे यह देखें यहाँ पर हमको जवाब मिल गया है कि 3 चाहत्रे से हैं जिनको 60 प्रतिशत से ज्यादा अंक आये हैं अब हमको धूनना है कि कितनी चाहत्राएं हैं जिनोंने 60 से ज्यादा प्रतिशत अंक प्राप्त किये हैं वापस से हम countives का formula लगाएंगे यहाँ पर criteria range वापस से हम girl boy वाली चुनेंगे यह column हमने चुना अब कॉमा लगाएंगे अब हमारा criteria 1 है चात्राएं इसलिए यहाँ पर हम girl वाला कोई भी cell चुन लेंगे फिर कॉमा लगाएंगे अब criteria range 2 हमको select करनी है तो यह हम percentage वाला column select करेंगे फिर कॉमा लगाएंगे और 70 प्रतिशत से ज्यादा अंक वाली चात्रा हमको ढूणनी है इसलिए quotation mark open करेंगे greater than का निशान लगाएंगे 60 लिखेंगे quotation mark close कर देंगे और फिर bracket लगाके enterprise करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर हमारे पास result आगया है count ifs formula लगा करके कि यह जितने भी students हैं इनने से तीन लड़के हैं यानि तीन चात्र हैं जिन्होंने 7 प्रतिशत से उपरंग प्राप्त किये हैं और दो लड़कियां हैं यानि दो चात्राएं हैं जिन्होंने 7 प्रतिशत से उपरंग प्राप्त किये हैं तो इस तरह से एक से ज्यादा कंडिशन्स का रिजल्ट राप्त करने के लिए आप count ifs फॉर्मूले का उप्योग कर सकते हैं MS Excel में काम करते समय जब हम कोई फॉर्मूला लगाते हैं तो कई बार Excel में अलग-अलग प्रकार की errors आ जाती हैं जिसके कारण हमें काम करने में दिक्कत होती है इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से उनार इर्स को दूर किया जा सकता है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस worksheet में आपको समझाने के लिए हमने कुछ अलग-अलग तरह की गल्तियां आपको दिखाई है सबसे पहले यहाँ पर आप देख रहे हैं संख्या की जगह आपको hashes नजर आ रहे हैं यह जो hashes हैं इनका मतलब यह हुआ कि हमारी जो संख्या है वो कॉलम की चोड़ाई से ज्यादा बड़ी है इसलिए यह संख्या कॉलम में ठीक तरह से नहीं आ रही है और यहाँ पर hashes नजर आ रहे हैं इस आरर को दूर करना बड़ा असान है बस यहां से आप अपना पॉइंटर रख कर कॉलम को बड़ा कर दीजिए यह देखिए पूरी संख्या यहाँ पर आ गई है है चले गए है चलिए अब हम दूसरी आरर देखते हैं उसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे यह देखिए इस पर क्लिक करते ही यहां फार्मूला बार में इसका फार्मूला आ गया है I5 सेल को हमने डिवाइट किया है I6 से तो यहाँ पर हम देख सकते हैं I5 में तो यहाँ पर वेल्यू डली हुई है पर I6 में कोई वेल्यू डली नहीं है यानि 100 में हमें जिस संख्या से भाग देना है वो यहाँ पर डली हुई नहीं है और इसलिए यह error आ रही है तो अब जिस भी संख्या से हमको भाग देना है वो संख्या हम यहाँ पर डाल देंगे अब जैसे एंटर प्रेस करेंगे ये देखे ये सही उत्तर यहाँ पर आ गया है और error चली गई है अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर जो दो errors हैं वो एक जैसी नजर आ रही है दोनों में ही hash name question mark ये लगा हुआ दिख रहा है पर दोनों में कुछ अलग-अलग तरह की गलतिया है सबसे पहले हम इसको देखते है जब आप इस पर click करेंगे तो ये formula आपको यहाँ formula bar पर दिख जाएगा जब आप इस formula को देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ जो formula लिखा है इन संख्याओं का टूटल करने के लिए उसमें गड़बड है ये देखें यहाँ पर हमारी जो पहली संख्या है वो K4 में है दूसरी K5 में है और तीसरी K6 में है अब हम जब formula को देखते है तो यहाँ पर पहली जो cell है K4 वो तो ठीक है पर दूसरी जो हमारी संख्या लिखी है उसका cell reference गलत है वो K5 में है जबकि हमने यहाँ गलती से K I लिख दिया है इसके कारण जो टूटल हमको चाहिए था वो न आ करके यहाँ पर error आ रही है हम यहाँ पर क्लिक करके cell reference ठीक कर देते है अब जैसे ही enter press करेंगे यहाँ पर आपको answer मिल जाएगा और यह error ठीक हो गई है यहाँ पर हम देख रहे हैं यहाँ पर भी total की पजाए error नजर आ रही है error वही है hash name question mark error देखने के लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे यह देखे formula bar में formula आ गया है इस formula में गड़बड है हमको sum का formula लगाना था अब उसमें sum की जो spelling होती है वो होती है sum और यहाँ पर वो spelling हो गए SOM इसलिए यह error आ रही है तो हम इस spelling को correct कर देंगे और correction के बाद जैसे ही enter press करेंगे यह देखिए यहाँ पर total भी सही आ गया है और error भी दूर हो गई है आएए अब हम आगे की error देखते हैं यहाँ पर गड़बड यह है कि यह जो values है हमको उनका total नहीं मिल रहा है उसके बजाए यह error आ रही है यह error क्यों आ रही है यह जानने के लिए हम यहाँ पर click करेंगे अब यहाँ पर जो formula है वो हमको formula bar में नजर आ रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह error है उसके बाद h10 फिर h11 और फिर h12 लिखा हुआ है अब h10, h11 और h12 यह तीनों cells तो बराबर हैं पर इसके पहले reference नहीं है इसलिए यहाँ पर यह error आ रही है अब यह error आई कैसे यह हम एक बार आपको करके दिखा देते हैं उदारन के लिए यहाँ पर हम एक संख्या डाल देते हैं अब हमने formula लगाया h9 plus h10 plus h11 plus h12 और एंटर प्रेस किया यह देखे यहाँ पर यह result आ गया है यानि इन चारों cells का जोड यहाँ नीचे आ गया है अब मान लीजिए यह जो सबसे पहली संख्या जिस row में लिखी है वो row हमसे डिलीट हो गई है यह हमने right क्लिक किया और उसके बाद डिलीट पर गए यहाँ dialogue box आया इसमें entire row को select किया और row के पर क्लिक कर दिया यह देखे यहाँ से उपर वाली जो row थी वो डिलीट हो गई उसी के साथ हमारी जो संख्या थी वो भी चली गई उसके जाते ही यह formula में reference वाली error आ गई अब हम इस error को सुधार लेते हैं उसके लिए या तो हम error वाली cell को डिलीट कर देंगे और enter press करेंगे तो यह देखे जो बची हुई 3 cells थी उनका total यहाँ पर आ गया है दूसरे तरीका यह है कि अपने data में देखकर उस संख्या को वापस डाल देंगे संख्या को enter करने के बाद हम इस formula को correct कर देंगे error की जगह पर हमने यह वाली cell लेली जो संख्या भी डाली है यह है h9 अब यह देखे हमारा formula हो गया h9 प्लस h10 प्लस h11 प्लस h12 अब यह चारो cells पराबर आ गई है जैसे ही enterprise करेंगे हमको अपना result मिल जाएगा यह देखे error दूर हो गई अब हम आते हैं अगली error पर जो कहलाती है hash value error इसका मतलब यहाँ value में ही कुछ समस्या है देखेंगे तो यहाँ पर तीन cells यहाँ पर आपको नजर आ रही है तीन cells का reference दिख रहा है जे 10, जे 11 और जे 12 अब जबकि हम अपने data में अगर देखें तो जे 10 और जे 11 पर तो values हैं जबकि जे 12 पर value नहों करके text लिखा हुआ है इसके कारण यह error आई है जब भी संख्या की जगह कोई दूसरा character लिखा होगा तो यह वाली error आपको नजर आएगी उसके लिए हम formula में जाकर के जो last वाली cell है जे 12 इसको हटा देते हैं लास्ट वाला cell reference हटाने पर अब हमारे पास केवल जे 10 और जे 11 cells के reference हैं इन्हे का हमको जोड चाहिए अब हम एंटर प्रेस करेंगे तो यह देखिए इन दो cells का जोड यहाँ पर दिखाई दे रहा है और error भी ठीक हो गई अगली error में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने जो सक्मख्याएं लिखी है उनका total 0 आ रहा है जब हम formula देखते हैं तो यहाँ पर 4 cells का reference दिया हुआ है L10, L11, L12 और L13 जबकि data में हमने केवल 3 values दी है जो कि L10, L11 और L12 cells में है L13 जो cell है वहाँ पर हमको total चाहिए था पर formula में हमने वो वाली cell भी जोड दी है जिसके कारण हमारा जो result है वो 0 आ रहा है इस error को ठीक करने के लिए हम formula में से total वाली जो cell है उसको हटा देंगे एंटरप्रेस करेंगे यह दिखिए सही answer आ गया है Excel में concatenate formula दो या दो से अधिक cells के data को एक ही cell में जोइन करके लिखने के लिए कामाता है अगर ऐसान शब्दों में कहा जाए तो ये दो या दो से अधिक cells की value को एक ही cell में combine कर देता है चलिए हम आपको एक उधारन टेकर समझा देते हैं उधारन के लिए यहाँ पर एक address list है जिसमें अलग-अलग और last name अलग-अलग लिखे हैं याने नाम अलग है और surname अलग-अलग लिखा हुआ है यह अलग-अलग cells में हैं माली जीए आप नाम को combine करके एक ही cell में लिखना चाहते हैं तो उसके लिए हम concatenate formula उप्योग कर सकते हैं यहाँ पर नीचे हमने एक column बनाया है name का इसमें हम first name और last name यह जो दो अलग-अलग columns हैं अलग-अलग cells में नाम लिखें इनको combine करके यहाँ पर नीचे लिखेंगे तो यहाँ पर हम formula लगाएंगे सबसे पहले equal to का sign लगा कर type करेंगे concatenate यह initials type करते ही Excel ने हमें formula यहाँ पर दे दिया है हम इस formula पर double click करेंगे अब इस formula का पहला argument है text1 तो text1 हमारा है first name इसको हम select कर लेंगे फिर comma लगाने के बाद next argument है text2 text2 हमारा last name है उस पर हम click करेंगे हमको चूंकि अभी केवल ये दो cells ही लेना है केवल इन दो cells को ही combine करना है इसलिए अब हम यहीं पर bracket लगा करके formula close करेंगे और enter press कर देंगे यह देखिए दोनों cells का data यहाँ एक cell में combine हो करके आ गया है पर यहाँ पर problem यह है कि first name और last name के बीच में space नहीं है तो उसके लिए हमें formula में कुछ changes करना होंगे चलिए formula को दोबारा type करते हैं equal to के निशान के बाद हम वापस से type करेंगे concatenate यहां से हम double click करके formula ले लेंगे text one है first name उसके लिए यहां पर click करेंगे comma लगाएंगे अब हम double inverted comma लगाएंगे और space देकर एक बार फिर से double inverted comma लगाएंगे और इसके बाद comma लगाएंगे और अब हम दूसरा जो argument है text two जो की है last name उस पर click करेंगे अब bracket close करके enter press कर देंगे यह देखिए first name और last name के बीच में space आ गई है अब इस पर click करके इसको drag कर देंगे यह देखिए यह formula आगे की sales पर भी लागू हो गया है अभी हमने आपको दो सेल्स को combine करना बताया जिस तरह से दो सेल्स कंबाइन की उसी तरह से आप दो से ज्यादा सेल्स को भी combine कर सकते हैं अब हम आपको यह जो पूरा address है इसको combine करके बताते हैं जिसमें की हम उपर की जो चार सेल्स है address, city, state और pin code इनको combine करके यहाँ पर लेना चाहते हैं पूरा address हम साथ में चाहते हैं तो अब हम आपको बताते हैं कि आप इन चारूं cells को कैसे combine कर सकते हैं तरीका वही रहेगा सबसे पहले equal to का sign लगाएंगे अब type करेंगे concrete यहाँ पर double click करके यह पूरा formula यहाँ आ जाएगा text 1 हमारा है address इस सल पर click करेंगे अब comma लगाएंगे अब इसके बाद अगर हम directly text 2 चुनेंगे तो फिर जैसा कि पहले हुआ था बीच में space नहीं आएगा हमको बीच में space भी चाहिए और चूंकि हम अब city का नाम लिखेंगे तो हमको comma भी चाहिए तो इसके लिए हम पहले लगाएंगे double inverted comma अब comma लगाएंगे फिर space देंगे और वापस से double inverted comma लगा देंगे अब एक बार फिर से comma लगाएंगे अब हमको city चाहिए इसलिए city पर click कर देंगे यह इन दौर पर हमने click किया वापस comma लगाएंगे और फिर से हमको comma और space चाहिए इसलिए double inverted comma लगा के comma फिर space और फिर से double inverted comma लगाएंगे अब हम कॉमा लगाने के बाद अगली सेल चुनेंगे जो है स्टेट की, यह हमने MP चुना, वापस कॉमा लगाएंगे, अब हमको पिन कोड चाहिए, तो हम चाहते हैं कि MP के बाद यानि स्टेट के नाम के बाद दैश लगा करके और पिन कोड आ जाए, तो इसलिए अब हम डब डबल अन्वर्टेट कॉमा वापस लगा करके फिर कॉमा लगा देंगे, और अब हम सेलेक्ट कर लेंगे पिन कोड वाली सेल, यह जितनी सेल्स हमको चाहिए थी, वो सब हमने इसमें ले ली है, और बीच में स्पेस, कॉमा, डैस, जो भी चाहिए था, वो भी ले लिया है, उनके अलावा आपको जो भी चीज़ें बीच में डालनी है, जैसे हमने यहाँ पर कॉमा डाला है, स्पेस दी है, डैस लगाया है, यह सब आपको फॉर्मुला लगाते समय इंवर्डेट कॉमा के बीच में डालनी होंगी, अब हम इसको नीचे ड्रैक कर देंगे, तो यह द 2 या 2 से ज्यादा सेल्स को जोड़ना बताया, आप 2 या 2 से ज्यादा सेल्स को बिना कॉम्टेनेट फॉर्मुला लगाय भी जोड सकते हैं, उसके लिए हम एंपरसंट यानि एंड के लिए जो साइन का उप्योग होता है, उसका उप्योग करेंगे, चलिए हम आपको वो भी भी बता देते हैं, यह formula भी उसी तरह से काम करेगा, जिस तरह से concatenate formula काम करता है, हम आपको first name और last name वाली जो cells हैं, उनको जोड़ करके बताते हैं, चलिए यहाँ पर हम वो formula लगाते हैं, सबसे पहले लगाएंगे equal to का sign, अब हम first name पर click करेंगे, अब बिना space दिये ampersand का sign ल के लिए short में हम जो यह निशान लगाते हैं, इसी को ampersand कहा जाता है, अब double inverted comma लगा करके, space दे करके, एक बार फिर से double inverted comma लगाएंगे, यह हमने इसलिए लगाया है, ताकि first name और last name के पीच में space आ जाए, इसके बाद बिना space दिये, फिर से ampersand का sign लगाएंगे, और space दिये बिना ही last name पर click कर देंगे, अब enterprise करेंगे, यह देखे, यह यहाँ पर first name और last name वाली जो दोनों cells, वो combine होकर एक cell में आ गई है, पुरा नम एक साथ आ गया है, यह हमने आपको दो cells चोड़ करके बताई हैं, combine करके बताई हैं, अगर आपको दो से ज्यादा cells combine करनी हो, तो इ आगे जोडते जाएं, जब हमने concatenate formula यूज किया था, तो हर cell को select करने के बाद हम उसमें कॉमा लगाते थे, यहाँ पर इस formula में कॉमे के जगह पर हम amp का निशान लगा रहे हैं, इसको जब आप नीचे ड्रेक करेंगे, तो बाकी cells पर भी यह formula लग हो जाएगा, किसी भी document में text को आप अलग-अलग case में लिख सकते हैं, अपर case में जो भी letters होते हैं, वो सारे की सारे capital letters होते हैं, lower case में सारे की सारे letters small होते हैं, और proper case में हर शब्द का पहला letter capital होता है, जब आप word document में type करते हैं, तो वहाँ पर अगर आपको words का case पदलना हो, तो उसमें home tab में आपको change case का एक option मिलता है, जिसकी मदद से आप, किसी भी sentence में जो words लिखे हुए हैं, उनका case change कर सकते हैं, पर Excel में जब आपको words का case change करना हो, तो उसके लिए आपको formula लगाना होता है, सबसे पहले तो हम आपको simply आप कैसे case change कर सकते हैं, उसके लिए क्या formula लगाएंगे वो बता देते हैं, यहाँ पर जो first name लिखा हुआ है, उसको हम आपको change करके बताते हैं, सबसे पहले अपर case में अगर आपको इसको change करना है, तो उसके लिए equal to का sign लगाएंगे, उसके बाद हम यहाँ पर type करेंगे अपर, यह यहाँ नीचे आगया, इस पर double click कर देंगे, और अब जिस text का case change करना है, उसको select कर लेंगे, तो हमने यह first name select कर लिया, bracket close करके enter press कर दे करेंगे, यह देखिये, यह जो नाम लिखा हुआ था राधा, यह पूरा capital letters में यहाँ पर आ गया है, इसका case change हो गया है, यह अपर case में आ गया है, अब अगर हम इसको यहाँ से drag करेंगे, तो यह सारे की सारे नाम जो है, वो सभी की सभी अपर case में आ जाएंगे, अब इसक यह देखिये, यहाँ पर lower लिखा आ गया, इस पर double click कर देंगे, और अब हम वो text चुन लेंगे, जिसको हमको lower case में change करना है, यह इस नाम को हमने वापस चुन लिया है, bracket close करके, enter press करेंगे, तो यह देखिये, अब यह जो नाम है, वो पूरा small letters में आ गया है, यानि lower case में आ गये, proper case में हर word का पहला letter capital होता है, माल लीजे, यह जो address है, इसको हमको proper case में करना है, तो उसके लिए यह formula लगाएंगे, सबसे पहले equal to का निशान लगाया, अब हम type करेंगे proper, यह यहाँ लिखा हुआ आ गया, इस पर double click कर देंगे, और अब वो text चुन लेंगे, जिसको हम को proper case में convert करना है, हम यह address ले रहे हैं, bracket close करके under press करेंगे, यह देखे पहले, यहाँ पर जो address था, वो lower case में था, अब जैसे ही हमने यह formula लगाया, यह proper case में आ गया है, जब हम इसको drag करेंगे, तो आगे की cells में भी यह apply हो जाएगा, अब है हमने आपको simple formula की मदद से case change करना बताया, अमाली जे आप यह चाहते हैं कि cells भी combine हो जाए और case भी change हो जाए, तो उसके लिए यहाँ पर अब हम आपको concatenate के साथ text को upper, lower, proper case में convert करना बता देते हैं, यहाँ पर हम formula type करेंगे, सबसे पहले equal to का sign लगाएंगे, फिर type करेंगे upper, initials type करते ही, यहाँ पर यह Excel formula show कर दिया है, हम इस पर double click करेंगे, इसके अंदर हम type करेंगे concatenate, initials दिखते ही हमको, यहाँ पर यह लिखा हुआ दिख जाएगा, इस पर double click कर देंगे, और अब यह जो concatenate formula है, उसका syntax follow करेंगे, text 1 में हम first name जो हमको चाहिए उस पर click कर देंगे, इसके बाद लगाएंग के बीच में space चाहिए, इसलिए inverted comma लगा करके space देंगे, फिर inverted comma लगाएंगे, और फिर comma लगा देंगे, अब जो हमारा अगला text है, जो है last name, इस पर click करेंगे, और उसके बाद bracket close कर देंगे, अब हम एक बार और bracket close करेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पर दो formula यूज किये हैं, case क formula और concatenate formula, अब हम enterprise करेंगे, देखिए, यहाँ पर दो cells combine होकर एक cell में आ गये हैं, और साथ ही उनका case भी change हो गया है, तो upper case में यह पूरा नाम एक साथ आ गया है, इसको यहाँ से हम drag करेंगे, तो आगे की cells पर भी यह अपलाए हो जाएगा, इसी तरह से अब हमको lower case के लि जो हम यहाँ पर लगा रहे हैं, बस इसमें ध्यान यह रखना है, जहां हमने upper लिखा था, उसकी जगह हम लिखेंगे lower, bracket के अंदर हम concatenate formula लगाएंगे, यह जिस तरह से हमने upper case के लिए formula लगाया था, उसी तरह से हमने यहाँ formula लगा दिया है, अब enterprise करेंगे, यह देखिए दोनों cells combine होकर के पूरा नाम excel में भी आ गया और वो lower case में है, इसी तरह से यहाँ आप proper case का formula लगा सकते हैं, उसके लिए सबसे पहले equal to का निशान लगाएं, फिर type करें proper, यह formula का नाम आ गया है, इस पर double click करें, bracket के बाद type करें, concatenate, यह formula भी आप यहाँ से ले सकते हैं, अब हम address और city दोनों columns में जो content है, उसको एक साथ लाना चाहते हैं, उसको जोड़ना चाहते हैं, इसलिए text 1 में हम address वाला cell चूज़ कर लेंगे, यह हमने cell select कर लिया है, अब हमको इसमें city का नाम जोड़ना है, पर उसके पहले हमको comma और space चाहिए, उसके लिए यहाँ पर अ और अब inverted commas का close कर देंगे, अब फिर से comma लगाएंगे, और अब हमको अगला argument यहाँ पर select करना है, जो है city का नाम, तो यह cell select कर लेंगे, अब double bracket लगाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने दो formula लगाए हैं, अब enter प्रेस कर देंगे, यह देखिए, अब address और city यह दोनों पर combine होकर के आ गए हैं, यदि आप अपना पैसा लंबी अवधी के लिए किसी बीमा योजना या mutual fund में invest करना चाहते हैं, या फिर कोई recurring deposit या fixed deposit account खुलना चाहते हैं, और पैसा invest करने के पहले आप यह जानना चाहते हैं, कि निश्यत अवधी के बाद आपको क्या return मिलेगा, तो वो आप future value formula की मदद से पता कर सकते हैं, आईए देखते हैं future value formula का उप्योग करना, future value formula का उप्योग समझने के लिए हम recurring deposit account का उधारण यहाँ पर ले रहे हैं, मान लेजिए bank में आपका recurring deposit account है, जिसमें आप हर महिने 1000 रुपए जमा करते हैं, और 18 महिने तक आप यह 1000 रुपए जमा करने वाले हैं, जिस पर 6% की दर से वार्षिक ब्याज मिलेगा, अब अगर आप जानना चाहते हैं, कि 18 महिने के बाद 6% व्यार्षिक प्याज जुड़ करके कितनी राशी आपको मिलेगी, उसके लिए आप future value formula का उप्योग कर सकते हैं, पहले हम यहाँ पर आपको एक्सल में manually इसे calculate करके बता रहे हैं, अब यहाँ पर पहले महिने के लिए opening balance तो कुछ भी नहीं है, प्रिंसिपल अमाउंट है 1000 रुपए, चुकि यह अमाउंट 18 महिने तक सेम ही रहना है, तो इसको हम drag करके नीचे ले आते हैं, अब हमको 1000 रुपए पर 6 प्रतिशत की दर्श से ब्याज निकालना है, उसके लिए हम formula लगाएंगे, और चुकि प्रिंसिपल अमाउंट 1000 रुपए है, तो इस cell को सिलेक कर लेंगे, इसके बाद गुणा का निशान लगाएंगे, और अब लिखेंगे 6 प्रतिशत, ये वार्शिक ब्याज है, जबकि हमको पहले महिने का ब्याज निकालना है, इसलिए इसको 12 से भाग दे देंगे, और एंटरप्रेस कर देंगे, ये देखिए, ये पहले महिने का ब्याज आ गया है, जो है 5 रुपए, प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट को जोड करके हमको अमाउंट देखना है, इसके लिए हम इन दोनों को जोड देंगे, तो ये principal amount with interest हो गया है एक हजार पाँच रुपए अब ये जो amount है वो अगले महिने के लिए opening balance हो गया है तो इसको यहाँ पर लाने के लिए equal to लगा कर हम इस cell को चुन लेंगे और enterprise करेंगे ये देखें यह amount यहाँ पर आ गया है अब हमको दूसरे महिने का ब्याज निकालना है और दूसरे महिने का जो ब्याज है वो इन दोनों amount के sum पर निकलेगा इसलिए पहले यहाँ equal to का निशान लगाएंगे फिर bracket लगाएंगे फिर इस cell को और इस cell को जोड़ लेंगे और bracket close कर देंगे अब हम लगाएंगे गुणा का निशान फिर लिखेंगे 6% और उसको भाग दे देंगे 12 से फिर enterprise करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर दूसरे महिने का ब्याज आ गया है अब principal amount with interest के लिए इन तीनों cells को जोड़ लेंगे यह देखिए यह आ गया है principal amount with interest अब आगे बचे हुए महिनों के लिए भी यही formula लगाना है तो इसको हम break कर लेंगे अब यह देखिए यह वो amount है जो 18 महिने के बाद हमें प्राप्थ होगा अब इस manual process के बजाए इसे हम सरल तरीके से निकालना चाहते हैं तो इसके लिए हम future value formula का उप्योग कर सकते हैं उसके लिए यहाँ पर हम formula लगाएंगे equal to उसके बाद fv लिखेंगे और फिर bracket लगा देंगे इसके बाद हमको चाहिए rate उसके लिए हम यह 6% interest rate वाली सल को select करेंगे और इसको हम भाग देंगे 12 से अब हम comma लगाएंगे इसके बाद है NPR यानि number of period तो यह 18 महिने हैं उसके लिए हम यह इस number वाली सल को select कर लेंगे अब हम comma लगाएंगे यहाँ पर हमको PMT के जरूरत नहीं है यह optional रहता है इसके बाद हमको चाहिए present value वो है thousand रुपीज इस सल को हम चुन लेंगे अब यहाँ पर हमको comma लगाना है ध्यान रखें यहाँ पर हमको दो कॉमाज लगाने होंगे अब इसके बाद है type interest हम किस हिसाब से interest calculate करना चाहते हैं उस हिसाब से हम type चुनेंगे अगर जिस दिन हमने पैसा जमा किया है उस दिन से interest calculate करना है तो हम यहाँ one लिखेंगे और अगर महिने के अंत में interest calculate करना है तो zero लिखेंगे यहाँ पर हमने चुना है एक और अब bracket close करके enterprise कर देंगे यह देखे अब यह वही value आ गई है जो हमने यहाँ पर manually निकाली थी यहाँ पर चुकि हमने value को round figure में नहीं किया है इसलिए वह इस तरह से दिखाई दे रही है यह हमने इसको round figure में change किया अब देखिए यह दोनों values सेम हो गई है अब हम आपको एक और उधारण दे रहे हैं मानलीजिए आपने कोई बीमा करवाया है जिसमें आपको 15 साल तक 12,000 की premium प्रतिवर्श भरना है और बीमा कंपनी के मताबिक life insurance के साथ साथ आपको इस राशी पर 8 प्रतिशत की दर से वाशिक ब्याज मिलेगा अब आप जानना चाहते हैं 15 साल बाद आपको कितनी राशी मिलेगी तो उसके लिए भी आप future value formula का उप्योग कर सकते हैं यहाँ पर हम future value formula लगा कर देखते हैं उसके लिए सबसे पहले equal to का निशान लगाएंगे फिर लिखेंगे fv और अब हम लगाएंगे bracket अब यहाँ सबसे पहले लेना है rate उसके लिए इस cell को चुन लेंगे और चूंकि हम वार्षिक ब्याज निकाल रहे हैं इसके लिए 12 का भाग देने की जरुरत नहीं है इसके बाद कॉमा लगाएंगे फिर हमको period चुनना है इसके लिए हम year वाली यह 15 साल वाली cell चुन लेंगे फिर कॉमा लगाएंगे PMT के हमको जरुरत नहीं है present value में हम चुनेंगे 12,000 इसके बाद double कॉमा लगाएंगे और अब हमको चुनना है type हम मानकर चल रहे हैं जिस दिन से हमने पैसा भरना शुरू किया है तभी से व्याज जुनना शुरू हुआ है इसलिए हम यहाँ पर एक चुन रहे हैं अब bracket close करके enter press करेंगे यह देखिए यहाँ पर वो value आ गई है जो 15 साल के बाद हमको मिलने वाली है अब यहाँ यह जो value दिखाई दे रही है उसमें आग डॉलर का निशान लगा हुआ है इसको अगर हमको change करना है तो इस cell को चुन करके हम comma style पर click करेंगे तो यह देखिए यहाँ पर से डॉलर का निशान हड़ गया इसी तरह से उपर यहाँ भी हम change कर सकते हैं आजकर हम सभी अपनी mobile, computer, laptop इत्यादी में password set करके रखते हैं जिससे की कोई दूसरा व्यक्ति हमारी device से किसी तरह की छेर चाड़ ना कर सके इसी तरह आप excel sheet या excel sheet के कुछ cells को भी password से protect कर सकते हैं आएए जानते हैं कैसे यहाँ हमने एक table बनाई हुई है column B में first quarter cell, C में second quarter cell, D में third quarter cell और E में fourth quarter cell है और F में इनका total है sum निकालने के लिए हमने formula का उपयोग किया है अब यदि हम ये sheet किसी व्यक्ति को check करने के लिए देते हैं और ये चाहते हैं कि वो केवल check करें और इसमें कोई change न कर पाए तो इसके लिए हम इस sheet पर lock लगा देंगे sheet को lock करने के लिए home tab में दिखाई दे रहे format option पर click करेंगे open हुए drop down menu में से protect sheet पर click करें या फिर review tab में दिखाई दे रहे options में से protect sheet option पर click करेंगे open हुए dialogue box में यहाँ पर जब हमको sheet unprotect करना होगी तो उसके लिए जो password हम use करेंगे वो यहाँ पर डाल देंगे और okay पर click कर दें अब यहाँ पर आगे बढ़ने के लिए जो password अपने type किया था उसको फिर से enter करें और okay पर click कर दें अब आपके पूरी sheet lock हो गई है जैसे ही आप इसमें कुछ type करने की कोशिश करेंगे तो देखिए यहाँ पर यह message आ जाएगा जिसमें लिखा है कि जिस cell में आपको type करने की कोशिश कर रहे हैं या कुछ change करने की कोशिश कर रहे हैं वो protected sheet पर है तो इसमें व्यक्ति कोई काम नहीं कर सकता ओके पर click कर दें अब अगर इस sheet से lock हटाना है यानि इसे unprotect करना है तो उसके लिए review tab में जाकर unprotect sheet option पर click करें अब यहाँ पर आपको वो passport type करना है जो आपने set किया था और फिर ओके पर click कर दें ये sheet unlock हो गई है अब इसमें कोई भी काम किया जा सकता है यह देखिए आप हम हम इसमें type कर सकते हैं changes कर सकते हैं कुछभी कर सकते हैं चलिए अब आप को इस work sheet का कुछ कुछ हिस्सा लॉक करके बता देते हैं यानि हमको पूरी वरक्षीट लॉक नहीं करने हैं किवल इसका कुछ हिस्सा लॉक करना है जैसा कि हमने आपको बताया है कि इस डेटा में कॉलम B, C, D और E जो हैं वो क्वार्टरली सेल के हैं अलग-अलग क्वार्टर्स की सेल इसमें दी हुई है अब हम चाहते हैं कि इनको छोड़कर के बाकी की पूरी शीट हम लॉक कर दें यानि कोई भी व्यक्ति इसमें ना तो जो एंप्लॉईज हैं उनके नाम बदल पाए और ना ही यहां जो फॉर्मूला लगा है क्योंकि यहां पर हमने टोटल निकाला है उसके ना हो इसलिए हम चाहा रहे हैं कि सेल्स वाले जो कॉलम्स हैं उनको छोड़कर के बाकी पूरी शीट लॉक हो जाए उसके लिए हम इन चारो कॉलम्स के डेटा को सिलेक कर लेंगे फिर राइट क्लिक करके फॉर्मिट सेल्स ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इस डायलोग बॉक्स में से प्रोटेक्शन टैब पर क्लिक करेंगे यहां पर लॉग्द ऑप्शन पहले से ही सिलेक्टेड होता है इसे डी सिलेक कर दें ओके पर क्लिक करें अब रिव्यू टैब में जाकर प्रोटेक्ट शीट आप्शन पर क्लिक करें, ओपन हुए डायलोग बॉक्स में यहां पर आप जो भी पासवर्ड सेट करना चाहते हों वो पासवर्ड सेट कर दें, पासवर्ड देने के बाद ओके पर क्लिक कर दें, यहां पर पासवर्ड रिएंटर करें, ओके पर क्लिक कर दें, ऐसा करते ही कॉलम B, C, D, E को छोड़ करके बागी पूरी शीट लॉक हो गई है, अब इन चार कॉलम्स को छोड़ करके, पूरी वर्कशीट में कहीं पर भी अगर हम कुछ टाइप करने की कोशिश करेंगे, तो यह देखिए, इस तरह का मैसेज वापस आ जाएगा, वहीं जो हिस्सा हमने अनलॉक्ड चोड़ा है, उसमें हम कुछ भी टाइप कर सकते हैं, चिंजिस कर सकते हैं, क्योंकि वो अनलॉक्ड है, और यह देखिए, इन कॉलम्स में जो चिंजिस होंगे, उसके हिसाब से टोटल भी बदल जाएगा, करी बार हमें एक्सल में काम करते वक्त कोई फाइल इंटरनेट से इंपोर्ट करने पड़ती है, जिसमें ऐसे करेक्टर्स या टेक्स्ट होते हैं, जिने हम प्रिंट नहीं कर सकते, जिने हम नॉन प्रिंटेबल करेक्टर्स या टेक्स्ट बोल सकते हैं, इस वीडियो में हम आपको ऐसे non-printable characters या text को कैसे हटाएं ये सिखा रहे हैं यहाँ पर हमने एक example sheet बनाई हुई है जिसमें कुछ characters हैं जो की print नहीं हो सकते चलिए clean formula का उप्योग करके इनको कैसे हटाएं ये देखते हैं यहाँ पर हम formula type कर रहे हैं सबसे पहले हमने equal to का निशान लगाया अब clean type करेंगे यह यहाँ double click करके formula ले लेंगे यहाँ पर जो argument है वो हो text तो जिस text को हमको clean करना है वो हम select कर लेंगे bracket close करेंगे enter press कर देंगे अब यहाँ पर देखिए यह text वैसा की वैसा यहाँ आ गया है यानि यह clean नहीं हुआ है इसका मतलब यह कि इस text में कोई non-printable character नहीं था अब हम दूसरा example देखते हैं आप चाहें तो drag करके formula copy कर सकते हैं हम यहाँ फिर से formula लगा करके बता रहे हैं bracket के अंदर argument है text तो हम इस text को select करेंगे bracket close करेंगे enterprise करेंगे अब यह देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं दो कुछ अलग-अलग characters थे इस में से world के बाद वाला जो character है यह non-printable है तो इसको excel ने clean कर दिया है इस formula को drag कर लेते हैं तो यह देखिए अगला जो text है वो हमारा clean हो गया है इसके अंदर भी she is hema यह जो sentence है उसके पहले यह जो character निज़र आ रहा है यह non-printable है तो वो यहाँ से हट गया है MS Excel में सम formula का उप्यो करना तो हम सभी जानते हैं आज के इस वीडियो में हम आपको running total calculate करना बता रहे हैं वो भी दो तरीकों से सबसे पहले तो हम यह जान लें कि running total क्या होता है running total में हर cell में पिछली cell का total भी जोड लिया जाता है कैसे ये एक example की साहता से समझते हैं यहाँ पर हमने एक table बनाई हुई है पहले कॉलम में हमने 2017 के सारे महिने लिखे हुए हैं और दूसरे कॉलम में इन महिनों में हुई cells लिखी है और यह जो cell है वो लाख में हैं इस कॉलम में हम running total calculate करेंगे यहाँ पर जन्वरी के सामने जन्वरी की total cells आएगी फिर फर्वरी के सामने जन्वरी और फर्वरी दोनों महिनों की cells का total आएगा फिर मार्च के सामने जन्वरी फर्वरी और मार्च तीनों महिनों की cells का total आएगा और इसी तरह से आगे के महिनों के लिए भी होगा और यह जो प्रक्रिया है वही रनिंग टोटल कहलाती है चलिए अब हम इसको कैलकुलेट करके देखते हैं अब सबसे पहले जैनुरी की सेल का रनिंग टोटल निकालने के लिए यहां इस सेल में एकवल टू का साइन लगाएंगे जनवरी की सेल्स वाले सेल को सेलेक्ट करेंगे और फिर एंटर प्रेस कर देंगे यह देखिए यहां पर जैनुरी की सेल्स आ गई है फैबरी की रनिंग टोटल के लिए हमें इसमें जैनुरी की सेल्स भी एड करनी है तो उसके लिए यहां पर हम इकवल टू का निशान लगाएंगे उसके बाद जैन करेंगे और एंटरफ्रेस करेंगे यह देखिए यहां पर जैनुरी और फैब्रेरी दोनों का तोटल सेल आ गया है अब फैब्रेरी का यह जो रणिंग टोटल वाला सेल है इस पर क्लिक करके इसको ड्रैग कर देंगे तो यह देखिए बाकी के सारे महिनों का भी रणिंग टोटल निकल आया है अब हम इसको क्रॉस चेक कर लेते हैं कि यह सही कैल्कुलेट हुआ है या नहीं इसके लिए हम जैन्यूरी से लेकर के एपरिल तक की जो सेल्स हैं उनको जोड लेंगे सबसे पहले एकवल प्रू का निशान लगाएंगे और अब हम एकक करके इन सेल्स को सिलेक करते जाएंगे प्लस का निशान लगाके आगे की सेल्स को लेते जाएंगे यह हमने एपरिल तक की सर्ज जो है वो सिलक कर ली है अब एंटर प्रेस करेंगे यह देखिए यह दोनों टोटल सेम है इसका मतलब कि रनिंग टोटल हमारा सही कल्कुलेट हुआ है अब हम आपको रनिंग टोटल निकालने का एक और तरीका बता देते हैं इसके लिए हम सम फॉर्मुले का उप जैनुरी की सेल्स वाला सेल्स सेलेक करेंगे जोकि हम जैनुरी की टोटल सेल्स निकाल रहे हैं तो हम शिफ्ट प्रेस करके कॉलन वाली की प्रेस करेंगे शिफ्ट कॉलन प्रेस करते ही वही सेल नंबर लिखा हुआ जाएगा जो की जैनुरी की सेल्स का है अब रैकेट क्ल पहले वाला cell reference है, हम उसको fix कर देते हैं, क्योंकि आगे के months के लिए तो यह change होगा नहीं, इसके लिए पहले वाले cell reference को select करके F4 की press करेंगे, और अब enter press करेंगे, यह देखिए January की total cells आ गई है, अब इस cell पर click करके हम drag कर लेंगे, तो यह देखिए, बाकी सभी महिनों का running total यहाँ पर आ गया है, यह हुआ running total निकलने को दूसरा तरीका, यहाँ पर हमारे पास एक address list है, जिसमें की जो नाम लिखे हुए हैं, वो एक ही column है, यह full name का column है, जिसमें की first name और last name दोनों एक साथ लिखे हुए हैं, अब हम चाहते हैं कि इसमें से हम first name को अलग कर लें और last name को अलग कर लें, यानि यह जो नाम है वो हमको split करना है, तो उसके लिए हम आपको एक चीज़ पहले बता दें कि हम एक से ज्यादा formula का उप्योग करेंगे, सबसे पहले हम first name split करना देखेंगे, first name जो है वो left से शुरू हो रहा है, तो उसके लिए हम left formula का उप्योग करेंगे, यहाँ पर equals to का sign लगाएंगे, फिर left लिखेंगे, यह double click करके formula यहाँ पर आ गया है, अब इसमें पहला argument है text, यानि हमको जिस cell से text चाहिए, उस cell को हम select कर लेंगे, इसको हमने select कर लिया, अब हम comma लगाएंगे, next argument है number of characters, तो हमको इस cell में से कितने characters चुनना है, मतलब हमारा जो first name है, वो कितने characters का है, वो characters हम यहाँ पर लिखेंगे, अब जैसे राधा में 5 letters हैं, यानि 5 characters हुए, वो हम यहाँ पर लिख देंगे, अब हम bracket बंद कर देंगे, और enter press करेंगे, यह देखिए यह first name यहाँ पर आ गया है, अब हम इसको यहाँ से drag कर देंगे, तो बाकी cells में भी यह formula अपलाए हो जाएगा, अब यहाँ पर यह देखिए राधा शर्मा में से, राधा आ गया, मीरा प्रजापती में से मीरा आ गया, पर अगला जो नाम है केशव, वो पूरा नहीं आया, इसमें V छूट गया है, और अगला नाम माधव इसमें से भी V छूट गया है, वो इसलिए क्यूंकि हमने पाच करेक्टर्स जो है, वो फॉर्मूले में फिक्स कर दिये थे, तो यह फॉर्स नेम में से केबल पाच करेक्टर्स ले रहा है, केशव और माधव में पाच से ज्यादा करेक्टर्स हैं, इसलिए उसने केवल 5 characters यहां show कर दिये हैं, पूरा नाम यहां पर नहीं आया है, इसके लिए हमको इस formula में कुछ change करना पड़ेगा, तो यह हम, हमने यह सारे नाम delete कर दिये, अब हम वापस से formula लगाते हैं, सबसे पहले तो left का formula लगाएंगे, equals to और फिर left, डबल क्लिक करके formula ले लिया, text में हम, यह cell चुन लेंगे, कॉमा लगाएंगे, अब यहां पर जो number of characters हैं, वो लिखने की बजाए, हम इसकी जगह पर find formula का उप्योग करेंगे, तो यहां पर हम type करेंगे find, यहां पर आगया, इस पर double क्लिक करेंगे, अब यहां पर पहला argument है, find text, यहां पर सब सबसे पहले हम क्या find करना चाहरा है, वो हमको बताना है, तो हमको सबसे पहले find करनी है, space, क्योंकि हमारा जो first name और last name है, उसके पीछ में space दी हुई है, जिससे वो दोनों अलग-अलग है, तो space के left में जो नाम दिया हुआ है, वो हमारा first name में, उसको हमको ढूढना है, इसलि और उसके बाद कॉमा लगाएंगे, दूसरा argument है within text, यानि कौन से cell में से हमको ढूढना है, तो उसके लिए हम इस cell को select कर लेंगे, यह B5 cell हमने select की, और अब हम दो बार bracket close करेंगे, क्योंकि हमने दो formula लगाए हैं, तो पहले यह find वाले formula को close किया, और अब हम left वाले formula को close करे और अब enterprise कर देंगे, यह देखिए यहाँ पर नाम लिखा हुआ आ गया है, अब हम इसको यहाँ से drag करेंगे, तो यह सारी cells में first name आ जाएंगे, पहले केशव और मादव यह नाम पूरे नहीं आये थे, पर यह formula लगाने के बाद, यह देखिए, यह नाम भी पूरे आ गये, कितना भी बड़ा अगर first name होगा, तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, उसको आप split कर सकते हैं, अगर हम full name वाले column में first name में कोई भी change करेंगे, तो वो इस column में अपने आप change हो जाएगा, अब हम last name को split करना देखते हैं, उसके लिए हम right formula का उप्योग करेंगे, क्योंकि last name जो है वो right में है, तो यहाँ पर last name वाले column में equals to का निशान लगा करके right लिखेंगे, अब इस पर double click कर देंगे, तो यह formula आ जाएगा, bracket open हो गया है, तो सबसे पहला argument जो है वो है text, उसके लिए full name वाला यह जो cell है, इसको हम select कर लेंगे, अब comma लगाएंगे, इसके बाद अ find formula यूज किया था, पर यहाँ पर हमको दो formula का उप्योग करना पड़ेगा, एक तो length का formula, ताकि हमको full name की पूरी length पता चल जाए, और दूसरा find formula का उप्योग, जिससे कि हम space के बाद वाला जो नाम है, यानि last name है, उसको ढूंड सकें, सबसे पहले length का formula type करेंगे, यह len जो लिखा हुआ है, इस पर double click किया, तो यहाँ पर यह हमको दिखाई दे रहा है formula, इसमें जो argument है, bracket open होने के बाद वो है text, तो हम यह v5 वाली cell चुन लेंगे, अब bracket को close कर देंगे, इस formula से हमको full name में कितने characters है total वो पता चल जाएगा, उस से हमें last name के पहले की space और first name हटाना है, ताकि बचे हुए जो characters बचेंगे, वो होंगे last name के, तो वो हमको मालूम पढ़ जाएं, तो इसके लिए हम minus का sign लगा करके, और फिर find formula लगाएंगे, यह bracket open हो गया है, अब हमें सबसे पहले तो space सर्च करनी है, क्योंकि space के बाद ही last name है, तो find text में हम space सर्च करेंगे, उसके लिए quotation mark open करेंगे, space देंगे, फिर quotation mark close कर देंगे, अब लगाएंगे comma, अब अगला argument है within text, तो इसके लिए जहां से हम last name ढूंड रहे हैं, वो वाली cell को, select कर लेंगे, और दो बार bracket बंद करके, enter press करेंगे, यह देखिए, यहां पर last name लिखा हुआ आ गया है, अब इसको हम जब ड्रेक करेंगे, तो यह देखिए, सारे की सारी last names, column में अपने आप आ गए हैं, जिस तरह से full name वाले column में, जब हमने first name में change किया था, तो यहां पर वो change हो गया था, उसी तरह से अगर हम सर्नेम में कोई change करेंगे, तो वो यह द यहां है, वो यहां गएा हैं, उतक हैं, ड्रेक करेंगे